सब मोशन में भी होते हैं, रेस्ट पे भी होते हैं, डिपेंड करता है।
जितनी तेज हो सके। 1 2 3 स्टार्ट।
हमारे पास सर्कुलर मोशन। गाड़ी आकर टकराई फोन पे, ठीक है ना। स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो जैसा कि आप सबकी हमारी बात हुई थी कि हम लोग इस चैनल पे वन शॉट्स जो हैं वो लेके आएंगे और वो सीरीज़ शुरू हो गई है। यहाँ पे मैंने एक One Shot डाला था इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन को समझाते हुए, क्योंकि उसकी आज इसमें यहाँ पे ज़रूरत है। अब आप सोच रहे होंगे motion in a straight line से ये सीरीज़ क्यों शुरू हो रही है, यूनिट्स एंड मेजरमेंट से क्यों नहीं? तो आंसर है यूनिट्स एंड मेजरमेंट इस चैनल पे अभी हाल ही में 4 लेक्चर्स के फॉर्म में डाल दिया गया है और हर एक लेक्चर पे कम से फर्स्ट लेक्चर पे 250 के आसपास, 300 के यानी 250-300 के आसपास व्यूज़ हैं। तो मुझे लग रहा था कि इस साल की मोस्ट ऑफ the जनता जो है जो हमारे पास जुड़ी हुई है वो यूनिट्स एंड मेजरमेंट देख चुकी है, तो इसीलिए वो आप वहाँ पे 4 लेक्चर की फॉर्म में रहेगा। लेकिन ये वाला जो अब सीरीज़ है यानी motion in straight line, plane, laws of motion, work energy, अब ये हमारे पास एक्सपेरिमेंट्स की फॉर्म में आएगा। पहली बात। दूसरी बात और सबसे ज़रूरी बात कि ये जो वन शॉट्स हैं ये नॉर्मल वन शॉट्स नहीं है, आप देख सकते हैं। पहली बात तो ये <laughs> मैं अभी हटा रहा हूँ, आपको लग रहा होगा कि इसके साथ आप क्लास कैसे लोगे, इसको मैं नीचे रख दूंगा। बट इन सब चीज़ों के साथ और कुछ चीज़ों के साथ हम यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स करेंगे जो मैं नहीं रख सकता, जैसे कि मेरी खुद की गाड़ी, उसके साथ भी हम कुछ चीज़ें देखने वाले हैं। बट मैं एक चीज़ क्लियर करने वाला हूँ आगे बढ़ने से पहले कि ये चैप्टर जो हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं यूनिट्स एंड मेजरमेंट के बाद motion in straight line, तो क्या होता है कि units and measurement, motion in a straight line और motion in a plane, in chapters के अंदर एक्सपेरिमेंट्स थोड़े से कम रहते हैं, क्योंकि ये जो चैप्टर है वो बहुत बेसिक चैप्टर है। लाइक इस चैप्टर में डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, वेलोसिटी, इसके ऊपर बातें हैं, तो उसके ऊपर ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स पॉसिबल नहीं हो पाते हैं या है ही नहीं। अब मैं डिस्टेंस क्या है इसके ऊपर कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करा सकता, समझाऊंगा बहुत अच्छे डेली लाइफ एग्जांपल्स लेके। बट ठीक है, ये जो सेटअप है हमारे पास ये हमारे लिए कुछ हेल्प करेगा चीज़ों को, जो चीज़ें विजुलाइज नहीं हो पाते हैं उनको देखने के लिए, ठीक है। बट प्लस ये इसकी भी हमें ज़रूरत होगी, ये मैं अपने बच्चे के साथ करने वाला हूँ। बट अभी के लिए मैं इसको नीचे रख देता हूँ ताकि आपको जो क्लास है उसमें कोई डिस्टर्बेंस ना हो। तो शुरू करते हैं motion in a straight line का One Shot. कुछ चीज़ें हैं लाइक ये गार है, इन सब के साथ हम एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, तो ये चीज़ें जो हैं वो हम लोगों को एक्चुअली में अलग से देखनी होंगी। तो कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो हम यहीं पे देखेंगे और कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो मैं वीडियो को कट करके देखना पड़ेगा, ताकि हम, क्योंकि उसको मुझे बाहर या बाहर अपनी पार्किंग में दिखाना पड़ेगा, ठीक है। ओके, चलो अब ज़्यादा टाइम गंवाते नहीं है और चैप्टर शुरू करते हैं हमारा motion in a straight line. अब motion in a straight line chapter शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो हमारी physics होती है उसकी एक बहुत बड़ी ब्रांच है जिसको हम लोग मैकेनिक्स कहते हैं। तो मैकेनिक्स क्या है? मैकेनिक्स एक ऐसी ब्रांच है physics की जो एक्चुअली में डील करती है मोशन की पढ़ाई में। यानी कि जब भी हम मोशन की पढ़ाई करते हैं। physics मैंने यूनिट्स एंड मेजरमेंट वाले लेक्चर में बताया था कि physics बहुत टाइप की होती है, classical physics, modern physics, quantum physics, है ना। हम जो physics पढ़ रहे हैं, हमें जो लगभग लगभग पूरी 11th physics पढ़नी है वो क्लासिकल physics है। तो क्लासिकल physics का ही एक बहुत इंपॉर्टेंट ब्रांच है जिसको मैकेनिक्स कहते हैं। अब मैकेनिक्स में क्या होता है, हम लोग मोशन के बारे में पढ़ते हैं या रीजन बिहाइंड the motion के बारे में पढ़ते हैं। और लगभग लगभग पूरी पहली किताब पार्ट 1 लगभग लगभग हमारा मैकेनिक्स है। अब मैकेनिक्स की कुछ ब्रांचेज होती हैं। सबसे पहली होती है स्टैटिस्टिक्स। जब हम किसी भी चीज़ को रेस्ट पे पढ़ते हैं, अगर आपको रेस्ट का मतलब नहीं पता है तो मैं बताऊंगा अभी आपको, लेकिन अगर हम किसी भी चीज़ को रेस्ट पे पढ़ते हैं तो इसे स्टैटिस्टिक्स कहा जाता है, ठीक है जी। इसके बाद अगर हम किसी भी चीज़ को मोशन में पढ़ रहे हैं but reason behind the motion नहीं जान रहे हैं तो उसे काइनेमेटिक्स कहते हैं। जैसे कि रोड पे चलने वाली गाड़ी की वेलोसिटी क्या है, स्पीड क्या है, उसका एक्सेलरेशन क्या है, ये हम लोग काइनेमेटिक्स में या काइनेटिक्स में पढ़ते हैं। बट यहाँ पे हम उसके रीज़न को नहीं जानते। लेकिन वहीं पर डायनेमिक्स जो है उसमें हम लोग जो मोशन हो रहा है उसके पीछे का रीज़न क्या है, उसमें फोर्सेस कौन कौन से इन्वॉल्व हैं, इसको हम डायनामिक्स बोलते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल दूंगा। ये स्टाइलस छोड़ा और नीचे गया, तो ये कितनी स्पीड से गया, कितनी वेलोसिटी से गया, इसने कितना टाइम लिया, ये सब पढ़ाई है हमारी काइनेमेटिक्स की। लेकिन ये नीचे क्यों गया, कौन से फोर्स ने इसको खींचा, ऊपर क्यों नहीं गया, ये जो पढ़ाई है वो डायनेमिक्स की है। पंखा जो है वो घूम रहा है, उसकी स्पीड क्या है, उसकी एंगुलर स्पीड क्या है, ये काइनेमेटिक्स है। लेकिन पंखा घूमा क्यों, ऐसा कौन सी फोर्स लग गई कि वो सर्कुलर मोशन में आ गया, रोटेशनल मोशन में आ गया, तो वो चीज़ें हम लोग डायनामिक्स में पढ़ते हैं। एंड ऑब्वियस सी बात है कि डायनामिक्स की पढ़ाई ज़्यादा वास्ट है, ज़्यादा डेप्थ में जाके है और ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है। और ये रीज़न है कि motion in a straight line और मोशन इन अ प्लेन, ये दोनों चैप्टर क्योंकि काइनेमेटिक्स के यहाँ पे हम मोशन के रीज़न को नहीं पढ़ते हैं, बट आगे के चैप्टर्स बहुत इंटरेस्टिंग हो जाते हैं। ये भी इंटरेस्टिंग है, ऐसी बात नहीं है। अब क्योंकि हम यहाँ पे मैकेनिक्स में एक वर्ड बार बार सीख रहे हैं, रेस्ट, मोशन, तो आओ ज़रा इसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि what do you mean by rest. अब आप कहोगे सर हम 11th class के बच्चे हैं, हमें तो मत सिखाओ कि रेस्ट क्या होता है। तो बेटा हमें भी सीखने की ज़रूरत है। रेस्ट क्या होता है, सबको इतना तो पता है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि ये जो कार अभी आपके सामने पड़ी है ये किस पे है, तो आंसर रेस्ट पे है। अपने कमरे में ही देख लो, आपके कमरे के अंदर सामने दीवार पर लगी हुई एक फोटो जो है वो रेस्ट पे है, घड़ी जो दीवार पर लगी हुई है वो रेस्ट पे है, आपका जो बेड है वो रेस्ट पे। बट रेस्ट की परिभाषा थोड़ी सी बदल जाएगी आज आपके लिए हो सकता है। पहली बात तो कोई भी चीज़ जब अपनी पोजीशन को चेंज नहीं करती विद रिस्पेक्ट टू आसपास के ऑब्जेक्ट्स, तो वो किस पे कहलाई जाती है, रेस्ट पे।
लेकिन अगर कोई चीज़ अपने आसपास की चीज़ों के रिस्पेक्ट में अपनी पोजीशन को चेंज करती है तो इसे कह देते हैं कि वो मोशन में है। जैसे कि अगर मैं बात करूं आपके घर में, अभी आपके बेड पे, मान लो बेड की बात कर लेते हैं, या आप अपने किसी स्टडी रूम में पढ़ रहे हैं, वहां पे कोई चेयर पड़ी हुई है। अब वो चेयर जो है वो बाकी चीज़ों के रिस्पेक्ट में अपनी पोजीशन को चेंज नहीं कर रही है, तो वो कहलाई जाएगी रेस्ट पे। लेकिन वहीं पे रोड पे चलती हुई गाड़ी रोड के रिस्पेक्ट में, आसपास लगे हुए खंभों के रिस्पेक्ट में, आपके रिस्पेक्ट में अपनी जगह को चेंज कर रही है। अगर आप खिड़की से बाहर देखोगे, अब ये मत कहना हमारे कमरे में खिड़की नहीं है, मान लो है, अगर नहीं है तो आपको रोड पे जाती हुई गाड़ी दिख रही है अगर, तो वो मोशन में है, क्योंकि वो आपके रिस्पेक्ट में, आपके घर के रिस्पेक्ट में अपनी पोजीशन को चेंज कर रही है। बट बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, बहुत ही इंटरेस्टिंग एक चीज़ है, वो क्या है, एक मोशन क्या है, रेस्ट क्या है, हम लोग सब जानते हैं। लेकिन एक महान इंसान आए थे जिनका नाम आप सब जानते ही हैं, सर एल्बर्ट आइंस्टाइन जी। उनके हिसाब से आप ध्यान रखना, उसके अब उनकी एक थ्योरी थी जिसको हम थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी कहते हैं, बट इसको मैं यहाँ पे एक नोट के पॉइंट में समझा रहा हूँ। और वो क्या है कि an object can be at rest as well as motion depending upon the observer, जिसको अभी हम फ्रेम ऑफ रेफरेंस थोड़ी देर में बोलने वाले हैं। अब देखो, कोई एक चीज एक ही टाइम पे रेस्ट पे भी हो सकती है और एक ही टाइम पे मोशन में भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है एक ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट से। अगर आपको ये बात समझ नहीं आई कि ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट से कैसे डिपेंड करता है, तो आओ जरा इस बात को समझते हैं एक छोटे से एक्सपेरिमेंट से। इसके लिए मुझे आपको अपनी गाड़ी के अंदर लेके जाना पड़ेगा। आओ एक बार इसको अपनी गाड़ी के रिस्पेक्ट से बहुत सिंपल तरीके से समझते हैं। चलिए,
तो बच्चों यहाँ मैं अपने घर के अंदर बैठ के कमरे में एक आपको आज ABCD सिखाऊंगा, ध्यान से देखें। A for apple, B for ball और C for cat. अब आपको लग रहा होगा कि मैं किसी कमरे के अंदर बैठ के आपको पढ़ा रहा हूँ, लेकिन ध्यान से देखिए तो मैं अपनी गाड़ी के अंदर हूँ एक्चुअली में। तो अभी तक क्या लग रहा था आपको कि मैं और ये बोर्ड और रीमा मैम जिनके हाथ में कैमरा और उशांक सर जो गाड़ी चला रहे हैं, हम सब एक दूसरे के रिस्पेक्ट में एक ही कमरे के अंदर हैं, एक्चुअली एक ही गाड़ी के अंदर है, तो हम एक दूसरे के रिस्पेक्ट में रेस्ट पे हैं। लेकिन एक्चुअली में हम बाहरी दुनिया के रिस्पेक्ट में मोशन में हैं। बिल्कुल इसी प्रकार अर्थ पे बैठी हुई हर एक चीज, आपके घर के बाहर लगा हुआ पेड़ आपको भले रेस्ट पे लग रहा हो, लेकिन धरती से बाहर जाओगे, सूरज पे जाके बैठ जाओगे, अपना बम वहां पे जाके टिकाओगे, तब जाके आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली पूरी धरती जो है वो घूम रही है और धरती के साथ साथ वो पेड़ भी घूम रहा है, और इसी को बोलते हैं रिलेटिव मोशन। तो एल्बर्ट आइंस्टाइन जी के हिसाब से दुनिया की कोई भी चीज मोशन में नहीं होती है और कोई भी चीज रेस्ट में नहीं होती है, सब मोशन में भी होते हैं, रेस्ट पे भी होते हैं। डिपेंड करता है देखने के नजरिए पे, यानी फ्रेम ऑफ रेफरेंस।
ठीक है। तो I hope आपने देखा कि कैसे जब गाड़ी के अंदर आप मुझे देख रहे हो या मैं एक बोर्ड के सामने हूँ या किसी भी चीज़ के सामने हूँ, तो मैं आपको रेस्ट पे लग रहा हूँ। बट एक्चुअली में जैसे ही आपने गाड़ी के बाहर मैंने कैमरे का व्यू किया तो आप समझ गए कि एक्चुअली में मैं मोशन के अंदर हूँ। तो अब इसको अगर मैं और एग्जांपल समझूँ कि मान लो आप और मैं एक ट्रेन में जा रहे हैं, तो मैं और आप एक दूसरे के रिस्पेक्ट में रेस्ट पे, हम एक ही डब्बे में बैठे हैं, एक दूसरे के सामने एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, हाथ में हाथ डाल, सॉरी रोमांटिक हो गया, आपस में बातें कर रहे हैं, ताश खेल रहे हैं, गाने गा रहे हैं हम, लेकिन हम एक दूसरे के रिस्पेक्ट में रेस्ट पे हैं। लेकिन वहीं पे बाहर एक बंदा जो कि बाहर खड़ा हुआ है खेत में, नहीं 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 गलत सोच रहे हो, खेती बाड़ी कर रहा है, उसके रिस्पेक्ट में हम लोग जो है वो मोशन में आ जाएंगे। कैसे? वो कहेगा देखो कि भैया राम और श्याम जा रहे हैं, समझ गए। तो एक ही चीज़ कि अब अगर मैं बोलूँ कि यार आपके गली के बाहर लगा हुआ एक पेड़ है, उस पेड़ को देखो, आप कहोगे, मैं पूछूंगा पेड़ मोशन में है रेस्ट में, आप कहोगे रेस्ट में। लेकिन अगर ऐसे सोचो तो पूरी धरती घूम रही है सन के आसपास। इमेजिन करो, वैसे पॉसिबल नहीं है, बट इमेजिन करो कोई सन पे बंदा बैठा हुआ है, इमेजिन कर लो ना यार, और वो अर्थ को देख रहा है, अर्थ के अंदर आपके घर के उस पेड़ को देख रहा है, घर के पास लगे हुए उस पेड़ को, तो उसको तो वो पेड़ अपने आसपास मोशन में नजर आएगा। तो पॉइंट यही है कि एक ही चीज मोशन में भी हो सकती है और रेस्ट में भी हो सकती है। तो अगर पूरी धरती घूम रही है तो देखा जाए तो धरती की हर एक चीज मोशन में, बट किसके रिस्पेक्ट में? सन के। बट अगर आपके रिस्पेक्ट में पूछा जाए तो वो पेड़ अपनी पोजीशन आपके रिस्पेक्ट में चेंज नहीं कर रहा है, इसलिए वो रेस्ट पे। अब मेरे रिस्पेक्ट में अभी फिलहाल ये बोर्ड पोजीशन चेंज नहीं कर रहा है, तो मैं तो इसे रेस्ट पे ही कहूंगा ना, बात ध्यान रखना। तो कोई भी चीज़ मोशन में है या रेस्ट पे, ये ऑब्जर्वर पे भी डिपेंड करता है। और क्योंकि अब हम बड़े हो गए हैं तो ऐसे सवाल भी आ सकते हैं कि आपके रिस्पेक्ट में, जैसे कि एक बच्चे के एग्जाम में सवाल आया था कि आप और मैं ऐसे नाम चेंज कर रहा हूँ अभी फिलहाल मुझे पूरा एग्जैक्ट क्वेश्चन याद नहीं, बट राम और श्याम दोनों ट्रेन में जा रहे हैं। वैसे मुझे ये एग्जाम्पल देने की आइडिया आता है, राम और श्याम दोनों ट्रेन पे जा रहे हैं, तो बताओ क्या राम और श्याम जो कि एक डब्बे में बैठे हुए हैं, एक वैगन में बैठे हुए हैं, क्या एक दूसरे के रिस्पेक्ट में उनका मोशन हो रहा है? तो ऑब्वियस बात है आंसर है नहीं। बट क्या वहीं पे बाहर एक खेत में एक इंसान खेती बाड़ी कर रहा है, क्या उसके रिस्पेक्ट में राम और श्याम दोनों का ही मोशन हो रहा है? तो ऑब्वियस बात है पूरी ट्रेन का मोशन है, तो राम और श्याम का भी है। तो एक्चुअली में ये बात आपको समझनी है और I hope वो गाड़ी वाले वीडियो से भी आप ये बात समझे हो, ठीक है ना। चलो अब आगे बात करते हैं, एक्चुअली पीछे आते हैं। अब आप ये नहीं समझ रहे कि चैप्टर का नाम जो है वो motion in a straight line है। चैप्टर का जो नाम है वो motion in a straight line है। अब motion in a straight line का क्या मतलब होता है? अब देखो ध्यान से, मैं इस ये जो टेबल है इसको एक प्लेन मानता हूँ, ठीक है ना। एक काम करते हैं, मैं वीडियो में थोड़ा सा कट मार के पहले सारे सामान को हटाता हूँ और सारे सामान को हटा के मैं इस पूरी टेबल पे आपको एक चीज़ दिखाता हूँ कि मोशन इन अ स्ट्रेट, किसी भी बॉल या किसी गाड़ी की मदद से, कि motion in a straight line और मोशन इन अ प्लेन और मोशन इन 3 डायमेंशन क्या होता है। पहले सामान हटाता हूँ जल्दी से।
तो मान लेते हैं ये एक ट्रैक है और ये हमारी एक ट्रेन है। अब अगर ट्रेन इसी ट्रैक पे सीधा सीधा चलती है चलती है चलती है चलती है, अपने साइज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस चलती है, तो ये हो जाएगा motion in a straight line, क्योंकि वो एक स्ट्रेट लाइन में चल रही है। लेकिन मान लेते हैं ये जो ट्रेन है ये इस ट्रैक से भटक जाती है और इस पूरे खेत में चल रही है, तो ये हो जाएगा मोशन इन अ प्लेन। अभी तक क्या था, मान लो ये एक्स एक्सिस है तो वो सिर्फ एक्स एक्सिस पे चल रही थी, पर अगर ये एक्स है और ये वाई है तो अब ट्रेन इस पूरे प्लेन पे कहीं पे भी घूम सकती है। ऑल्दो ट्रेन प्लेन में नहीं घूमते, तो आप समझ लो कि ये गाड़ी है या एक ट्रैक्टर है जो खेत में घूम रहा है, तो ये मोशन इन अ प्लेन हो जाएगा। लेकिन वहीं पे मान लो इस गाड़ी के अंदर उड़ने का कोई मैकेनिज्म लगा हुआ है, ट्रांसफार्मर वाली गाड़ी है, और ये उड़ के ऐसे भी जा रही है और ऐसे आपके पास भी आ रही है, ऐसे भी जा रही है, तो ये हो जाएगा मोशन इन थ्री डायमेंशन। मतलब कि गाड़ी ऐसे चल रही है तो motion in a straight line, इस पूरे प्लेन पे कहीं पे भी घूम सकती है तो मोशन इन अ प्लेन, लेकिन प्लेन पे घूमने के साथ साथ ये हवा में भी उड़ सकती है, तो ये हो जाएगा मोशन इन थ्री डायमेंशन, जो कि आप समझ सकते हैं कि थ्री डायमेंशनल मोशन सबसे ज्यादा मुश्किल होगा पढ़ने के लिए, क्योंकि उसमें एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड तीन एक्सिस आ जाएंगे। लेकिन मोशन इन अ प्लेन में सिर्फ दो एक्सिस होंगी और motion in a straight line में सिर्फ एक ही एक्सिस हमारी होती है।
हाँ, तो सामान हम लोगों ने यहाँ पे वापस रख दिया है और अब हम I hope आप समझे हो कि motion in a straight line क्या है, मोशन इन अ प्लेन क्या है और मोशन इन थ्री डायमेंशन क्या है। अगर मैं इसके और एग्जांपल्स दूं तो एक वायर पे चलती हुई चींटी एक motion in a straight line कर रही है, लेकिन वहीं पे एक चींटी को अगर इस टेबल पे रख दिया जाए तो वो मोशन इन अ प्लेन करने लग जाएगी। लेकिन वहीं पे एक मक्खी को अगर मैं इस टेबल पे रख दूं तो वो इधर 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 घूमेगी, हवा में इधर उधर जाएगी, तो वो मोशन इन थ्री डायमेंशन जो है वो हो जाएगा। समझ गए? तो I hope आप ये भी समझ गए कि ये चैप्टर में हम motion in a straight line के बारे में बात करने वाले हैं और motion in a straight line सबसे ईजीएस्ट पार्ट होने वाला है, क्योंकि प्लेन में हम एक प्लेन में बांटेंगे तो एक्स अलग हो जाएगा, वाई अलग हो जाएगा, वो हम अगले चैप्टर में देखेंगे। और मोशन इन थ्री डायमेंशन में तो चीज़ें मज़ेदार हैं, पूरी 11th 12th हमें मोशन इन थ्री डायमेंशन तो नहीं पढ़ना है, ठीक है ना, आगे जाके फिर भी पढ़ना है। चलो अब जल्दी से बिना टाइम गवाए टाइप्स ऑफ मोशन पढ़ते हैं। मोशन बहुत सारे अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं, इसका तो कोई बच्चों कोई भी एक प्रकार से कहने का मतलब है नंबर नहीं है। मोशन बहुत प्रकार का हो सकता है। आओ जैसे कि सबसे पहले तो आ गया रेक्टिलिनियर मोशन ही। बेसिकली देखा जाए तो motion in a straight line, motion in a straight line को ही रेक्टिलिनियर मोशन भी कह देते हैं। Motion in a straight line को ही रेक्टिलिनियर मोशन भी कह देते हैं। वहीं पे अब अगर हम बात करें तो ये बड़ा डिफरेंस है, एक है सर्कुलर मोशन और एक है रोटेशनल मोशन। ऑल्दो आगे जाके इसके ऊपर बहुत सारी डिटेल्ड पढ़ाई आने वाली है, इसलिए मैं अभी इनकी डेफिनेशन ना लिखवा के आपको सर्कुलर मोशन और रोटेशनल मोशन के बारे में एक चीज़ समझाता हूँ इस खिलौने और इस धागे की मदद से। धागा थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया, मैं इसको यहाँ से तोड़ देता हूँ, इसका हमें कोई काम नहीं है, ठीक है। आओ अब ध्यान समझना, motion in a circular motion और रोटेशनल मोशन क्या है। जैसे कि मैंने इस गोले को, अबे ये डोनट नहीं है, ठीक है ना, पता आपको पता होगा क्या है, बच्चों का सारे बच्चों के खिलौनों से ही मैं अपने बच्चे के सारे खिलौने ले आया। लेकिन यहाँ पे मैं अगर इस फिंगर में इसको रखता हूँ और अगर मैं इसको ऐसे करके घुमाता हूँ, ऐसे घुमाता हूँ, ऐसे घुमाता हूँ, तो ये हो जाएगा हमारे पास सर्कुलर रोटेशनल मोशन। ये हमारे पास हो जाएगा रोटेशनल मोशन। जैसे कि अगर मैं इसी से बात कर लूँ, ये अगर मैं अपने इधर एक्सिस पे घुमाता हूँ तो ये हमारे पास कौन सा मोशन हो जाएगा, रोटेशनल मोशन। इसको मैं अगर ऐसे ऐसे करके घुमाता हूँ तो ये हमारा हो जाएगा रोटेशनल मोशन। सर नहीं समझ में आया। जब कोई चीज अपने ही किसी पॉइंट से पास होने वाली एक्सिस पे घूम रही हो तो इसे बोलते हैं रोटेशनल मोशन, इसे बोलते हैं रोटेशनल मोशन, इसे बोलते हैं रोटेशनल मोशन। धरती अर्थ अपनी ही जगह पे भी तो घूम रही है, सबको पता है, इसको बोलते हैं रोटेशनल मोशन। लेकिन फिर सर्कुलर मोशन क्या होता है? अगर मैं इसी डोनट को यहां से धागे से बांध के ऐसे ऐसे घुमाने लग जाऊं, ये है हमारे पास सर्कुलर मोशन। समझ गए? ये है हमारे पास सर्कुलर मोशन। आओ जरा समझते हैं। जब मैं इसको अपने, ये एक डोनट मान लो, एक रिंग मान लो, अगर मैं रिंग को इसी की एक्सिस से पास होके घुमा रहा हूँ, ऐसे घुमा रहा हूँ, ऐसे घुमा रहा हूँ, तो ये जो मोशन है ये कौन सा मोशन है? रोटेशनल। एक फिरकरी, एक चक्री जो दिवाली पे चलाई जाती है, वो भी एक रोटेशनल मोशन का एग्जांपल। लेकिन अब ये जो धागा है ये मैंने यहाँ बांध दिया, अब मैं इसको इसकी एक्सिस से नहीं घुमा रहा हूँ बल्कि इसकी एक्सिस से काफी दूर से घुमा रहा हूँ, तो ये जो मोशन होगा ये हमारा कौन सा मोशन होगा? तो आंसर है ये हमारा मोशन होगा सर्कुलर। अब अर्थ अपनी ही जगह पे घूम रही है, ये कौन सा मोशन है? रोटेशनल। लेकिन अर्थ जो है वो सन के आसपास भी तो घूम रही है ना, वो कौन सा मोशन है? सर्कुलर। अब अगर मैं इसी में ही एक धागा बांध दूं और इसको भी जोर जोर से ऐसे घुमाऊं, अगर मैं ऐसे भी धागा बांध के इसको भी ऐसे ऐसे घुमाऊं तो ये भी कौन सा मोशन हो जाएगा? सर्कुलर। लेकिन अगर मैं इसको ऐसे घुमाता हूँ, ऐसे घुमाता हूँ, ऐसे घुमाता हूँ, या आपको सबको पता होगा कि हम लोग पेन ऐसे ऐसे करके घुमाते हैं, तो ये जो मोशन है या ये जो मोशन है, ये सारे मोशन कौन से हैं? रोटेशनल। बट अगर मैं इसी पे धागा बांध के इसको घुमाता हूँ तो ये सर्कुलर मोशन बन जाएगा। तो आसान भाषा में कहें तो जब कोई चीज़ अपने ही अंदर से पास होने वाली एक्सिस से घूम रही हो, इसे बोल देते हैं रोटेशनल। बट अगर कोई एक ऑब्जेक्ट जो कि पॉइंट मास भी अभी आगे आ रहा है, छोटा सा ऑब्जेक्ट एक लंबे रेडियस पे घूम रहा हो, उसे हम लोग कह देते हैं सर्कुलर मोशन। इनकी परिभाषाएं, एग्जैक्ट डेफिनेशन भी आएगी, अभी हमें डेफिनेशन पे कोई काम नहीं करना because इस चैप्टर में आपसे पूछ नहीं रहे, लेकिन बेसिक पता होना चाहिए कि दुनिया में अलग अलग प्रकार का मोशन है। वहीं पे अगर हम बात करें ऑसिलेटरी और वाइब्रेटरी, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है भाई। अब ऑसिलेशन तो आपको पता ही है, ये लो जी इसी से हो जाएगा। ये हमारे पास जो मोशन है ये कौन सा मोशन है भाई? ऑसिलेशन है, है ना भाई। ये हमारे पास कौन सा मोशन है? ऑसिलेशन। ऑसिलेशन का मतलब जब कोई चीज अपनी ही मीन पोजीशन के आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे। बच्चों हिप्नोटाइज मत हो जाना, तुम्हें अपनी सारी जायदाद मेरे नाम करनी है। इसको देखो, सो जाओ और अपना सारी जायदाद में। बेटा आप मुझे बताओ ये जो मोशन हो रहा है ये कौन सा मोशन हो रहा है? आंसर है ऑसिलेशन। सर ऑसिलेशन तो समझ में आ गया, फिर वाइब्रेशन क्या होता है? आंसर है ऑसिलेशन और वाइब्रेशन लगभग सेम है। अभी आपने देखा अगर हम इसको ऐसे घुमा रहे हैं तो ये अपनी एक्सिस पे नहीं घूम रहा है वही, लेकिन अगर मैं इसको ऐसे से करूं, ऐसे से करूं तो ये अपने ही एक्सिस के आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे घूम रहा है। तो ये जो मोशन हो जाएगा, दिख रहा है ना, हाँ, ये जो मोशन हो जाएगा इसको वाइब्रेशन बोलेंगे। ऐसे घूम रहा है लंब, यानी रोटेशनल, सर्कुलर, और बिल्कुल वैसे ही ये मैच हो रहा है। ये किसके सिमिलर है? सर्कुलर के। इसको हो गया ऑसिलेशन, ऑसिलेशन। लेकिन अगर मैं इसको अपनी जगह पे ऐसे घुमाऊं, ऐसे करूं तो ये वाइब्रेशन हो गया। तो जैसे फोन है हमारा, जब फोन वाइब्रेशन पे होता है तो ऐसे ऐसे करके कांपता है, उसके अंदर एक वाइब्रेटर लगा होता है, ऐसे करके कांपता है, तो वो हो जाता है वाइब्रेशन। लेकिन फोन पे एक धागा बांध के ऐसे ऐसे घुमाऊं तो उसको बोल देते हैं हम ऑसिलेशन। तो ऑसिलेशन और वाइब्रेशन में I hope समझ गए। जब ऑसिलेशन का एम्पलीट्यूड, ये सारे वर्ड्स मैं अभी यूज नहीं करना चाह रहा था, एम्पलीट्यूड ये सब, बट अगर ऑसिलेशन का एम्पलीट्यूड बड़ा हो इसको हम बोल देते हैं ऑसिलेटरी मोशन, बट अगर एम्पलीट्यूड बहुत छोटा हो इसको बोल देते हैं वाइब्रेशन। इनमें से आपको जिसके बारे में पढ़ाई करनी है इस चैप्टर में आप सब जानते हैं वो है रेक्टिलीनियर मोशन, यानी कि motion in a straight line. चलो अब आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ हमारे पास आती है और वो आता है पॉइंट मास। अब मेरा यकीन मानिएगा पॉइंट मास को अगर आपने ढंग से नहीं पढ़ा तो ये पूरा चैप्टर आपको डिस्टर्ब करेगा, ठीक है ना। अब पॉइंट मास क्या होता है, देखो अगर मैं आपको पहले बोर्ड पर समझाऊं, मान लेते हैं कि मेरे पास यहाँ पे एक पॉइंट है ए और यहाँ पे मेरे पास एक पॉइंट है बी, ठीक है, ठीक है। अब इस ए और बी पॉइंट के बीच का जो फिलहाल डिस्टेंस अभी हम एक रफ डिस्टेंस मान लेते हैं वो है 1000 मीटर, ठीक है ना, 1000 मीटर। अब यहाँ पे एक मान लो गाड़ी है, 1000 मीटर का मतलब I hope आप सबको पता है 1 किलोमीटर होता है ना भाई। अब यहाँ पे एक गाड़ी है और वो गाड़ी ए से बी जाती है, वो गाड़ी ए से बी जाती है, तो मैं गाड़ी को पॉइंट मास मान सकता हूँ। पॉइंट मास क्या होता है? अगर कोई ऑब्जेक्ट अपने साइज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करता है तो उसे हम पॉइंट मास कह देते हैं। अगर कोई ऑब्जेक्ट अपने साइज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस चले, एक गाड़ी की लंबाई कितनी होती होगी, तो आंसर है 2 मीटर, हद मार लो 3 मीटर, 4 मीटर, लेकिन वो चला कितना, 1000 मीटर। अब मान लो 3 मीटर की गाड़ी है, मुझे नहीं लगता 3 मीटर की गाड़ी अक्सर हमें देखने को मिलती होती है। 3 मीटर की गाड़ी अक्सर गाड़ियाँ 3 मीटर लंबी नहीं है, बट मान लो कि गाड़ी है 3 मीटर लंबी भी मैक्सिमम, तो 3 मीटर लंबी गाड़ी जब 1000 मीटर चल रही है तो वो अपने साइज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस चल रही है। तो मैं पूरी की पूरी गाड़ी को, ये गाड़ी बनाने की ज़रूरत भी नहीं है, पूरी की पूरी गाड़ी को एक पॉइंट मास मान सकता हूँ। पूरी की पूरी गाड़ी को मैं एक पॉइंट मास मान सकता हूँ, समझे। मैं ये मान सकता हूँ कि पूरी गाड़ी जो है वो एक पॉइंट मास से बनी, ये पूरा एक गाड़ी है, ये डॉट है ना। और अक्सर हम ऐसा ही करते हैं। लेकिन अगर मान लो एक गाड़ी है और उसकी लंबाई 3 मीटर है और वो गाड़ी को कोई ऐसे धक्का मारता है और वो गाड़ी थोड़ा सा आगे चली जाती है, थोड़ा सा आगे चली जाती है, लाइक 0.01 मीटर, लाइक 1 सेंटीमीटर आगे खिसक जाती है। अब आप बताओ कमेंट सेक्शन पे टाइम स्टैम्प के हिसाब से, टाइम स्टैम्प लगभग लगभग 20 मिनट 21 मिनट के आसपास हो रहा होगा, तो टाइम स्टैम्प के हिसाब से कमेंट सेक्शन में बताओ, ईमानदारी की बात है कि वो पॉइंट मास होगी कि नहीं होगी। एक गाड़ी जो 100,000 मीटर चली, सॉरी, वो तो पॉइंट मास हो गया क्योंकि वो अपने साइज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस चली। बट अगर एक गाड़ी सिर्फ 1 सेंटीमीटर आगे गई और उस गाड़ी की लंबाई एवरेज लंबाई जैसी है, तो क्या वो एक पॉइंट मास होगी? तो I hope answer आपने कमेंट सेक्शन पे दिया है, नो। आओ इस रोलर की मदद से, ये एक्चुअली वो हमारे घर में वो रोटी पैक करने वाला, उसकी मदद से हम एक बार समझते हैं कि पॉइंट मास क्या होता है। अगेन मैं इस सारे सामान को यहाँ से हटाऊंगा और फिर हम समझेंगे कि पॉइंट मास क्या है। एक बार वीडियो पे कट मारते हैं, चलिए।
अब अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ये हमारे पास एक रोल है जो कि लगभग लगभग 30 सेंटीमीटर के आसपास का होगा। अब अगर ये 30 सेंटीमीटर के रोल को मैं यहाँ से यहाँ पे मूव करवाता हूँ तो ये इधर लेफ्ट से इसके एंड तक आ गया। अब ये जो टेबल है इसकी लंबाई आपको सबको दिख ही रहा होगा 30 सेंटीमीटर से काफ़ी ज़्यादा है। तो ये जब रोल यहाँ तक आया रोल करके, तो ये एक्चुअली में पॉइंट मास हो गया क्योंकि ये 30 सेंटीमीटर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस, लगभग लगभग 1 मीटर यानी कि लगभग लगभग 100 सेंटीमीटर चला। तो क्या मैं इस रोलर को, क्या इस वाले केस में मैं इसको एक पॉइंट मास मान सकता हूं? तो आंसर है हाँ। लेकिन वहीं पे अगर ये आपके सामने ऐसे पड़ा हो और ये सिर्फ ऐसे गिर जाए, अगर ये ऐसे पड़ा हो और ये ऐसे गिर जाए तो ये एक पॉइंट मास नहीं होगा क्योंकि ये अपने साइज के मुकाबले इसका जो सेंटर है वो बहुत ही कम डिस्टेंस चला है, तो ये एक पॉइंट मास नहीं कहलाया जाएगा। या फिर अगर मैं इसको let us suppose ऐसे डिस्प्लेस कर दूं तो ये एक पॉइंट मास नहीं होगा। इसकी पढ़ाई करना फिर बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, जो कि हम system of particle and rotational motion में करेंगे। लेकिन हाँ, अगर मैं इसको यहाँ से लेके यहाँ तक रोल करता हूँ तो ये पॉइंट मास हो जाएगा। लाइक अ कार, मान लो ये गाड़ी है, हल्का सा डिस्प्लेसमेंट कराऊँ तो वो पॉइंट मास नहीं है, लेकिन गाड़ी अगर 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर ट्रेवल करती है तो वो पॉइंट मास हो जाएगा। तो दोबारा सुन लें, ये एक पॉइंट मास है, लेकिन अगर ऐसे गिरता है तो ये एक पॉइंट मास नहीं कहलाया जाएगा।
हाँ जी, तो I hope आपने समझा कि जब ये रोल किया या इसको घसीट के आगे लेके गए तो ये अपने साइज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस चला, बट जब ये थोड़ा सा आगे गया या जब ये गिर गया, ऐसे करके गिर गया, तो ये पॉइंट मास नहीं है। तो इस चैप्टर के अंदर जितने भी मासेस आने वाले हैं आपको ध्यान रखना है, वो पहली बात तो पॉइंट मास है। इस चैप्टर में जितने भी मास आएंगे वो क्या होंगे, एक पॉइंट मास होंगे। बात समझ में आई? तो पॉइंट मास क्या है? जब एक ऑब्जेक्ट अपने साइज के मुकाबले ज़्यादा डिस्टेंस चलता है तो उसे हम कौन सा मास कह देते हैं, point mass. An object can be considered as point mass if during motion in a given time it covers distance much greater than its own size। ठीक है, चलो अब ना मैं यहाँ पे आपसे कुछ एग्जाम्पल्स पूछता हूँ, आपको बस बताना होगा कि वो चीज़ें पॉइंट मास हैं या नहीं है। ठीक है जी, वो चीज़ें पॉइंट मास हैं या नहीं है। Like earth completed one rotation around sun, one rotation around sun, बताओ जी, सन के आसपास पूरा एक रोटेशन कवर कर लिया, तो क्या ये पॉइंट मास है? तो आंसर है यस, है ना भाई, ये एक पॉइंट मास है, क्योंकि जब पूरा एक चक्कर काटेगी अर्थ तो अपने साइज के मुकाबले काफी ज्यादा डिस्टेंस जो है वो चलेगी। ऐसे ही अगर मैं आपसे पूछूं कि an apple fall from a tree, एक पेड़ से एक एप्पल गिरता है, तो बताओ क्या ये पॉइंट मास है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ। तो अगेन आंसर है यस, क्योंकि पेड़ की ऊंचाई भी यार काफ़ी होती है और एप्पल जो है बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है, तो वो भी एक पॉइंट मास होगा, है ना। अब थर्ड अगर हम ध्यान से सुने, a boy leaning towards floor, यानी एक बच्चा फ्लोर की तरफ बस लीन कर रहा है। लीन कर रहा है मतलब ऐसा हो गया, लाइक मैं तो माइकल जैक्सन नहीं हूँ, but like a Michael Jackson, ओहो बच गया, लाइक अ माइकल जैक्सन एक बच्चा लीन कर रहा है, तो क्या वो पॉइंट मास होगा? तो आंसर है नहीं, बिल्कुल इसकी तरह एक बच्चा है जो लीन कर रहा है, क्या वो पॉइंट मास होगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इससे आपको समझना है इस चैप्टर में क्या चीज़ें पॉइंट मास होने वाली हैं और क्या चीज़ें पॉइंट मास नहीं होने वाली। अब वैसे भी इस पूरे चैप्टर में जितने भी मास होंगे वो पॉइंट मास ही होंगे, तो आपको टेंशन लेने की भी ज़रूरत नहीं होगी। ठीक है जी, बढ़े आगे। अब हम बात करते हैं, देखो छोटे छोटे आगे के जो टॉपिक्स हैं वो ऐसे टॉपिक्स हैं जिनमें इन सब की ज़रूरत है, तो छोटे छोटे हथियार इकट्ठे कर रहे हैं बेसिकली। अब आता है फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अब ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है? तो इन शॉर्ट अगर मैं आपको बताऊं तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस तीन चीज़ों से मिलके बनता है, जिसमें सबसे पहला होता है ऑब्जर्वर। ऑब्जर्वर मतलब जो मोशन को ऑब्जर्व कर रहा हो, उसके पास एक घड़ी होनी चाहिए जो समय को नाप पाए, और उसके पास कोऑर्डिनेट एक्सेस। कोऑर्डिनेट एक्सेस का मतलब होता है बच्चों ध्यान सुनना, कोऑर्डिनेट एक्सिस क्या होता है? कोऑर्डिनेट एक्सिस का मतलब होता है कि वो डिस्टेंस नाप पाए। physics में हम डिस्टेंस कैसे नापेंगे कि वो इधर से इधर गया है ना, इधर से इधर गया, x0 से x5 गया, x2 से x7 गया, ठीक है। तो इसको हम कोऑर्डिनेट एक्सिस कहते हैं। तो अगर किसी भी चीज के पास ऑब्जर्वर है, क्लॉक है और कोऑर्डिनेट एक्सिस, तो इन तीनों से जो मिलके बनता है, इन तीनों से जो मिलके बनता है उसको हम लोग कह देते हैं फ्रेम ऑफ रेफरेंस। उसको हम लोग क्या कह देते हैं? Frame of reference. Sir मता नहीं समझ नहीं आया। देखो जी, सिंपल सा लॉजिक है। अगर मैं किताबी भाषा से बोलूं तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या है? फ्रेम ऑफ रेफरेंस तीन चीज़ों से मिलके बनता है, ऑब्जर्वर से, क्लॉक से और कोऑर्डिनेट एक्सिस से, जिसकी मदद से हम किसी के भी मोशन को ऑब्जर्व कर सकते हैं, हम किसी का भी डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकते हैं, किसी की भी स्पीड कैलकुलेट कर सकते हैं, किसी का भी टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं, और हम चाहें तो उसका एक्सेलरेशन भी और बाकी सारी चीज़ें भी कैलकुलेट कर सकते हैं। बस क्या होना चाहिए? ऑब्जर्वर मतलब ऑब्जर्व करने, <laughs> ऑब्वियस सी बात है, जब ऑब्जर्व करने वाला ही नहीं होगा तो फिर क्या फ़ायदा। तो सबसे पहली चीज़ ऑब्जर्व करने वाला होना चाहिए। सेकेंड चीज़, उसके पास घड़ी। अब घड़ी का मतलब सिर्फ हाथ वाली घड़ी ही नहीं होता है, किसी भी प्रकार से वो टाइम नापना जानता हो या टाइम नाप सके। लाइक उसके पास मिट्टी वाली घड़ी हो, सैंड डायल जिसको उल्टा करते हैं मिट्टी नीचे गिरती है, वो भी चलेगी। और उसके पास घड़ी में मोबाइल वाली घड़ी हो वो भी चलेगी, हाथ वाली घड़ी हो वो भी चलेगी। उसके पास सन डायल धूप वाली घड़ी हो, मतलब वो उस सिचुएशन में टाइम निकाल सके, तो वहाँ पे उसके पास क्लॉक है। और कोऑर्डिनेट एक्सिस मतलब उसको ऑब्जेक्ट जिसका वो मोशन ऑब्जर्व कर रहा है उसका इनिशियल पॉइंट और उसका फाइनल पॉइंट पता होना चाहिए, जिसके बीच का वो डिस्टेंस वगैरह निकाल लेगा, तो वो एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो जाएगा। आओ अब ये थोड़ा सा आपको थोड़ा शोर लगेगा क्योंकि मैं इसको स्टूडियो के बाहर जाना होगा, और इस स्कूटर की मदद से मैं अपने बच्चे को स्कूटर पर चढ़ाऊंगा और वो एक मोशन करेगा और मैं आपको बन के दिखाऊंगा एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस। फिर आपको समझ में आएगा एक्चुअली में कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है। तो मैं अपने बच्चे को, जिसका नाम कियान है, अब ये मत समझना कि मैंने अपने बच्चे को एक्सपेरिमेंट के लिए यूज़ कर लिया, ऐसा नहीं है बच्चों, हाँ कर लिया, <laughs> अरे ठीक है, बट उसकी मदद से हम आप समझते हैं कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या चीज़ है। बहुत सिंपल है। उसको मैं बोलूँगा वो स्कूटर चलाएगा एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे, मैं उसके बीच का डिस्टेंस निकाल लूँगा और मेरे पास घड़ी होगी, मैं टाइम निकाल लूँगा, मुझे डिस्टेंस टाइम तो पता चली जाएगा, साथ ही साथ डिस्टेंस अपॉन टाइम करके मैं उसकी स्पीड वगैरह भी निकाल लूँगा। सो the point is कि इसको हम बोलते हैं फ्रेम ऑफ रेफरेंस। क्या बोलते हैं? Frame of reference. फिर मैं आपसे ये देखने का दिखाने के बाद शायद 15-20 मिनट बाद पूछूंगा या आधे घंटे बाद पूछूंगा कि जो मैंने कियान की यानी अपने बच्चे की स्पीड निकाली वो इंस्टेंटेनियस स्पीड है या एवरेज स्पीड। अभी आपको ये नहीं समझ में आएगा, आगे आ जाएगा। तो उससे हम एक तीर से दो निशाने मारेंगे, ठीक है। चलो फिलहाल आओ एक बार समझते हैं स्कूटर की मदद से कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस कैसे बनता है।
किनो, मैं स्टार्ट बोलूंगा, आपको यहाँ से भागना शुरू करना है, ठीक है। 1 2 और उस एंड तक जाना है आपको, ठीक है, जितनी तेज हो सके। 1 2 3 स्टार्ट। बहुत बढ़िया।
तो क्यान ने जो टाइम लिया है वो 5.34 सेकेंड्स है। अब मैं एक ऐप की मदद से इस पूरे कमरे की लेंथ नाप लेता हूँ, ठीक है। माना ये जो लेंथ है वो एग्जैक्टली एक्यूरेट नहीं होगी, बट लगभग लगभग ये ठीक होगी। तो इस कमरे की जो लंबाई है अगर मैं इसको एंड तक नापूँ तो ये आती है 300 पार हो गया, इंचेस में आ रही है ये। तो ये आती है हमारे पास लगभग लगभग 360 इंचेस, है ना, जिसको अगर मैं मीटर में कन्वर्ट करूँ तो 9.127 होता है। अब डिस्टेंस और टाइम यानी 9.127 को टाइम यानी कि 5.34 से डिवाइड करूँगा तो कियान की जो स्पीड आ जाएगी वो 1.71 मीटर पर सेकेंड आ जाएगी। तो मैं हो गया एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो कि कियान का डिस्टेंस, टाइम और स्पीड सब कुछ निकाल सकता हूँ। तो मैं हो गया एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ठीक है। तो I hope आप समझे यार कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस कैसे बना। मैं मेरे पास घड़ी थी तो आंसर है हाँ मेरे पास घड़ी थी, मेरे पास अपना खुद का फ़ोन था जिसमें मैंने स्टॉप वॉच ऑन कर ली थी, ठीक है। क्या मैं खुद था वहाँ तो ऑब्जर्वर भी था। और थर्ड चीज़, क्या मेरे पास कोऑर्डिनेट एक्सिस थे? तो आंसर है हाँ, एक दीवार से दूसरे दीवार पे गया था कियान, तो मेरे पास कोऑर्डिनेट एक्सिस भी थे और मैंने उसके बीच का डिस्टेंस भी कैलकुलेट कर लिया था। तो I hope आप समझ गए हो कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है। बहुत ही प्यारी चीज़ है फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अब फ्रेम ऑफ रेफरेंस दो प्रकार का होता है, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस और non inertial frame of reference. देखो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है, अगर किसी भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस में जो ऑब्जर्वर है, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में जो ऑब्जर्वर होता है, शॉर्ट में अगर लिखूं, जो ऑब्जर्वर होता है वो या तो खुद रेस्ट पे होता है या तो वो खुद सेम स्पीड से दौड़ रहा होता है, यानी कि जिसको हम यूनिफॉर्म मोशन भी आगे जाके कहेंगे। I hope आपको सबको यूनिफॉर्म मोशन का मतलब पता तो है। लेकिन अगर कोई ऑब्जर्वर किसी मोशन को ऑब्जर्व कर रहा है और वो खुद रेस्ट पे है या फिर वो सेम स्पीड से दौड़ रहा है खुद भी, तो वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस एक इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस कहलाया जाता है। मैं आपसे बड़ा साधारण सा सवाल पूछ रहा हूं, इसका आंसर आपको प्लीज कमेंट सेक्शन, देखो अगर आप इस One Shot को सक्सेसफुल बनाना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन पे आपको आंसर देने होंगे ही होंगे। तो मेरा आप सबसे सवाल ये है कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में टाइम स्टैम्प के साथ बताइएगा क्या टाइम चल रहा है, कि जब मैंने क्यान के मोशन को ऑब्जर्व किया स्कूटर पे तो मैं कौन सा फ्रेम ऑफ रेफरेंस था, क्या मैं इनर्शियल था? तो आप वहां पे लिख दो कमेंट सेक्शन पे कि हाँ इनर्शियल था या नहीं इनर्शियल नहीं था। तो आंसर है हाँ इनर्शियल था, क्योंकि मैं खुद जो था वो रेस्ट पे था, मैं खुद जो था वो रेस्ट पे था, है ना। ये बात ध्यान रखी होगी आपने, मैं एक ही जगह पे खड़ा रहा था, कियान दौड़ रहा था, तो ऐसे फ्रेम ऑफ रेफरेंस को हम इनर्शियल कहते हैं। पर मान लो मैं भी किसी गाड़ी पे होता, गाड़ी पे तो घर के अंदर नहीं चलता, लेकिन मान लो रोड पे हम और मैं खुद भी मोशन में हूँ, लेकिन अगर मैं सेम स्पीड से चल रहा हूँ तो भी मैं इनर्शियल ही हूँ। लेकिन अगर ऑब्जर्वर जो है वो डिफरेंट स्पीड या वेरिएबल स्पीड, जिसको हम नॉन यूनिफॉर्म मोशन कहते हैं, लेकिन अगर वो वेरिएबल स्पीड से दौड़ रहा है तो ऐसे फ्रेम ऑफ रेफरेंस को non inertial frame of reference कह देंगे, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ है देखो, the frame of reference which is at rest और moving with a constant speed या वेलोसिटी, उसको इनर्शियल कहते हैं। और नॉन इनर्शियल में जो ऑब्जर्वर है या खुद ही पूरा का पूरा, या देखो अगर मैं चल रहा हूँ तो मेरे साथ घड़ी भी चलेगी, तो पूरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस he move कर रहा है एक प्रकार से। तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस जिसमें ऑब्जेक्ट नॉन यूनिफॉर्म स्पीड या वेलोसिटी से चलता है, मतलब जिसको वेरिएबल स्पीड यानी बार बार उसकी स्पीड चेंज हो रही है। मान लो मैं एक ऐसी गाड़ी में बैठ के क्या उनको ऑब्जर्व कर रहा था जिसमें मेरी खुद की गाड़ी की स्पीड बार बार चेंज हो रही थी, तो वो non inertial frame of reference हो जाएगा। अब यहाँ पे ना एक पॉइंट लिखा हुआ है, मेरा यकीन मानिए ये पॉइंट आपको अभी समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। और इसलिए और मैं समझाने के लिए भी ज़्यादा एफर्ट भी नहीं मारूंगा, क्योंकि अभी हमने न्यूटन जी के लॉ नहीं पढ़े हैं, मतलब नाइन्थ में पढ़े होंगे बट आप भूल गए होंगे। बट शॉर्ट में बोलूँ तो ये जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है इनर्शियल, इसमें न्यूटन जी के जो लॉज होते हैं वो वैलिड होते हैं, ध्यान रखिएगा। जो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है उसमें न्यूटन जी के लॉ वैलिड होते हैं, लेकिन जो non inertial frame of reference होता है उसमें न्यूटन जी के जो लॉज होते हैं वो वैलिड नहीं होते हैं, ठीक है जी। जो न्यूटन जी के लॉज होते हैं वो वैलिड नहीं होते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पे कोई भी आप एग्जाम्पल यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे एग्जाम्पल में मतलब कि अगर मैं एक गाड़ी में बैठा हुआ हूँ और चल रहा हूँ, ठीक है, व्हेन, ओहो ये तो हाईलाइटर ही खुला हुआ है। तो अगर मैं आपको non inertial frame of reference का एग्जांपल देना चाहूँ तो when a car is being observed by another car, या उसके अंदर ऑब्वियसली बात है बैठा हुआ बंदा, विद वेरिएबल स्पीड, एक गाड़ी को दूसरी गाड़ी वाला ऑब्जर्व कर रहा है और उस गाड़ी की जो स्पीड है वो वेरिएबल है, तो वो non inertial frame of reference हो जाएगा। मैं ये सवाल आपसे पूछ तो रहा हूँ, लेकिन इसका आंसर मैं आपसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ सही कि इनर्शियल और non inertial frame of reference में से कौन सा फ्रेम ऑफ रेफरेंस सही है। ऑल्दो आपको लग रहा होगा कि इनर्शियल सही है, बट देखा जाए तो नॉन इनर्शियल भी सही होता है, बट उसमें कुछ मुश्किलें बढ़ जाती हैं, तो इसलिए इसके ऊपर भी डिस्कशन नहीं करेंगे। और अगेन इस पूरे चैप्टर में हमारा जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस रहेगा अगेन वो इनर्शियल ही रहेगा, तो टेंशन की कोई बात नहीं है। बट हाँ, इसमें न्यूटन जी के लॉ वैलिड नहीं होते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब खटाक से बात करते हैं स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी के बारे में। अब देखो, हमें ना इस चैप्टर में दो प्रकार की क्वांटिटीज पढ़नी है, ठीक है। या इस चैप्टर में क्या, हर एक चैप्टर में दो, जैसे कि हमने यूनिट्स एंड मेजरमेंट पढ़ा था फंडामेंटल और डिराइव्ड, ऐसे यहाँ पे दो प्रकार की क्वांटिटीज आ रही हैं, स्केलर और वेक्टर। ये आपने नाइन्थ में भी पढ़ रखी हैं, तो कोई नए शब्द नहीं है ये। ऐसी क्वांटिटीज जिनको पढ़ने के लिए डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है या उनके पास खुद कोई डायरेक्शन नहीं होती है, सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है यानी अमाउंट होता है, उन्हें हम लोग कह देते हैं स्केलर क्वांटिटी। ऐसी क्वांटिटी जिनको पढ़ने के लिए मैग्नीट्यूड की ज़रूरत है, बस अमाउंट की ज़रूरत है, लेकिन डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है, उन्हें हम बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी। एग्जाम्पल के तौर पे मास, अगर मैं आपकी जेब में यहाँ से 5 किलो का कोई ऑब्जेक्ट डालता हूँ, लेकिन 10 किलो का ऑब्जेक्ट ऑपोजिट साइड से डालता हूँ, तो 15 किलो ही होगा। It is like यहाँ पे एक बॉय है, ठीक है ना, एक बॉय है, मैंने इसकी जेब में यहाँ से 5 किलो का एक ऑब्जेक्ट डाला और यहाँ से 10 किलो का एक ऑब्जेक्ट डाला, तो उसकी जेब में अब 15 किलो चला गया। और वहीं पे अगर मैं उसकी जेब में यहाँ से 5 किलो डालता और यहाँ से 10 किलो डालता तो उसकी जेब में कितना जाता, तो आंसर अगेन 15 किलो, क्योंकि जो मास है उसका डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं है, उसको पढ़ने के लिए डायरेक्शन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है और उसके पास डायरेक्शन होती भी नहीं है। तो ऐसी क्वांटिटीज़ जिनको पढ़ने के लिए हमें किसी डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है, उन्हें हम कहते हैं स्केलर क्वांटिटीज़, या उनके पास खुद डायरेक्शन ही नहीं होती, उन्हें बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी। अब यहाँ पे कुछ नंबर्स लिखे होंगे, कुछ चीज़ें लिखी होंगी जिनको आप शायद ना जानते हो, बट आप सबको पता है मास, टाइम, ये तो स्केलर है, लेकिन हो सकता है डिस्टेंस के बारे में आपको ना पता हो कि ये स्केलर है, लेकिन अभी मैं आपको 5 मिनट के अंदर अंदर ये समझा दूंगा कि डिस्टेंस एक्चुअली में एक स्केलर क्वांटिटी ही है, ठीक है जी। और ध्यान रखें, ये तो आप बचपन से जानते हो कि स्केलर क्वांटिटीज को सीधा हम लोग ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, जैसे 5 - 5 0 और अपना 5 + 10 15। लेकिन वेक्टर्स को ऐड करने के लिए हमें वेक्टर एडिशन सीखना होता है, ये बिल्कुल डिफरेंट चीज़ है। अगर किसी ने motion in a plane chapter कर लिया होगा तो वो ये बात जानता होगा कि वेक्टर्स को ऐड करने की जो साइंस है वो बिल्कुल अलग है, बिल्कुल डिफरेंट है, वो बहुत अलग तरीके से ऐड सब्ट्रैक्ट मल्टीप्लाई होते हैं।
लेकिन स्केलर के साथ ऐसा नहीं है। जो हम नॉर्मल अभी तक मैथ्स पढ़ते आ रहे हैं, जिस मैथ्स को हम लोग एल्जेब्रा कहते हैं, तो नॉर्मल एल्जेब्रा के लॉज लगा के हम चीज़ों को ऐड या सब्ट्रैक्ट ही करते हैं अगर वो स्केलर हैं। बट वेक्टर क्वांटिटीज़ क्या होती हैं? ऐसी क्वांटिटीज़ जिनको पढ़ने के लिए डायरेक्शन के बारे में नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उन्हें हम लोग कह देते हैं वेक्टर, है ना। इनमें मैग्नीट्यूड तो होता ही है, क्वांटिटीज़ which have both, जिनके पास क्या भी होता है, मैग्नीट्यूड भी होता है और साथ ही साथ डायरेक्शन भी होती है, दोनों होने ज़रूरी हैं, ये ध्यान रखिएगा। जिनके पास दोनों होने ज़रूरी हैं उन्हें हम लोग कह देते हैं वेक्टर। लेकिन जिसके पास सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है बट उसके पास क्या नहीं होती है, आंसर है डायरेक्शन नहीं होती है या डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है, ऐसी क्वांटिटीज़ को हम लोग स्केलर कहते हैं। सर समझ नहीं आया कि किसी क्वांटिटी को पढ़ने के लिए वेक्टर की ज़रूरत क्यों है या डायरेक्शन की सॉरी ज़रूरत क्यों है। आओ ज़रा मैं आपको इस प्रकार से एक एग्जांपल देके यहाँ पे समझाता हूँ, एक अच्छा एग्जांपल देके मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ। Let us suppose कि मेरे पास एक इधर इधर दिख जाएगा आपको। Let us suppose कि मेरे पास यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट अपना कोई भी है ऑब्जेक्ट है, और इसमें मैंने यहाँ पे 5 न्यूटन की फोर्स लगाई और इधर से मैंने इसके ऊपर 25 न्यूटन की फोर्स लगाई, ठीक है ना। आप सबको पढ़ाया गया है कि फोर्सेस जब ऑपोजिट डायरेक्शन में होती हैं तो माइनस हो जाती हैं, तो 5 यहाँ से लगाई, 25 यहाँ से लगाई, आपको पता है माइनस होके ये 20 न्यूटन आ जाएगा। लेकिन वहीं पे अगर मैं इस ऑब्जेक्ट पे 5 न्यूटन यहाँ से लगाऊं और वही 25 न्यूटन यहाँ से लगाऊं तो ऐड हो जाएंगी और ये 30 न्यूटन हो जाएगा। मानते हो? इस पे 25 न्यूटन था, इधर से 5 था, इधर से कैंसिल होके 20 हो गया। लेकिन यहाँ पे इधर से 5 था, इधर से 25 था, तो ऐड होके 30 हो गया, ठीक है। इतना समझते हो? अब मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, मैं अगर एक ऑब्जेक्ट पे अगर फोर्स लगाता हूँ 70 न्यूटन की और एक 10 न्यूटन की, तो टोटल फोर्स कितनी होगी? समझ रहे हो? समझ रहे हो? तो आंसर है, आप आंसर नहीं दे पा रहे होगे क्योंकि आपके मन में एक सवाल आया होगा कि सर डायरेक्शन तो बताओ, क्योंकि अगर एक ऑब्जेक्ट पे इधर से ही लगाई है 70 और इधर से ही लगाई है 10 तो 80 हो जाएगी। बट अगर किसी ऑब्जेक्ट पे इधर से लगाई है 70 लेकिन इधर से लगाई है 10 तो हमारे पास 60 न्यूटन हो जाएगी। और अगर इधर से लगाई है और परपेंडिकुलर लगाई है तो वो तो हम मोशन इन प्लेन में सीखेंगे कि कैसे इन्हें फिर ऐड करते हैं। बट the point is कि वेक्टर्स को पढ़ने के लिए हमें डायरेक्शन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बिना डायरेक्शन के हम वेक्टर क्वांटिटीज़ को पढ़ नहीं सकते, तो इनके पास दोनों होना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे ना वेक्टर के कुछ एग्जाम्पल लिखे होंगे, अगेन हो सकता है आपको समझ में ना आए क्योंकि कुछ, लेकिन मैंने आपको फोर्स तो बता ही दिया जो कि यहाँ लिखा भी नहीं हुआ है, बट वेट जो कि एक प्रकार की फोर्स ही होती है हम पढ़ेंगे, डिस्प्लेसमेंट जो कि मैं आपको आज ही पढ़ा दूंगा, वेलोसिटी जो कि मैं आपको आज ही पढ़ा दूंगा। ये ऐसी क्वांटिटीज़ हैं जिनको पढ़ने के लिए डायरेक्शन का होना अनिवार्य है, बिना डायरेक्शन के कोई काम नहीं है, तो इसलिए ये क्वांटिटीज़ वेक्टर क्वांटिटीज़ रहती हैं। ओके डन है। अब यहाँ तक आते आते हमने बहुत सारे छोटे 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 हथियार इकट्ठे करें। मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप वीडियो को यहाँ पे पॉज कर लें, रोक लें, अभी इसी वक्त रोक लें, और रोकने के बाद आप इसके पिछले जितने भी टॉपिक मैंने आपको पढ़ाए एक बार रिवाइज करें, फिर ही आगे बढ़ें। बिल्कुल रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, ठीक है? ओके डन, चलो ठीक है यार। अब बात करते हैं आगे, और आगे का टॉपिक आ रहा है हमारे पास डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। अब देखो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को समझने के लिए पहले तो क्या है ये दोनों में फ़र्क, इससे पहले हम यहाँ पे एक कुछ केसेस लेते हैं। लाइक डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को समझने के लिए हम यहाँ पे कुछ केसेस जो है वो जनरेट करते हैं। केस 1, बहुत ध्यान से सुनना, ये सारे केसेस देखने के बाद आपको डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगी। केस 2, केस 3 और ऐसे ही केस 4 तक देखते हैं, बाकी ज़रूरत पड़ी तो बना देंगे। अब होता क्या है देखो भाई, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। मान लो एक गाड़ी जो है वो ए से बी गई और फिर बी से सी गई। अब ए से बी गई मान लो वो 5 मीटर और बी से सी गई मान लो वो 2 मीटर, ठीक है ना। फिर सेम गाड़ी जो है वो ए से अगले दिन की बात कर लो चाहे, ए से बी गई और बी से सी गई, यहाँ पे वो गई अगेन 5 मीटर और यहाँ पे गई वो 2 मीटर। अगेन एक गाड़ी ए से बी गई 5 मीटर और बी से सी गई 2 मीटर, एंड अगेन एक गाड़ी ए से बी गई 5 मीटर और बी से सी गई 2 मीटर। अब लास्ट में एक और केस ले लेते हैं, केस 5, जिसमें एक गाड़ी अगेन ए से बी गई 5 मीटर और बी से वापस सी आई 2 मीटर। ये 2 मीटर है और ये पूरा 5 मीटर था। अब डिस्टेंस क्या है आओ पहले ये समझते हैं। डिस्टेंस का मतलब होता है the total path length covered when we travel. जब भी हम चलते हैं तो कितनी लंबाई कवर करते हैं, the total path length covered when we travel. जब भी हम लोग चलते हैं तो टोटल कितनी लंबाई जो है वो कवर करते हैं, कितनी लंबाई जो है वो कवर होती है ओवरऑल, इसको हम लोग बोलते हैं पाथ लेंथ, है ना। The total path length मतलब मैं जब चला तो मैंने एक्चुअली कितनी लंबाई कवर की, तो वो पाथ लेंथ को ही हम लोग डिस्टेंस कहते हैं। The total path length covered when we travel is called distance. जैसे कि इसकी अगर बात करें तो मैं 5 और 2 गया, तो जो मेरा डिस्टेंस हुआ वो 5 और 2 7 मीटर हुआ, है ना। अब यहाँ पे भी तो मैं 5 और 2 ही गया, तो पाथ लेंथ कवर्ड समझो एक प्रकार से जब जब मैं चल रहा हूं तो पीछे पीछे एक धागा छोड़ता हुआ जा रहा हूं, ठीक है। जब भी मैं चल रहा हूं तो धागा छोड़ रहा हूं, तो इसी और उसी धागे की लंबाई हमारा पाथ लेंथ है। तो अगर मैं ऐसे चलूंगा तो 7 मीटर का धागा छूटेगा। अब 5 मीटर ऐसे गया, 2 मीटर ऐसे गया, तो भी तो 60 मीटर का ही धागा छूटेगा। 5 मीटर ऐसे गया, 2 ऊपर चला गया इस बार, तो क्या कोई फर्क पड़ रहा है? इस बार भी धागा जो है वो 7 मीटर ही छूटेगा, और इस वाले केस में भी धागा जो है वो 7 मीटर ही छूटेगा, और इस वाले केस में भी धागा जो है वो 7 मीटर ही छूटेगा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, जो डिस्टेंस है वो हर केस में सेम है। इसका क्या मतलब हुआ? जब टोटल पाथ लेंथ का मतलब है मैं लंबाई कितनी कवर कर रहा हूँ, irrespective to the fact that कि मैं जा कहाँ रहा हूँ। इससे एक बात समझ में आती है कि डिस्टेंस जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है, उसका कोई लेना देना नहीं है डायरेक्शन से, उसका कोई लेना देना नहीं है पाथ से, पाथ से तो है सॉरी मतलब डायरेक्शन से, कि वो ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, वापस आ रहा है, दाएं जा रहा है, बाएं जा रहा है। अब आप बताओ, मैं आपको ये 5 केस ना दूं, मैं आपको सिर्फ इतना बोलूं कि पहले मैं गया 5 मीटर और फिर मैं गया 2 मीटर, मैंने आपको कहीं नहीं बताया कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, कहाँ से आ रहा हूँ। क्या आपको डायरेक्शन की जरूरत है? तो आंसर है नहीं। इसीलिए जो डिस्टेंस है वो एक कौन सी क्वांटिटी भी हो जाता है, स्केलर क्वांटिटी। तो आओ देखें, सबसे पहले बात दो, the length of path cover when we travel is called distance. ये एक स्केलर क्वांटिटी है एंड ऑब्वियस सी बात है इसकी जो SI unit है वो मीटर है और इसको हम छोटे m से रिप्रेजेंट करते हैं। बट मेरा एक सवाल है, क्या डिस्टेंस कभी जीरो हो सकता है? अब आप कहोगे सर अगर एक ऑब्जेक्ट रेस्ट पे, अगर एक ऑब्जेक्ट रुका हुआ है तो उसका डिस्टेंस जीरो हो जाएगा, तो आंसर है बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। पहली बात तो आप समझे नहीं, उसका डिस्टेंस जीरो नहीं है, वो ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है। सबसे बड़ी कंफ्यूजन को दूर करेंगे। The length of path cover when we travel, आप ये वर्ड भूल रहे हैं। अगर एक ऑब्जेक्ट ट्रेवल ही नहीं कर रहा है तो हमारे लिए डिस्टेंस की परिभाषा ही गलत, फिर डिस्टेंस की बात ही नहीं करेंगे। मैं अगर आपसे पूछूं कि इसका डिस्टेंस कितना है एक सेकंड में, तो आप ये नहीं बोलोगे जीरो, आप ये बोलोगे object is at rest, because distance तब बोलना है जब वो चला हो, और अगर वो चला है तो वो जीरो कभी भी नहीं हो सकता है। समझ नहीं आया? आओ मैं आपको दोबारा बताता हूँ। ये गाड़ी है, ये गाड़ी मैं 5 सेकंड तक वेट करूंगा। आओ मैं देखता हूँ, 1 2 3, 4, 5, कहीं नहीं गई। तो अगर मैं आपसे पूछूं इसका डिस्टेंस कितना होगा, तो आप ये नहीं बोलोगे जीरो होगा, आप ये बोलोगे ऑब्जेक्ट is at rest, है ना। तो अगर, क्योंकि परिभाषा में लिखा है डिस्टेंस तब कैलकुलेट करना शुरू करना जब ऑब्जेक्ट चलेगा। अब अगर ये चलेगा तो चाहे आगे जाए, पीछे जाए, दाएं जाए, बाएं जाए, कहीं भी जाए, डिस्टेंस जीरो तो कभी भी नहीं हो सकता ना, आपको समझना होगा। तो distance can never be zero, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। लेकिन डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, लाल रंग से ध्यान रखना है। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है shortest distance between our initial and final position. हमारी इनिशियल यानी शुरुआत की, हमारी फाइनल यानी एंड की जो पोजीशन है, इसको हम लोग कह देते हैं, इसके बीच का जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है एक्चुअली उसको हम लोग बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। यानी दोबारा से, the shortest distance between initial and final position, हमारी शुरुआत की और हमारी अंत की यानी एंड की जो पोजीशन है उनके बीच में जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है उसको हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। जैसे कि ये हमारा ए जो है इनिशियल पॉइंट है, ये हमारा सी जो है वो फाइनल पॉइंट है, तो इनके बीच का ये जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है इसी को हम डिस्प्लेसमेंट कहेंगे। इस वाले केस में ये हमारा इनिशियल पॉइंट है, ये हमारा फाइनल पॉइंट है, तो ये जो होगा वो हमारे लिए डिस्प्लेसमेंट होगा। ये हमारा इनिशियल पॉइंट है, ये हमारा फाइनल पॉइंट है, ये जो होगा हमारे लिए वो डिस्प्लेसमेंट होगा। सेम ये हमारा इनिशियल पॉइंट है, ये हमारा फाइनल पॉइंट है, ये जो होगा हमारे लिए डिस्प्लेसमेंट होगा। ये इनिशियल पॉइंट है, ये फाइनल पॉइंट है, ये जो होगा हमारे लिए डिस्प्लेसमेंट होगा। अब मैं आपसे एक बड़ा ही प्यारा सवाल पूछने जा रहा हूं, मुझे कमेंट सेक्शन पे इसका सबसे आंसर चाहिए प्लीज़। और वो ये है कि इन पांचों केस में डिस्टेंस तो 7 7 7 7 7 था, बट क्या डिस्प्लेसमेंट बराबर है? इस वाले केस में आप सबको समझ में आएगा कि जो डिस्टेंस है वो तो 7 है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट भी 7 ही है। बट क्या इन सब केसेस में डिस्प्लेसमेंट 7 है या नहीं है? कितना है मैं आपसे ये नहीं पूछ रहा, मैं कमेंट सेक्शन में बस ये पूछ रहा हूँ 7 है या नहीं है, अलग अलग है या नहीं है। तो आंसर है हर केस में डिस्प्लेसमेंट जो है वो अलग अलग है। हर केस में डिस्प्लेसमेंट जो है वो अलग अलग है। यस और नो? Answer is yes. अब ऐसा क्यों? क्योंकि ये इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, और इनिशियल और फाइनल पोजीशन ही अगर बदल जाएगी तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस भी बदल जाएगा। And that is why distance और डिस्प्लेसमेंट में सबसे बड़ा फर्क यही आ जाता है कि डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है, वो डायरेक्शन पे डिपेंड करती है, बिना डायरेक्शन के डिस्प्लेसमेंट की पढ़ाई नहीं हो सकती। अब मैं आपको बोलूं कि एक ऑब्जेक्ट 5 मीटर गया और फिर वो 2 मीटर गया, आप बताओ डिस्प्लेसमेंट कितना है। आप नहीं बता पाओगे जब तक आपको ये नहीं पता कि वो सीधा ही गया या मुड़ गया, क्योंकि अगर वो मुड़ गया तो डिस्प्लेसमेंट चेंज हो जाएगा। और इसी कारणवश यहाँ पे बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है, पहली बात तो shortest distance between initial and final point को हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं, और ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये एक ऐसी क्वांटिटी है जो डायरेक्शन पे डिपेंड करती है। इसकी SI unit जो है वो भी मीटर है, ऑब्वियसली बात है। लेकिन एक बड़ी हैरान कर देने वाली बात यहाँ पे, वैसे हैरान कर देने वाली तो नहीं है, बट एक बात यहाँ पे आती है कि डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी के साथ साथ जीरो होने वाली क्वांटिटी भी है, मतलब it can be zero. अब ऐसा कैसे हो सकता है? तो क्योंकि ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है इनिशियल और फाइनल पॉइंट का, यहाँ पे केस लेते हैं। मान लो एक ऑब्जेक्ट ए पॉइंट से शुरू होता है, वो 5 मीटर आगे जाता है, फिर वो 5 मीटर नीचे आता है, फिर वो 5 मीटर इधर जाता है, फिर वो 5 मीटर वापस आता है, यानी कि एक प्रकार से वो एक स्क्वायर बना लेता है, वो एक स्क्वायर बना लेता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो डिस्टेंस कवर होगा वो तो आप सब जानते हो कि 20 मीटर हो जाएगा, 5 5 5 5 करके 20 मीटर हो जाएगा। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि इस केस में डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, तो आंसर है वो ए से शुरू करता है और अगर आप नोटिस करो तो वो ए पे ही ख़त्म हो जाता है। उसकी शुरुआत ए से हो रही है और वो ख़त्म भी ए पे हो रहा है, यानी उसकी इनिशियल और उसकी जो फाइनल पोजीशन है वो सेम है, उसकी इनिशियल और उसकी फाइनल पोजीशन जो है वो सेम है। तो इस केस में उसका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाएगा, because उसकी इनिशियल पोजीशन भी यही है, उसकी फाइनल पोजीशन भी यही है, उसके बीच में गैप कितना है, तो आंसर है कोई गैप नहीं है। There is no distance between the initial and final position, so displacement is zero. यानी अगर कोई चीज़ घूम के वापस अपनी जगह पे आ जाए तो डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाता है। अब अगेन यहाँ पे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के ऊपर काफ़ी न्यूमेरिकल्स बनते हैं। ये One Shot है, यहाँ पे हम लोग न्यूमेरिकल्स नहीं करने वाले हैं, सिर्फ कंसेप्ट्स पे अपना फोकस बनाएंगे। और जैसे ही motion in a straight line का पूरा One Shot आप देख लोगे, आपको कमेंट सेक्शन पर सिर्फ ये लिखना होगा कि One Shot कंप्लीटेड। उस जैसे मुझे ज़्यादातर बच्चों का One Shot कंप्लीटेड कमेंट यहाँ मिलेगा, मैं यहाँ पे एक और सेशन डालूंगा, इधर रिकॉर्डेड और लाइव, वो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी अगर आपने घंटे वंडी दबा रखी होगी तो, जिसमें हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। ध्यान रखना, देखो ये One Shot सीरीज कंप्लीट कब होगी, जब आप उसके क्वेश्चन भी साथ में करोगे। अगर आप क्वेश्चन ही नहीं करोगे तो One Shot का फायदा नहीं है, समझ रहे हो आप? मतलब पॉइंट समझ में आ गया ना, क्योंकि बनाने तो physics में मेनली न्यूमेरिकल्स ही हमें। तो One Shot के को पूरा कंप्लीट करने के बाद, सारे फॉर्मूले सीखने के बाद, कंसेप्ट इकट्ठे करने के बाद आपको वो लेक्चर भी अटेंड करना होगा। मैं सेम डे पे नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ मतलब उसके बाद आपका ये भी फर्ज बनता है, ठीक है जी। चलिए अब हम डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट समझ चुके हैं, तो यहाँ पे हमारे पास स्पीड एंड वेलोसिटी भी आता है। अब स्पीड और वेलोसिटी का जो कंसेप्ट है वो बिल्कुल सेम है, बस ये दोनों डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट जैसे ही डिफरेंट है, मतलब उस हिसाब से। मुझे लगता है कि आप सभी बच्चे एटलीस्ट स्पीड क्या है ये तो जानते ही हैं, है ना। बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि स्पीड होता है distance travelled per unit time, यानी कि हम कितना डिस्टेंस चले इन अ गिवन टाइम, हम कितना डिस्टेंस चले इन अ गिवन टाइम, इसको हम लोग बोल देते हैं speed. Distance travelled per unit time, हम कितना डिस्टेंस चले अपॉन में टाइम, इसे हम लोग कह देते हैं स्पीड, है ना, सबको पता है। लेकिन वहीं पे वेलोसिटी जो होता है, वेलोसिटी जो होता है ये होता है कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ ऑब्जेक्ट का डिवाइडेड बाय टाइम, कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ ऑब्जेक्ट का डिवाइडेड बाय टाइम, है ना। एक बच्चा मुझसे पूछता कि सर डिस्टेंस कहाँ पे इस्तेमाल होता है, हम समझ गए। हमारा जो ओडोमीटर है, आप सबको पता होगा ओडोमीटर हमारी गाड़ियों में जो लगा होता है वो क्या नापता है, डिस्टेंस नापता है। Odometer measures distance. हमारी गाड़ियों में जो ओडोमीटर लगा होता है वो डिस्टेंस नापता है, ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। हमारी गाड़ियों में लगा हुआ ओडोमीटर जो है वो डिस्टेंस को मेजर करता है। हम सबको पता है अगर हमारी गाड़ी हमारी पार्किंग से निकली और वापस से हमारी पार्किंग में आ गई तो वो ज़ीरो थोड़ी ना दिखाएगा, क्योंकि अगर वो डिस्प्लेसमेंट नाप रहा होता तो वो ज़ीरो दिखा देता, आप समझ रहे हो ना, because मैं निकलता और वापस वहीं पे आ जाता तो मेरा जो डिस्प्लेसमेंट होता वो ज़ीरो हो जाता। लेकिन ऐसा नहीं है, वो डिस्टेंस नापता है। तो बच्चा एक सवाल पूछता है, हक सर, एक सवाल क्या आता है उसके दिमाग में कि फिर डिस्प्लेसमेंट कहाँ पे यूज़ होता है। ज़रा कमेंट सेक्शन में बताओ कि डिस्प्लेसमेंट कहाँ पे हम लोग यूज़ करते होंगे, सोचो। बहुत अच्छा एग्जाम्पल दूंगा मैं इसका फिर आपको। आपके हिसाब से डिस्प्लेसमेंट कहाँ पे हम लोग यूज़ करते होंगे? तो अगर आपको नहीं याद आ रहा तो मैं बताता हूँ। जब भी कोई पानी में जाता है तो वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस से जाता है। घरों में देखो, रोड पे चलने के लिए बीच में बिल्डिंग्स आती हैं, इधर उधर घूम के जाना है। पानी में जा रहे हैं, हवा में जा रहे हैं, वाटरवेज एयरवेज में जनरली रास्ते में कुछ नहीं आता, आता है तो घूम के जाना पड़ेगा, वो अलग बात है, बट जनरली वो शॉर्टेस्ट पाथ से जाते हैं, जिसके लिए डिस्प्लेसमेंट काम में आता है। या फिर अगर आपने देखा हो कि जब मैच में कोई छक्का मारता है, सिक्स मारता है, तो आपने देखा होगा कि उस केस में भी डिस्प्लेसमेंट नापा जाता है कि उस पर्टिकुलर बंदे ने, एथलीट ने, एथलीट तो नहीं कहूँगा, क्रिकेटर ने, बैट्समैन ने कितनी दूर छक्का मारा, वो डिस्प्लेसमेंट नापते हैं कि वो कभी कभार ऊंचा बहुत होता है लेकिन दूर नहीं होता है, तो वो डिस्प्लेसमेंट नापते हैं, ना कि डिस्टेंस। तो ऐसे ही अलग अलग जगहों पे मेजर किया जाता है। बिल्कुल ऐसे ही स्पीड और वेलोसिटी के भी साथ है। स्पीड है डिस्टेंस अपॉन टाइम, वहीं पे वेलोसिटी है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। और आप सब जानते हो, बोलने की जरूरत नहीं है कि स्पीड जो है वो ज़्यादा काम में आने वाली चीज़ है एज़ कम्पेयर टू वेलोसिटी, उसको हम ज़्यादा काम में लेते हैं, ठीक है। तो distance travelled per unit time, कितना डिस्टेंस हमने चला पर यूनिट टाइम, इसको हम लोग स्पीड कहते हैं। ये एक स्केलर क्वांटिटी है और ये साथ ही साथ इसकी जो SI unit है वो मीटर पर सेकेंड है। यानी इसको ऑब्वियस बात है, देखो कैसे डिस्टेंस की यूनिट क्या होगी मीटर, और टाइम की क्या होगी सेकंड, तो मीटर पर सेकंड, जिसको हम लोग पूरे चैप्टर में मीटर पर सेकंड ऐसे लिखने वाले हैं। वेलोसिटी जो होता है ये डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम है। अब डिस्प्लेसमेंट पर यूनिट टाइम, इसको हम वेलोसिटी कहते हैं और ये वेक्टर है। कैसे भाई? यार देखो डिस्टेंस और टाइम दोनों ही स्केलर हैं, दोनों ही डायरेक्शन चेंज होने पे चेंज नहीं होंगे तो स्पीड भी नहीं होगी। लेकिन वहीं पे वेलोसिटी डायरेक्शन चेंज होने पे चेंज होगी। क्यों? डायरेक्शन चेंज होने पे डिस्प्लेसमेंट चेंज होगा, जिसके बारे में बात कर चुके हैं, और अगर डिस्प्लेसमेंट चेंज हुआ तो वेलोसिटी चेंज होगी, जिसका मायने है कि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है। लेकिन दोनों की SI unit same है, ऑब्वियस बात है, दोनों की SI unit जो है वो सेम है, होने भी चाहिए, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों मीटर है और टाइम सेकंड है, तो metre per second, metre per second. Okay बच्चों, ठीक है। इसके बाद वेलोसिटी जो आता है हमारे पास वो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम हो जाता है, ठीक है। यार एक बात बताओ, मैंने आपको लगता है मैंने वेट रिड्यूस किया है? आपको पता है ना मेरा 4 मंथ चैलेंज चल रहा है, मैंने इंस्टाग्राम पे पोस्ट तो किया था, मुझे आज लग रहा है थोड़ा पतला हो गया हूँ मैं, ऑल्दो मैंने 3 साढ़े 3 किलो तो कम किया है, बट अभी तक मुझे थोड़ा सा विजिबल नहीं हो रहा था, बट आज थोड़ा लग रहा है, मतलब <laughs> मुझे गलत भी लग सकता है, बट मैं तो खामा का खुश हो रहा हूँ। बट मेरा वजन बहुत बढ़ गया था, रीमा मैम ने मुझे बोला कि वजन कम करो, बच्चों ने भी मुझे कमेंट सेक्शन में बहुत ट्रॉल मारा कि सर मोटे हो गए हैं, सर के पास पैसा आ गया। पहली बात तो पैसा नहीं आया, बट क्या पैसा आने के बाद हर कोई मोटा होता है? नहीं, ऐसा नहीं है। वो तो मेरा लाइफस्टाइल बिगड़ गया था, मैं बिल्कुल भी वर्कआउट नहीं करता था, सिर्फ काम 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 पे ध्यान देता था। तो मेरे को लगा नहीं यार थोड़ा वर्कआउट करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने 4 मंथ चैलेंज लिया था, मैंने इंस्टाग्राम पे रील डाली थी कि अभी डे 1 है और 3-4 महीने बाद मैं एक और रील डालूंगा। तो अभी मुझे एक महीना भी नहीं हुआ है, बट मैंने 3 kgs loose किया है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि 4 महीने के अंदर मैं कम से कम 12 kgs loose कर दूंगा, इस स्पीड से चलता रहा तो। And 12 kg is a very good number. 83 से मैंने लगभग शुरू किया था, 79 पॉइंट कुछ लगभग हमारा वजन अभी चल रहा है। मैं ये बात आपसे पता नहीं क्यों कर रहा हूँ, बस शेयर करने का मन कर रहा, थोड़ा पतला लग रहा था आज मैं, इसलिए। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारे पास आता है स्पीड और साथ ही साथ आता है हमारे पास वेलोसिटी। अब अगेन इसके ऊपर भी न्यूमेरिकल्स हैं जो कि हम लोग न्यूमेरिकल वाले सेशन के अंदर जो है वो करने वाले हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं बच्चों, यहाँ पे अलग अलग प्रकार की स्पीड आती है। एक आता है हमारे पास यूनिफॉर्म स्पीड। मुझे लगता है ये वर्ड सुनते ही आपको पता है कि यूनिफॉर्म स्पीड का मतलब 9th class 7th class के बच्चों को रटा मरवाया गया था, if object travels equal distance in equal interval of time then speed is uniform. अगर एक ऑब्जेक्ट इक्वल डिस्टेंस चलता है हमेशा इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, तो हम कहते हैं कि जो उसकी स्पीड है वो यूनिफॉर्म है। If an object travels equal distance in equal interval of time, मतलब क्या है इसका? अगर मान लेते हैं आपके पास एक गाड़ी पे आप जा रहे हो, गाड़ी के लिए, अच्छा ये तो मैं बताने ही भूल गया कि स्पीड को हम लोग रिप्रेजेंट किससे करते हैं भाई, कमाल की बात है, v से ही करते हैं, और वेलोसिटी को भी v से ही करते हैं। बस फ़र्क ये होता है कि वेक्टर्स के ऊपर हम ऐसे एक एरो लगा देते हैं ना, वेक्टर्स के ऊपर हम ऐसे एरो लगा देते हैं, बट दोनों को हम v से ही रिप्रेजेंट करते हैं, ध्यान रखिएगा। और हो सकता है कभी कभार वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करते हुए हम वेक्टर ना भी लगाएं, ये बात भी ध्यान रखिएगा। तो आपको बस दोनों ही v हैं, बस आपको पढ़ के पता चलना चाहिए कि वो स्पीड है या वेलोसिटी है। बिल्कुल उसी प्रकार डिस्टेंस को हम x या फिर s से रिप्रेजेंट करेंगे। जी हाँ, s से स्पीड नहीं होता, s से डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट होता है। और यहाँ पे भी x या s ही है, बस फ़र्क ये है कि यहाँ पे हम अक्सर ये वेक्टर का साइन जो है वो इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है, ओके। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था, अगर एक ऑब्जेक्ट का हम डिस्टेंस निकालते हैं टाइम में, मान लो वो अभी 0 पे 0 था, मान लो अभी 10 सेकेंड बाद उसने ट्रेवल किया मान लो 50 मीटर, फिर वो अगले 10 सेकेंड पे चलता है 100 मीटर, फिर वो अगले 10 सेकेंड पे चलता है 150 मीटर। आप मुझे बताओ क्या वो हमेशा इक्वल डिस्टेंस चल रहा है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में? इसका मतलब उसकी स्पीड जो है वो कांस्टेंट है। जब एक ऑब्जेक्ट चलता है equal distance equal interval of time में, तो उसे हम यूनिफॉर्म स्पीड, और I hope आपको पता हो यूनिफॉर्म स्पीड को कांस्टेंट स्पीड भी कहा जाता है। यूनिफॉर्म स्पीड को कांस्टेंट स्पीड भी कहा जाता है, क्योंकि जो ऑब्जेक्ट होता है उसकी जो स्पीड होती है वो हमेशा सेम रहती है। ऑब्जेक्ट ट्रेवल करता है इक्वल डिस्टेंस हमेशा in equal interval of time में, है ना। जैसे कि अगर मैं बोलूँ घड़ी की सुइयाँ, घड़ी की सुइयाँ जब घूमती हैं तो वो हमेशा इक्वल डिस्टेंस कवर करती हैं इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। हमेशा सेकेंड वाली सुई 60 सेकेंड में ही एक चक्कर लगाती है, मिनट वाली सुई 60 मिनट में ही लगाती है, और आवर वाली सुई गलत, 12 घंटे में एक चक्कर लगाती है। ऐसे ही प्लैनेट जो हैं वो सन के आसपास हमेशा इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में ही चक्कर लगाते हैं। तो ये सारे यूनिफॉर्म स्पीड के एग्जाम्पल्स हुए। बट नॉन यूनिफॉर्म स्पीड अक्सर हमें देखने को हमारे घरों में, घरों के आसपास मिलता है। इसमें ऑब्जेक्ट हमेशा अनइक्वल डिस्टेंस चलता है in equal interval of time. अगर आप हर 10-10 सेकंड के गैप में देखोगे तो वो कभी 5 मीटर चल रहा होगा तो कभी 500, कभी 100 चल रहा होगा तो कभी 250। आप रोड पे जो चलने वाली गाड़ियाँ हैं वो अक्सर नॉन यूनिफॉर्म स्पीड, जिसको हम लोग वेरिएबल स्पीड भी कह देते हैं, अक्सर रोड पे चलने वाली गाड़ियाँ जो होती हैं वो नॉन यूनिफॉर्म स्पीड यानी कि वेरिएबल स्पीड पे चल रही होती हैं। उनकी स्पीड बार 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 चेंज हो रही होती है।
ट्रैफिक लाइट आई तो रुकी गए, ट्रैफिक आया थोड़ा सा तो कम हो गया, टर्न ले रहे हैं तो धीरे हो गए, हाईवे आया तो स्पीड बढ़ा ली, तो ऐसे करके वो बार बार चेंज करें। तो ये जो एग्जाम्पल्स अक्सर हमारे रोड पे चलने वाली चीज़ें, चाहे वो कोई इंसान पैदल चल रहा हो चाहे नहीं, वो नॉन यूनिफॉर्म स्पीड पे ही होते हैं। अब मैंने आपको बोला था कि मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, वो ज्ञान के खेल से, ठीक, ज्ञान के खेल से। अब वो सवाल क्या है, देखो ध्यान से सुनना। पहले मैं आपको समझाता हूँ एवरेज स्पीड और फिर मैं आपको समझाता हूँ इंस्टेंटेनियस स्पीड, ठीक है। पहले एवरेज स्पीड, उसके ऊपर एक क्वेश्चन, फिर इंस्टेंटेनियस स्पीड, और फिर समझते हैं कि वो ज्ञान वाली जो मैंने स्पीड निकाली थी, वो जो स्पीड आई हमारे पास वो एवरेज है या वो इंस्टेंटेनियस है, ठीक है। एवरेज स्पीड क्या होता है? Average speed is for a journey, जहाँ पे हम एक सर्टेन डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस को टोटल टाइम से डिवाइड कर देते हैं। तो total distance travelled by a body per unit total time, total distance divided by total time, इसको हम लोग एवरेज स्पीड कहते हैं। मान लो मैं यहाँ से चंडीगढ़ गया, दिल्ली से चंडीगढ़ गया, या बिहार से मैं गया झारखंड, या झारखंड से मैं गया कश्मीर, तो इस केस में जो total distance upon total time होगा वो मेरा एवरेज स्पीड होगा। मान लो मैं आपको ऐसे पूछता हूँ यार कि आपको 200 किलोमीटर की एक जर्नी चलनी है, ठीक है, और वो 200 किलोमीटर की जर्नी आप मान लो 50 किलोमीटर पर आवर से चलोगे, मान लेते हैं, ठीक है ना। तो क्या ये कहना सही होगा कि आपको 4 घंटे लगेंगे? क्योंकि 50 किलोमीटर पर आवर मतलब हर एक घंटे में आप 50 किलोमीटर चलोगे, तो 200 किलोमीटर चलने में आपको 4 घंटे लग जाएंगे। फैक्ट है, समझ में आता है। अब मेरा सवाल सिर्फ इतना है आपसे कि जब आप ट्रेवल कर रहे होगे तो क्या आप हमेशा 50 किलोमीटर पर आवर से चलोगे रोड पे? आप मेट्रो तो हो नहीं, आप कोई ऐसी चीज़ तो हो नहीं कि रास्ते में ट्रैफिक नहीं आएगा, हाईवे नहीं आएगा, कुछ भी नहीं आएगा, बहुत कुछ आएगा। कभी आपको अपनी स्पीड बहुत बढ़ानी होगी, कभी आपको अपनी स्पीड बहुत कम करनी होगी, और कई बार रुकना भी होगा, और कई बार आप के लिए भी रुकोगे। अब मतलब मैं यहाँ पे खाना कह रहा था, आपने कुछ भी सुना, खाना के लिए रुकोगे या कुछ भी नेचर्स कॉल के लिए रुकोगे, किसी भी चीज़ के रुकोगे, लेकिन रुकोगे तो सही। तो वो एक एवरेज स्पीड होती है आपकी। कि मैं 50 बोल रहा हूँ तो मतलब ये नहीं है कि आप 50 से ही चल रहे हो, है ना। अब इसका उल्टा भी समझ सकते हैं, देखो कि आपने 200 किलोमीटर ट्रेवल किया 4 घंटे में, है ना, 200 किलोमीटर ट्रेवल किया 4 घंटे में, और अगर कोई कह दे कि आपकी स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर रही तो वो गलत नहीं कह रहा है। बट ये बात आप भी जानते हो कि आपकी स्पीड हमेशा 50 किलोमीटर पर आवर नहीं रही, कभी आपकी स्पीड बढ़ी, कभी आपकी स्पीड कम भी हुई, है ना। लेकिन जो एवरेज स्पीड आपकी रही वो बिल्कुल बेशक 50 ही रही, ठीक है ना। एवरेज जो स्पीड रही आपकी वो 50 ही रही, ये बात आपको ध्यान रखनी होगी। तो एवरेज स्पीड क्या है, I hope आप ये समझे हो। एवरेज स्पीड का मतलब है टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल टाइम।
टोटल कितना डिस्टेंस आपने चला डिवाइड बाय टोटल टाइम, ठीक है। अब इसके ऊपर जो बहुत बेसिक बहुत इजी न्यूमेरिकल्स आते हैं एग्जाम में वो ये होते हैं कि आपको दो चार जर्नी दे रखी होती है कि पहले ऑब्जेक्ट इतना डिस्टेंस चला इतने टाइम में, इतना डिस्टेंस चला इतने टाइम में और इतना डिस्टेंस चला इतने टाइम में। कुछ नहीं करना होता, कराऊंगा मैं ऐसे क्वेश्चन भी आपको उस सेशन में, बट कुछ नहीं करना, total distance upon total time कर देना है। टोटल डिस्टेंस को टोटल टाइम से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, हर एक जर्नी का डिस्टेंस अपॉन में हर एक जर्नी का टाइम। लेकिन ऐसे वाले क्वेश्चन में बच्चा फंस जाता है। अब जो जो बच्चे मुझसे पेड बैच में नीट पढ़ते हैं, मैं पेड बैच में नीट पढ़ाता हूँ, यूट्यूब पे भी नहीं पढ़ाता लेकिन पेड बैच में मैं नीट पढ़ाता हूँ, वो बच्चे ये जानते होंगे। और अगर उनमें से कोई बच्चा है जो ये वीडियो देख रहा है तो वो कमेंट सेक्शन में बताएगा कि इस क्वेश्चन को करने का हमने उसको एक शॉर्टकट मेथड भी दे रखा है। बट क्योंकि अभी हम सीबीएसई के या not CBSE, हम बोर्ड के रिस्पेक्ट से या सब्जेक्टिव पेपर के रिस्पेक्ट से बात कर रहे हैं, तो इसको हम पूरा कैसे सॉल्व करेंगे आओ ज़रा समझें। क्वेश्चन क्या है, एक गाड़ी जो है वो चलती है एक सर्टेन डिस्टेंस जिसकी स्पीड है 20, पहला डिस्टेंस चलती है 30 मीटर पर सेकंड से और अगला चलती है 40 से। मतलब let us suppose वो ए से बी जाती है, ए से बी जाती है। अब ए से बी पहले वाले केस में वो चलती है 30 मीटर पर सेकंड से और फर्दर सेम डिस्टेंस, अगर मान लो यहाँ से वो एक्स चली तो फर्दर सेम एक्स डिस्टेंस ही चलती है वो, बट इस बार वो 40 मीटर पर सेकंड से चलती है। अब सोचो अगर आपको टोटल डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस दे रखा होता, ये वाला डिस्टेंस दे रखा होता, दोनों जर्नी का अगर आपको टाइम दे रखा होता तो क्वेश्चन कितना ईजी होता, टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल टाइम हो जाता, कुछ भी मुश्किल नहीं था, समझते हो। बट अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग होगा because आपको हर एक जर्नी का डिस्टेंस जो है वो नहीं दे रखा और ना ही टाइम दे रखा है, तो और हमने डिस्टेंस वो भी लेट किया है, बट अभी भी हमारा फॉर्मूला सेम ही रहेगा और फॉर्मूला वही है, total distance upon total time. अभी भी हमारे फॉर्मूले में कोई चेंज नहीं आना चाहिए, फॉर्मूला सेम रहेगा, total distance upon total time, ठीक है ना। आओ ध्यान रखें, तो फॉर्मूला है हमारे पास टोटल डिस्टेंस। तो पहले हम टोटल डिस्टेंस निकाल लेते हैं। तो पहली वाली जर्नी का डिस्टेंस x है और दूसरी वाले का भी x है, तो टोटल डिस्टेंस तो हमारे पास हो गया 2x। अब टाइम निकालते हैं, पहले पहली वाली जर्नी का टाइम जिसको मैं t1 बोल रहा हूँ, टाइम निकालते हैं। टाइम का फॉर्मूला क्या होगा, तो आंसर है टाइम का फॉर्मूला होगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। स्पीड का होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो टाइम का हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, टाइम का हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। मैंने क्या बोला, मैंने बोला इसको करने का शॉर्टकट मेथड भी है, बट सब्जेक्टिव में तो पूरा सॉल्व करना होगा। और ध्यान रखें आपके पास एक ही फॉर्मूला है, वो है total distance upon total time. तो कुछ भी करके आपको दोनों जर्नी का डिस्टेंस और दोनों जर्नी का टाइम निकालना होगा। अब पहली वाली जर्नी का डिस्टेंस x है और जो स्पीड है हमारे पास वो 30 है, तो ये हमारे पास आ जाएगा x by 30, ठीक है। ऐसे अगर मैं t2 निकालूंगा तो वही फॉर्मूला तो वही रहेगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब जो डिस्टेंस है वो तो x है, लेकिन जो स्पीड हमारे पास है वो है हमारे पास 40, स्पीड जो हमारे पास वो है 40। अब इस हिसाब से अगर बात करी जाए तो टोटल टाइम जो हमें लगा, वो लगा T1 plus T2, T1 plus T2। T1 कितना है x by 30 और T2 कितना है x by 40। तो 30 और 40 का जो LCM है वो हमारे पास 120 आ गया। ये हमारे पास 4x आ गया और ये हमारे पास 3x आ गया। तो कुल मिला के जो टोटल टाइम हमारे पास हो गया वो हो गया 7x upon में 120, वो हो गया हमारे पास 7x upon में 120, ठीक है ना। अब मैं इसको इधर इस वाले एरिया में सॉल्व कर देता हूँ पीले रंग से। अब अगर मुझे निकालना है एवरेज स्पीड, तो मैं आपको ये बोल चुका हूँ जीवन सफल करना है तो कि एवरेज स्पीड का फॉर्मूला टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल टाइम लगाओ, ठीक है। अब टोटल डिस्टेंस आपने कितना चला है तो आंसर है 2x। आप सोच रहे हो कि सब x की फॉर्म में आ रहा है, अरे x से x cut जाएगा, भले ही x ने आपका बहुत काटा हो लेकिन ओ my God बहुत डीप बात, भले ही x ने आपका बहुत काटा हो लेकिन यहाँ पे हम x काटेंगे। हाँ जी, 7x upon में कितना आ गया बच्चों 20। तो यहाँ से x से x क्या हो गया कैंसिल, देखो जैसा कि मैंने आपको बोला था, तो ये हमारे पास आ गया 40/7, है ना भाई, हमारे पास आ गया 40/7 एंड 40/7 is कितना हो गया 7 5 35, है ना। मैंने कुछ गलती किया क्या, कुछ गलती कर दी क्या मैंने? 7/120 है, सॉरी 120 है, सॉरी, हाँ तो 120 है, तो 120 है, तो 120 है, तो कितना हो गया ये 240 अपॉन में 7 आ गया। अब ठीक है, मैं कहूँ ये कैसे आंसर आ गया, 240 अपॉन में 7 आ गया। अब 240 अपॉन में 7 को अगर मैं डिवाइड कर देता हूँ एक बारी टाइम बचाने के लिए, तो 240 अपॉन 7 हमारे पास आ जाता है, 240 डिवाइड बाय 7 आ जाता है, which is 34.28 kind of, है ना। तो आंसर आ जाता है 34.28 मान लो अभी मीटर पर सेकेंड। तो कहने का मतलब ये है, देखो अगेन कैलकुलेशन पे नहीं जाना है, कंसेप्ट को समझना है। हमारे पास एक ही फॉर्मूला है, ध्यान रखना है, और वो फॉर्मूला है total distance upon total time. कुछ नहीं करना है, हर एक जर्नी का डिस्टेंस पता होना चाहिए और हर एक जर्नी का टाइम पता होना चाहिए, ठीक है। बात समझ में आती है? मुझे नहीं लगता इसमें कोई दिक्कत अब आपको होनी चाहिए। इसके ऊपर बहुत सारे, एक तो बस मैंने आपको ये क्वेश्चन इसलिए कराया है ये समझाने के लिए कि आपको ये ट्रस्ट रखना है कि हमारे पास एक ही फॉर्मूला है सब्जेक्टिव पेपर में, उसी से क्वेश्चन करेंगे, दुनिया का हर प्रकार का एवरेज स्पीड या एवरेज वेलोसिटी का सवाल हो जाएगा, ये मैं आपको लिखित में दे सकता हूँ, ठीक है। चलो, लेकिन फिर आता है हमारे पास इंस्टेंटेनियस स्पीड। अब ये इंस्टेंटेनियस स्पीड जो है वो क्या चीज़ है और ये एवरेज स्पीड से कैसे अलग है? पहली बात तो इंस्टेंटेनियस स्पीड का मतलब होता है speed of a body at a particular instant of time. Speed of a body at particular instant of time. देखो किसी भी बॉडी की स्पीड बहुत ही पर्टिकुलर इंस्टेंट पे, मतलब मैंने आपको जैसे कि बोला कि आपने 200 किलोमीटर ट्रेवल किया, पीछे मैंने भी आपको एग्जांपल दिया था कि आपने 200 किलोमीटर ट्रेवल किया 4 घंटे में, तो आपकी जो एवरेज स्पीड आई वो कितनी आई, तो आपने बोला हमारी जो एवरेज स्पीड आई वो आई 50 किलोमीटर पर आवर। बट जब मैंने आपको 8 बजे देखा था तो आपकी स्पीड 70 किलोमीटर पर आवर थी, जब मैंने 9 बजे देखा था तो 50 किलोमीटर पर आवर थी, मैंने 10 बजे देखा तो 120 किलोमीटर पर आवर थी क्योंकि आप हाईवे पे थे, और 11 बजे जब देखा, जब आप अपने डेस्टिनेशन के बहुत करीब पहुंच गए तो यहाँ पे भीड़ भाड़ वाला इलाका शुरू हो गया था, हाईवे खत्म हो गया था, तो मैंने देखा आपकी स्पीड 20 किलोमीटर पर आवर भी थी। तो एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे, एक पर्टिकुलर समय पे जब मैं आपको देख रहा हूँ उस समय पे आपकी स्पीड क्या है, उसको बोलते हैं इंस्टेंटेनियस स्पीड। अब पीछे अगर हम थोड़ा सा चलें, एक बार समझें, अभी हमने यहाँ पे क्या देखा कि स्पीड का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन टाइम है। तो क्या इससे मैं ऐसा ही बोल सकता हूँ कि जो स्पीड है वो मेरे पास डिस्टेंस, मतलब बहुत छोटा सा डिस्टेंस यानी कि dx, और बहुत छोटा सा टाइम के रिस्पेक्ट। देखो होता क्या है, अब आप अगर आपको dx by dt नहीं समझ में आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपने इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन का One Shot नहीं देखा। अगर आपने इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन का One Shot नहीं देखा है तो अभी आपको ये वीडियो यहाँ रोक देनी होगी और आपको पहले इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन का One Shot देखना होगा, खासकर डिफरेंशिएशन देख लो, क्योंकि अब इसका मैं इस्तेमाल करने वाला हूं और आगे जाके अभी आधे घंटे के अंदर अंदर, एक घंटे आधे घंटे के अंदर अंदर हम इंटीग्रेशन का भी इस्तेमाल करने वाले हैं। तो इसलिए अब जो मैं कराने जा रहा हूँ आपको ध्यान रखना है, ये आपको इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन आना चाहिए। तो ये मैंने क्या लिखा है, ये मैंने लिखा है चेंज निकाल, याद है डिफरेंशिएशन का मतलब चेंज निकाल रहे हैं, तो डिस्टेंस और चेंज इन डिस्टेंस बात एक ही होती है ना। कैसे, मैं 100 मीटर चला या मैं 150 से 250 चला, बात एक ही है, दोनों में एक ही बात है। 100 मीटर टोटल चला या 150 से 250 चला, अब बात तो एक ही है ना। ऐसे ही वेलोसिटी को भी मैं बिल्कुल ये लिख सकता हूँ कि वेलोसिटी भी वही होता है भैया, dx by dt। बस यही तो है कि हम कितना डिस्टेंस में चले पर यूनिट टाइम, यानी हम चेंज निकाल रहे हैं डिस्प्लेसमेंट का डिवाइड बाय टाइम और चेंज निकाल रहे हैं डिस्टेंस का डिवाइड बाय टाइम। तो जब चेंजेस बहुत छोटे हों, अगर मैं 100 मीटर 200 मीटर चल रहा हूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ता, बट अगर डिस्टेंस बहुत छोटे हैं 0.001, तो उस केस में हम लोग dx by dt का यूज करेंगे। ध्यान रखिएगा, क्योंकि चेंजेस बहुत छोटे होते हैं तो बहुत छोटे चेंजेस के लिए हम डिफरेंशिएशन यूज करते हैं। तो speed of a body at particular instant of time, इसे हम लोग बोलते हैं इंस्टेंटेनियस स्पीड। अगर मैं आपसे बोलूं कि instantaneous speed का फॉर्मूला क्या होगा? तो फॉर्मूला तो वही है यार, distance per unit time, distance per unit time. But क्योंकि यहाँ पे जो हम काम कर रहे हैं वो बहुत कम समय के लिए कर रहे हैं, एट पर्टिकुलर इंस्टेंट के लिए कर रहे हैं, तो जो टाइम है वो लगभग लगभग जीरो होना चाहिए। मतलब क्योंकि मैं ये अगर मैं बोलूँ कि मैं 5 सेकेंड या 5 मिनट या 5 घंटे के टाइम पे डिस्टेंस जो ले रहा हूँ वो, तो फिर वो स्पीड नहीं निकलेगी, वो एवरेज स्पीड निकलेगी, ध्यान रखिएगा। फिर वो स्पीड नहीं निकलेगी, वो एवरेज स्पीड निकलेगी। तो अगर dt ले रहा हूँ नीचे और ऊपर dx ले रहा हूँ, तो ये पता होना चाहिए कि जो dt है वो बहुत छोटा होना चाहिए, तब जाके मुझे एवरेज स्पीड या वेलोसिटी मिलेगी। यानी कि जो मेरा गाड़ियों में स्पीडोमीटर होता है, बड़ा ही अच्छी बात बताने जा रहा हूँ, हमारी गाड़ियों में जो स्पीडोमीटर होता है, स्पीडोमीटर वो इंस्टेंटेनियस स्पीड निकालता है, समझ गए होगे। जो स्पीडोमीटर होता है वो इंस्टेंटेनियस स्पीड निकालता है, क्योंकि वो एक पर्टिकुलर समय की स्पीड आपको दे रहा होता है, ना कि एक पर्टिकुलर एवरेज, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम अभी कितनी स्पीड है, एक घंटे तक कितनी स्पीड आपकी रही वो नहीं, अभी तक आपकी कितनी स्पीड है। Total distance upon total time नहीं करता वो, वो कहता है अभी पर्टिकुलरली आप कितनी स्पीड पे हो, उसको हम बोलते हैं एवरेज स्पीड, ठीक है ना। और वहीं पे लेकिन अगर मैं अब आपसे पूछूं कि जब मैंने वो क्यान के साथ किया, अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, देखो मुझे इसका आंसर चाहिए ही चाहिए, आपकी कितनी थिंकिंग लेवल चल रही है मुझे बताओ। अगर मैंने गाड़ी को देखा, अरे भाई अभी देखो इसकी स्पीड 30 किलोमीटर पर आ रहा है, वो है हमारी कौन सी स्पीड, इंस्टेंटेनियस। लेकिन जल्दी से बताओ क्यान की स्पीड जो मैंने निकाली अभी, वो जो हमने स्कूटर पर निकाली, जल्दी से बताओ वो कौन सी स्पीड है, कमेंट सेक्शन पे मैं वेट कर रहा हूँ, मैं बढ़ूंगा ही नहीं आगे ना। तो I hope आपने लिखा है कि जो स्पीड है वो है एवरेज स्पीड, क्योंकि मैंने उसकी एक पर्टिकुलर समय पे स्पीड नहीं निकाली, मैंने निकाली एक जगह से दूसरी जगह तक, उसे कुछ समय लगा, कुछ डिस्टेंस उसने कवर किया, हमने दोनों को डिवाइड किया, तो वो इंस्टेंटेनियस स्पीड नहीं हुई। वो बार बार पेडल मार रहा है तो कभी उसकी स्पीड कम भी हो रही होगी, कभी उसकी स्पीड ज़्यादा भी हो रही होगी, ऑल्दो हम लंबा डिस्टेंस नहीं चले बट फिर भी उसकी स्पीड बार बार चेंज हुई होगी। बट मैंने तो क्या किया, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस को डिवाइड बाय टाइम कर दिया, तो देखा जाए तो वो एवरेज स्पीड है ना कि स्पीड है, ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है। ऑल्दो इंस्टेंटेनियस स्पीड के ऊपर न्यूमेरिकल्स आएंगे, ऐसे थियोरेटिकली आपसे कोई कुछ नहीं पूछ रहा। अब जल्दी से यहाँ तक की पढ़ाई एक बार ही कर लीजिए, क्योंकि अब हम करने जा रहे हैं इसके बाद सीधा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, डेरिवेशन, और ये इसके ऊपर बहुत प्यारे प्यारे न्यूमेरिकल्स होते हैं dx by dt के ऊपर, वो मैं आपको सेशन में कराऊंगा, बहुत प्यारे प्यारे, सब कुछ यहीं करा दूंगा तो 6 घंटे का ये One Shot हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है physics में न्यूमेरिकल्स पे ही मेन देर लगती है, ठीक है। तो जल्दी से यहाँ तक की पढ़ाई कंप्लीट करो, फिर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की, जल्दी से, ठीक है भाई आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं यार कि हमारे पास ये तो समझ में आया कि वेलोसिटी कितने टाइप की है, स्पीड क्या है, वेलोसिटी क्या है, डिस्टेंस क्या है, डिस्प्लेसमेंट क्या है, एवरेज स्पीड क्या है, इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या है। लेकिन अब हमें जो इस चैप्टर में बात करनी है वो है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। इस चैप्टर से अगर लास्ट 10 ईयर्स में मैं गवर्नमेंट स्कूल के रिश्ते को मैं हमेशा जब भी बात करता हूँ 11th की और 9th की, तो मैं गवर्नमेंट स्कूल के रिस्पेक्ट से बात करता हूँ, क्योंकि वो लोग हमेशा NCERT को फॉलो करते हैं। 10th और 12th में तो आप कुछ भी कर लो, सबका एग्जाम पेपर सेम ही आता है, तो वहाँ पे ये सवाल नहीं उठता है। बट 11th और 9th में जब भी मैं बोलूँगा कि यार लास्ट 10 साल के पेपर, तो मैं हमेशा आपको जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उनके रिस्पेक्ट से बात कर रहा हूँ। तो गवर्नमेंट स्कूल के लास्ट 10 साल के पेपर अगर आप उठाओगे 11th के, तो आपको इस चैप्टर में से 10 साल में से 5 साल से भी ज़्यादा सवाल जो है वो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के ऊपर मिलेंगे। मतलब 50% से भी ज़्यादा चांसेस हैं कि इस चैप्टर से सवाल ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से ही आपको मिले। अब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में हमारे पास दो प्रकार के ग्राफ हैं, डिस्टेंस टाइम ग्राफ। ध्यान रखिएगा, डिस्टेंस टाइम ग्राफ के साथ साथ हम यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ पढ़ेंगे। बट आपको ध्यान होना चाहिए कि डिस्प्लेसमेंट टाइम और डिस्टेंस टाइम ग्राफ में फ़र्क क्या रहता है। जो डिस्टेंस है वो कभी भी कम नहीं हो सकता या नेगेटिव नहीं हो सकता, आप जानते हैं, ज़ीरो भी नहीं हो सकता। डिस्टेंस हमेशा बढ़ता ही है, यानी डिस्टेंस का ग्राफ कभी नीचे नहीं आ सकता अगर वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट से देखें तो। बाकी मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन डिस्प्लेसमेंट का जो ग्राफ है वो नीचे आ सकता है, डिस्प्लेसमेंट कम हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और ज़ीरो भी हो सकता है। तो उस रिस्पेक्ट से आपको देखना है। अब अगर मैं डिस्टेंस टाइम ग्राफ या डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ बना रहा हूँ तो पहले मेरे पास आता है एट रेस्ट, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट पे है। अब अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है और मैं यहाँ पे बनाता हूँ डिस्टेंस टाइम ग्राफ, है ना, तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ में एट रेस्ट का मतलब है कि या तो उसका डिस्टेंस ज़ीरो है, या अगर मान लो 5 मीटर पे वो खड़ा था तो 5 मीटर ही रहेगा, मान लो वो 10 मीटर पे खड़ा था तो 10 मीटर रहेगा। मतलब जो ग्राफ बनेगा वो एक पैरेलल लाइन होगी with respect to time axis, क्योंकि टाइम तो आगे बढ़ेगा लेकिन डिस्टेंस जो है वो कांस्टेंट रहेगा, सेम रहेगा, मतलब चेंज नहीं हो रहा है। लेकिन वहीं पे अगर मुझे बोला जाए कि आप डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ बनाओ, मैंने यहाँ पे वेक्टर बना दिया। अब यहाँ पे अगर मुझे बोला जाए डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ बनाओ तो अगेन डिस्प्लेसमेंट भी चेंज नहीं होगा, ज़ीरो भी हो सकता है। और ध्यान रहे डिस्प्लेसमेंट जो है वो नेगेटिव में भी जा सकता है, नेगेटिव में भी जा सकता है। अब यहाँ पे आप ये नहीं कहोगे कि डिस्प्लेसमेंट जो है वो, डिस्टेंस जो है वो ज़ीरो है, आप बोलोगे कि वो रेस्ट पे है ना, ये ग्राफ रेस्ट का है, तो ध्यान रखेंगे ज़ीरो नहीं है। लेकिन डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो भी हो सकता है, नेगेटिव में भी हो सकता है और पॉजिटिव में भी हो सकता है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है, वो नेगेटिव में भी जा सकती है।
वहीं पे अगर बात करें हम लोग सेकेंड ग्राफ यानी कि यूनिफॉर्म मोशन, तो यूनिफॉर्म मोशन जो है भाई, यूनिफॉर्म मोशन में आप सबको पता है <clears throat> कि जो ऑब्जेक्ट है वो इक्वल डिस्टेंस चलता है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। तो अगर टाइम के साथ साथ डिस्टेंस इक्वल रेट पे बढ़ेगा तो जो ग्राफ है वो एक स्ट्रेट लाइन बनना चाहिए, है ना भाई, विद अ स्लोप। तो यहाँ पे टाइम है और यहाँ पे हमारे पास डिस्टेंस है, तो distance time graph uniform motion के लिए हमेशा कुछ ऐसा बनेगा, यहाँ से भी शुरू हो सकता है, बट कहने का मतलब वो एक हमेशा स्ट्रेट लाइन रहेगा। और वहीं पे अगर मैं ये ग्राफ डिस्प्लेसमेंट टाइम के लिए बनाता हूँ तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, बस फ़र्क ही होता है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट टाइम में कि डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ जो है वो नेगेटिव में भी जा सकता है, लेकिन रहेगा वो यूनिफॉर्म। पॉजिटिव तो जा ही सकता है लेकिन नेगेटिव में भी जा सकता है, डिक्रीज भी हो सकता है और रहेगा लेकिन वो स्ट्रेट लाइन यानी कि यूनिफॉर्म, क्योंकि equal distance equal interval of time equal displacement equal interval of time में तो वो डिस्प्लेसमेंट टाइम हो जाएगा। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें थर्ड और आखिरी ग्राफ की जो कि डिस्प्लेसमेंट टाइम या डिस्टेंस टाइम में बन सकता है, और वह नॉन यूनिफॉर्म मोशन। अब ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन में हम सबको पता है कि जो डिस्टेंस है वो बढ़ भी सकता है इक्वल रेट से और बढ़ भी सकता है अनइक्वल रेट से, लेकिन हमेशा बढ़ेगा, डिस्टेंस हमेशा बढ़ता है। ऐसा पॉसिबल नहीं है कि डिस्टेंस जो है वो कम हो रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है? हमको सबको पता है डिस्टेंस कभी कम नहीं हो सकता है। तो अगर मैं यहाँ पे डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाता हूँ तो ग्राफ हमेशा ऊपर जाएगा, बस वो स्ट्रेट लाइन नहीं होगा। क्या ग्राफ ऐसा बन सकता है? तो आंसर है नहीं बन सकता, क्योंकि ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ है, डिस्टेंस कभी कम नहीं हो सकता, ध्यान रखिएगा। लेकिन हाँ, अगर वहीं पे ये ग्राफ में डिस्प्लेसमेंट टाइम बनाऊं तो भैया स्ट्रेट लाइन के अलावा ग्राफ कैसा भी बन सकता है, ग्राफ कैसा भी बन सकता है, नीचे भी आ सकता है, ऊपर भी जा सकता है। हाँ, पीछे नहीं आएगा because time कभी नेगेटिव, टाइम कभी डिक्रीज नहीं होता, पीछे नहीं आता है, but negative positive increase decrease कुछ भी हो सकता है because displacement increase decrease कुछ भी हो सकता है। लेकिन वहीं पे जो डिस्टेंस है वो हमेशा इंक्रीज होता है, डिक्रीज नहीं होता है। और इसी के ऊपर काफ़ी सारे सवाल जो है वो एग्जाम में बनते हैं, खासकर इनके ऊपर। एनसीईआरटी में भी एक सवाल है, चार ग्राफ दे रखे हैं और बोल रखा है बताओ कौन सा पॉसिबल नहीं है। तो उन चार को छोड़ के अगर मैं किसी एक की बात करूं तो उसमें एक में डिस्टेंस टाइम ग्राफ में ग्राफ जो है वो ऐसे से नीचे आ रहा है, तो ये पॉसिबल नहीं हो सकता क्योंकि डिस्टेंस डिक्रीज नहीं हो सकता है, ठीक है ना। तो ये हमारे पास कौन सा ग्राफ हुआ भाई, डिस्टेंस टाइम या डिस्प्लेसमेंट टाइम। वहीं पे फिर हमारे पास आता है वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अब अगेन वेलोसिटी टाइम और स्पीड टाइम, मैं यहाँ पे सिर्फ वेलोसिटी टाइम बनाऊंगा, आपको खुद समझना है। स्पीड में कुछ फर्क नहीं होगा, बस वो नेगेटिव नहीं हो सकता जैसे कि अभी यहाँ पे हमने बनाया, ठीक है। तो सबसे पहला ग्राफ आता है एट रेस्ट।
अब रेस्ट पे जो डिस्टेंस था वो नॉन जीरो भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है या डिस्प्लेसमेंट, बट एट रेस्ट पे वेलोसिटी तो हमेशा ही जीरो होगी ना, स्पीड और वेलोसिटी हमेशा ही जीरो होंगे। तो टाइम और वेलोसिटी के बीच में जो ग्राफ बनेगा वो हमेशा जीरो यानी कि टाइम एक्सिस पे बनेगा, क्योंकि एट रेस्ट का मतलब है वेलोसिटी या स्पीड जो है वो जीरो है, ठीक है जी। फिर आता है हमारे पास second graph which is uniform motion. अब मैंने यूनिफॉर्म मोशन में आपको पढ़ाया था, लिखवाया भी कि यूनिफॉर्म मोशन को हम कांस्टेंट स्पीड भी बोलते हैं। अब अगर यूनिफॉर्म मोशन का नाम कांस्टेंट स्पीड भी है तो इसका मतलब है इसमें जो स्पीड है, इसमें जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट रहेगी। अब अगर ये वेलोसिटी है तो नेगेटिव में भी हो सकता है, और अगर ये स्पीड है तो सिर्फ पॉजिटिव रहेगी, लेकिन बात एक है, यानी कि जो ग्राफ फॉर्म होगा वो कुछ ऐसा होगा, यानी टाइम तो बढ़ेगा लेकिन जो वेलोसिटी है वो नहीं बढ़ेगी। नेगेटिव में भी हो सकती है अगर वेलोसिटी है तो, स्पीड है तो पॉजिटिव में रहेगी। टाइम तो बढ़ेगा लेकिन वेलोसिटी नहीं बढ़ेगी। अब बच्चा कहता है ये वाला ग्राफ और ये वाला ग्राफ दोनों सेम है। आंसर है शेप भले ही सेम हो लेकिन दोनों अलग अलग बातें कह रहे हैं। ये कह रहा है कि ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, ये कह रहा है कि वो मूव कर रहा है लेकिन वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है, कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, ठीक है ना। वहीं पे अगर बात करें तो ग्राफ बनता है हमारे पास C graph which is non uniform motion. अब क्योंकि आप जानते होंगे कि नॉन यूनिफॉर्म मोशन का मतलब वेरिएबल स्पीड भी होता है, तो स्पीड जो है वो बढ़ भी सकती है, कम भी हो सकती है, है ना, और वेलोसिटी के साथ भी ऐसा है। बस ध्यान रखिएगा स्पीड नेगेटिव में नहीं जा सकती है, स्पीड नेगेटिव में नहीं जा सकती है। स्पीड बढ़ भी सकती है, स्पीड कम भी हो सकती है, लेकिन स्पीड नेगेटिव में नहीं जा सकती, ऑल्दो वेलोसिटी नेगेटिव में जा सकती है, ठीक है ना। तो ये सारे ग्राफ पॉसिबल हो सकते हैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन के। वेलोसिटी कभी बढ़ रही है, वेलोसिटी कभी कम हो रही है, स्पीड कभी बढ़ रही है, स्पीड कभी कम हो रही है। बट अगर ये वेलोसिटी है तो लास्ट वाला ग्राफ ये तीनों ही बन जाएंगे, लेकिन अगर ये स्पीड टाइम है तो ये लास्ट वाला नहीं बनेगा क्योंकि उसमें वो नेगेटिव भी हो रहा है, और वेक्टर क्वांटिटीज नेगेटिव हो सकती हैं, स्केलर क्वांटिटीज नेगेटिव नहीं हो सकती, ठीक है जी। इसके बाद हमारे पास आता है, ये तो हो गया एट रेस्ट यूनिफॉर्म मोशन और नॉन यूनिफॉर्म मोशन। अब इसी में अगर हम बात करें तो हमारे पास ABCD में आता है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। अब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब है कि भाई जो, अच्छा हमने एक्सेलरेशन के बारे में यहाँ पे बात नहीं की, ठीक है ना। तो सबसे पहले आओ बात करते हैं कि एक्सेलरेशन क्या होता है। पीछे शायद वो वाला पार्ट हमारा हमने स्किप किया। तो एक्सेलरेशन के ऊपर अगर हमें ग्राफ बनाना है, यहाँ तक तो हमारा सारा का सारा मोशन जो था वो क्या था बच्चों, यूनिफॉर्म था। लेकिन जब भी एक ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी में चेंज आ रहा होता है तो आपने ये वर्ड सभी ने सुना हुआ है और इस वर्ड को बोलते हैं एक्सेलरेशन। क्या बोलते हैं? एक्सेलरेशन। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऐसा करता हूँ, बात कर थोड़ा सा बात ही करते हैं प्रॉपर तरीके से एक्सेलरेशन के बारे में कि what do you mean by acceleration. देखो भाई, एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन का मतलब अगर मैं सिर्फ हिंदी अनुवाद में बोलूं तो वेलोसिटी का चेंज होना, बट मैथमेटिकली कम से कम समय में अगर वेलोसिटी ज़्यादा से ज़्यादा चेंज हो रही है तो हम कहेंगे उसका एक्सेलरेशन काफ़ी ज़्यादा है, और अगर ज़्यादा से ज़्यादा समय में वेलोसिटी कम से कम चेंज हो रही है तो हम बोलेंगे एक्सेलरेशन कम है। यानी एक्सेलरेशन क्या है? एक्सेलरेशन सिर्फ चेंज इन वेलोसिटी नहीं है, एक्सेलरेशन है कितनी वेलोसिटी चेंज हो रही है इन गिवन टाइम। कम से कम समय में अगर वेलोसिटी ज़्यादा से ज़्यादा चेंज हो रही है तो हम कहेंगे एक्सेलरेशन काफ़ी ज़्यादा है। तो एक्सेलरेशन क्या है? ये है rate of change of velocity. Acceleration क्या है भाई? Rate of change of velocity, यानी कि वेलोसिटी जो है वो किस रेट से चेंज हो रही है, rate of change of velocity, इसे कहा जाता है एक्सेलरेशन। अब इसका मतलब मैथमेटिकली क्या हुआ भाई? मैथमेटिकली एक्सेलरेशन का मतलब हुआ क्या हमारी चेंज इन वेलोसिटी है डिवाइडेड बाय टाइम। अब एक्सेलरेशन का सिंबल जो है वो ए होता है। अब क्या हमारी चेंज इन वेलोसिटी मतलब फाइनल वेलोसिटी माइनस चेंज कैसे निकालते हैं हम सबको पता है, चेंज निकालते हैं फाइनल माइनस इनिशियल। तो फाइनल वेलोसिटी को हम लोग रिप्रेजेंट कर देते हैं v से, इनिशियल वेलोसिटी को हम लोग रिप्रेजेंट कर देते हैं u से, और टाइम को तो हम रिप्रेजेंट करते हैं t से ही। तो हमारे पास यहाँ पे एक्सेलरेशन का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आता है जो कि है a is equal to v minus u upon t, यानी final velocity minus initial velocity upon time. ये जितना ज़्यादा वेलोसिटी में चेंज आ रहा होगा उतना ज़्यादा एक्सेलरेशन होगा, जितना कम से कम समय में आ रहा होगा ना भाई। अब इधर से अगर हम बात करें तो हमारे पास एक्सेलरेशन पहली बात तो एक वेक्टर क्वांटिटी है, और दूसरी बात इसकी जो SI unit है वो क्या है भाई, इसकी SI unit जो है वो है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। कैसे? ऊपर चेंज इन वेलोसिटी है तो मीटर पर सेकेंड ही रहेगी यार, वेलोसिटी में से वेलोसिटी माइनस होगा, principle of homogeneity, units and measurement chapter. Metre per second minus metre per second will give metre per second, और नीचे भी क्या है सेकेंड, ऊपर जाके मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा। अब एक्सेलरेशन के बारे में कुछ बातें आपको और जाननी होगी कि अगर एक्सेलरेशन पॉजिटिव में आता है तो इसका मतलब है कि वेलोसिटी is increasing, velocity जो है वो बढ़ रही है, है ना भाई। अगर एक्सेलरेशन नेगेटिव में आता है तो इसका मतलब है वेलोसिटी is decreasing. अगर एक्सेलरेशन नेगेटिव में आ गया तो इसका मतलब क्या है कि v छोटा है और u बड़ा है, इसका मतलब वेलोसिटी कम हो रही है। और ध्यान रहे जब वेलोसिटी कम होती है इसको दो नाम दिए गए हैं, एक तो नाम है रिटार्डेशन और इसको कई किताबें डी एक्सेलरेशन भी कहती हैं। इसके दो नाम हैं, रिटार्डेशन या फिर इसको कई किताबें डी एक्सेलरेशन भी कह देती हैं। और अगर एक्सेलरेशन ज़ीरो आता है, और अगर एक्सेलरेशन ज़ीरो आता है तो इसका मतलब है कि जो वेलोसिटी है वो हमारी कांस्टेंट हो जाएगी, वो हमारी कांस्टेंट हो जाएगी। तो क्या होता है एक्सेलरेशन? कितनी वेलोसिटी चेंज हो रही है पर यूनिट टाइम। अगर एक गाड़ी का एक्सेलरेशन ज़्यादा है तो वो कम से कम समय में अपनी वेलोसिटी को ज़्यादा से ज़्यादा चेंज करेगी, और अगर किसी गाड़ी का एक्सेलरेशन कम है तो वो कम से कम समय में अपनी वेलोसिटी को ज़्यादा चेंज नहीं कर पाएगी। लाइक अगेन यहाँ पे मैं कोई कंपैरिजन मतलब कर रहा हूँ, लेकिन मैं वैसे नहीं कंपैरिजन कर रहा हूँ, कहीं आप इसे बुरे वे में ले लें। बट एक गाड़ी अगर हम लोग कंसिडर कर लें लाइक नैनो और एक कर लें रेंज रोवर, जो कि दोनों ही टाटा की हैं, मतलब दोनों ही एक ही कंपनी के अंडर आती हैं, तो दोनों में से आप सबको पता है कि जो रेंज रोवर है वो अपनी वेलोसिटी को कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चेंज कर पाएगी, क्योंकि उसके पास एक्सेलरेशन ज़्यादा है। ऑल्दो थोड़ा डेप्थ में जाएं तो इंजन पावरफुल है, वो ज़्यादा टॉर्क पैदा, वो सब बातें अलग हो जाएंगी, बट मोटा मोटा ऊपर से देखें तो कम से कम सेकंड में ज़्यादा से ज़्यादा किलोमीटर पर आवर तक पहुंचने की ताकत उसके पास होगी जिसका एक्सेलरेशन ज़्यादा है, यानी कि रेंज रोवर के पास। और जिसका एक्सेलरेशन कम है वो अपने वेलोसिटी को कम चेंज कर पाएगा इन गिवन टाइम। ओके, अब क्योंकि हम एक्सेलरेशन भी समझ गए, ऑल्दो एक्सेलरेशन हम लोग 9th class से पढ़ते आ रहे हैं, like speed and velocity, but इसका अगर हमें ग्राफ बनाने को आया तो ये इसी को मैं आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ भाई, ठीक है ना, ये इसी को आगे मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। अगर मुझे ग्राफ बनाना है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का, पहले तो ये मतलब समझते हैं कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या है और नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या है। और ध्यान रखें आगे जाके हम बहुत इंपॉर्टेंटली एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं, इक्वेशन ऑफ मोशन, और वो जो भी इक्वेशंस ऑफ मोशन है वो सारी की सारी equations of motion uniform acceleration के लिए ही वैलिड है। ये भी ध्यान रखना, सारी equations of motion uniform acceleration के लिए ही वैलिड होंगी, तो इसलिए इसका मतलब समझना होगा। देखो एक्सेलरेशन क्या है ये तो हम समझे, एक्सेलरेशन का मतलब है वेलोसिटी का चेंज होना। अब या फिर आप एक प्रकार से कह सकते हो एक्सेलरेशन मतलब बढ़ना, रिटार्डेशन मतलब कम होना। अब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब है कि जो आपकी वेलोसिटी है वो यूनिफॉर्मली बढ़ रही है, 0, 2, 4, 6, 8, 10, या तो ऐसे बढ़ रही है तो 0, 5, 10, 15, 25 या 0, 10, 20, 30, 40, जैसे बढ़ रहे हो, लेकिन उसके जो बढ़ने का रेट अगर है वो यूनिफॉर्म है, हर सेकंड में वो इक्वल रेट पे बढ़ रही है, तो उसे यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कह देंगे। और बिल्कुल इसी प्रकार अगर वो इक्वल रेट से कम हो रही है तो उसे यूनिफॉर्म रिटार्डेशन कहते हैं। ये हमारे पास वेलोसिटी, अगर वेलोसिटी हमारी इक्वल रेट से बढ़ रही है, इक्वल रेट से बढ़ रही है, आप देख सकते हैं बढ़ रही है, सेम टाइम में सेम बढ़ रही है, आप कहोगे ये यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ है। अगर ये डिस्प्लेसमेंट टाइम होता तो ये यूनिफॉर्म मोशन होता, लेकिन यहाँ पे वेलोसिटी बढ़ रही है यूनिफॉर्मली तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा। और अगर यही ग्राफ मान लो नीचे की तरफ आता है तो यही यूनिफॉर्म रिटार्डेशन हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही केसेस में वेलोसिटी जो है वो यूनिफॉर्मली चेंज हो रही है, चाहे बढ़ रही हो चाहे कम हो रही हो, 10, 8, 6, 4 ऐसे भी हो रही है, तो यह यूनिफॉर्म रिटार्डेशन हो जाता है, जो कि बात एक ही है, एक्सेलरेशन का नेगेटिव ही है। वहीं पे अगर मैं बात करूं नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की, हमें इसके ऊपर पूरे चैप्टर में कोई फॉर्मूला नहीं पढ़ना है, कोई ग्राफ, मतलब ग्राफ तो पढ़ना ही है, कोई फॉर्मूला नहीं है, कोई डेरिवेशन नहीं है। इक्वेशंस ऑफ मोशन जो हम पढ़ेंगे, तीन इक्वेशन नाइन्थ में पढ़ रखी हैं, वो तीनों इक्वेशन इसके लिए एप्लीकेबल नहीं है। बट नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का पहले हम लोगों को मतलब समझना चाहिए। तो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब है वेलोसिटी जो है वो बढ़ेगी तो सही, लेकिन नॉन यूनिफॉर्मली बढ़ेगी। वेलोसिटी इंक्रीज तो होगी लेकिन नॉन यूनिफॉर्मली, या वेलोसिटी डिक्रीज तो होगी लेकिन नॉन यूनिफॉर्मली। अगर रिटार्डेशन है तो डिक्रीज होगी non uniformly, non uniform acceleration है तो बढ़ेगी लेकिन नॉन यूनिफॉर्मली। जैसे कि 2, 6, 6.5, 20, 21, 22, 25, मतलब बढ़ रही है बट कोई यूनिफॉर्म रेट नहीं है। ऐसी कम हो रही है बट कोई यूनिफॉर्म रेट नहीं है। तो इतना तो आपको पता है कि अगर नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो ग्राफ जाएगा तो ऊपर, लेकिन वो ग्राफ स्ट्रेट नहीं होगा। ग्राफ जाएगा तो ऊपर लेकिन वो जो ग्राफ होगा वो स्ट्रेट नहीं होगा, क्योंकि यूनिफॉर्मली नहीं बढ़ रही है वेलोसिटी। और अगर नॉन यूनिफॉर्म रिटार्डेशन है तो ग्राफ नीचे तो आएगा लेकिन अगेन नॉन यूनिफॉर्मली आएगा, स्ट्रेट नहीं आएगा। तो ये सारे ग्राफ हैं और ये सारे ग्राफ आपको एक बार अपने रजिस्टर में वीडियो को पॉज करके मेरे को लगता है बना लेने चाहिए। वीडियो को रोको, ये सारे ग्राफ एक बारी ढंग से ईमानदारी से बना लीजिए और बनाने के बाद हम लोग आगे बात करेंगे, क्योंकि अब हम जो भी करने जा रहे हैं लगभग लगभग 20 मिनट, आधा घंटा हो सकता है, 45 मिनट्स, वो सारा का सारा खेल ग्राफ से ही होने वाला है। तो इसीलिए जो भी हम पढ़ने जा रहे हैं उसके लिए सारे ग्राफ्स लगभग ज़रूरी होंगे, तो सारे ग्राफ्स को एक बार ड्रॉ कर लीजिएगा वीडियो को पॉज करके, ठीक है। चलो, I hope आप लोगों ने ग्राफ जो है वो एक बार ही रीड्रॉ कर लिए हैं। अब एक बार आप हेडिंग पढ़ो क्या लिखी हुई है।
तो हेडिंग में लिखा हुआ है अब हम वेलोसिटी, एक्सेलरेशन एंड डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे यूजिंग ग्राफ। हमारे पास क्या एक्सेलरेशन निकालने का फॉर्मूला आ चुका है? बिल्कुल आ चुका है। क्या आ चुका है? Change in velocity upon time. और आप सबको पता है जब चेंजेस बहुत छोटे होंगे तो मैं इन चेंजेस को dv with respect to dt भी लिख सकता हूँ ना भाई। जब चेंजेस बहुत छोटे होते हैं तो differentiation of v with respect to t, differentiation वाले लेक्चर में बताया हुआ है। तो चेंज इन वेलोसिटी को dv by dt भी लिखा जा सकता है। क्या हमारे पास एक्सेलरेशन निकालने का फॉर्मूला है? तो आंसर है हाँ। क्या हमारे पास वेलोसिटी निकालने का फॉर्मूला है? आंसर है हाँ। क्या हमारे पास डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट निकालने के फॉर्मूले या तरीके हैं? तो आंसर है हाँ। बट हमें ये काम बिना फॉर्मूला यूज किए ग्राफ से अगर करना पड़ जाए तो ग्राफ से ये सारी चीज़ें कैसे निकालेंगे, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब कॉमन सेंस की बात है कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ से अगर मैं आपको वेलोसिटी निकालने के लिए बोल दूँ तो वो तो चीटिंग हो जाएगी, क्योंकि वो तो ग्राफ पे वेलोसिटी लिखी होगी। मज़ा कब आएगा? जब वेलोसिटी हम लोग निकालेंगे यूजिंग डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ। मज़ा कितना आएगा जब हम एक्सेलरेशन निकालेंगे यूजिंग वेलोसिटी टाइम ग्राफ, और मज़ा कितना आएगा जब हम डिस्टेंस को भी निकालेंगे यूजिंग वेलोसिटी टाइम ग्राफ। तो बड़ा मज़ेदार ये टॉपिक होने वाला है, ठीक है। चलो तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग निकालना सीखेंगे वेलोसिटी। अब अगेन वेलोसिटी निकालेंगे और वो भी कौन से ग्राफ से? By displacement time graph. अब आप इतनी तो अकल लगा ही सकते हो कि जो भी मैं डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ को करके वेलोसिटी निकालूंगा, अगर आप वही डिस्टेंस टाइम ग्राफ से करोगे तो आपको स्पीड मिल जाएगी, ठीक है। तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ की मदद, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ की मदद से वेलोसिटी कैसे निकाली जा सकती है। तो ये मेरे पास एक ग्राफ आया जिसमें मैंने इधर दिखा दिया हमारा टाइम और इधर दिखा दिया हमारा डिस्प्लेसमेंट, ठीक है जी। अब ये जो ग्राफ मैंने बनाया है, मैंने ऐसा कुछ बना दिया। जल्दी से सबसे पहले तो टाइम स्टैम्प के साथ कमेंट सेक्शन में बताओ ये ग्राफ कौन सा है। जल्दी से टाइम स्टैम्प के साथ कमेंट सेक्शन में बताओ ये ग्राफ कौन सा ग्राफ है, ठीक है, ओके, समझ गया। तो I hope आप सभी ने कमेंट सेक्शन पे लिखा है ये एक यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट टाइम है और ऊपर बढ़ रहा है तो यूनिफॉर्म मोशन। अब अगर मुझे इस ग्राफ से वेलोसिटी निकालनी हो तो वेलोसिटी निकालने के लिए हमारे पास एक तरीका होता है और वो होता है स्लोप of displacement time graph. अगर आप डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ का स्लोप निकाल दो तो आपको वेलोसिटी मिल जाएगी। अब आप सोच रहे होगे कि स्लोप क्या होता है, तो वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले हम ग्राफ में कुछ कंस्ट्रक्शंस करेंगे। ये जो हम कर रहे हैं पिंक पिंक कलर से, ये हमारे खुद से की गई कंस्ट्रक्शन है, ग्राफ में गिवन नहीं थी, ठीक है ना। अब यहाँ पे ये पॉइंट ओ है, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है और ये पॉइंट डी है। मैं यहाँ पे आपको जो भी करवाने जा रहा हूँ ये हमने नाइन्थ में भी किया हुआ है, है ना, तो आपको याद आ जाएगा। अब अगर मुझे वेलोसिटी निकालनी है तो मुझे ग्राफ का स्लोप निकालना होगा। ग्राफ का स्लोप का मतलब होता है एक प्रकार से हाइट, यानी परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। आगे जाके आप सीखोगे स्लोप का मतलब टेंजेंट, और टेंजेंट मतलब टेन थीटा ही होता है, और टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर यानी कि हाइट अपॉन में बेस। बट अभी के लिए इसे बहुत सिंपल रखते हैं। अगर मुझे स्लोप निकालना है तो स्लोप का जो फॉर्मूला होता है वो होता है हाइट ऑफ ग्राफ, ग्राफ की हाइट आती है, अपॉन में आता है हमारे पास बेस ऑफ ग्राफ, यानी ग्राफ का बेस आ जाता है। तो हाइट ऑफ ग्राफ अपॉन में बेस ऑफ ग्राफ। अब अगर यहाँ से मैं वेलोसिटी निकालता हूँ तो ग्राफ की हाइट देखनी है। अगर मैं बहुत बार नाइन्थ में तो काफ़ी ज़्यादा, कई बार 11th में भी 20-30% 11th में ही बच्चा ग्राफ की हाइट जो है वो बताता है AC। But अगर आप नोटिस करें ग्राफ की हाइट AC नहीं है। ग्राफ की हाइट AC तब होती जब ग्राफ की शुरुआत यहाँ से हो रही होती, बट ग्राफ की शुरुआत ही यहाँ से हो रही है। अब अगर मैं इस टेबल पे खड़ा हो जाऊँ तो मेरी हाइट आप ज़मीन से थोड़ी ना नापोगे, जहाँ से मेरे पैर शुरू हो रहे हैं वहाँ से नापोगे। तो ग्राफ के पैर शुरू हो रहे हैं यहाँ से, तो जो ग्राफ की हाइट है वो AC नहीं होगी, ग्राफ की हाइट B से लेके C तक यानी कि BC होगी। और बेस जो आपको क्लियर दिख ही रहा है वो हमारे पास BD होगा, जो कि OA या BD एक ही बात है, दोनों बराबर ही हैं। तो यहाँ से इस तरीके से मैं वेलोसिटी निकाल पाऊंगा। ऑब्वियस है, ये ऑब्वियस है कि कुछ वैल्यूज़ यहाँ पे गिवन होंगी, यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ होंगी, यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ होंगी। तो B से लेके D तक जो वैल्यू होगी वो हमारा बेस हो जाएगा, और B से लेके C तक जो वैल्यूज़ होंगी वो हमारी हाइट हो जाएगी, और हाइट अपॉन बेस करूँगा तो मुझे वेलोसिटी मिल जाएगी। साइन भी बनाई देते हैं। और यही अगर डिस्प्लेसमेंट टाइम के बजाय डिस्टेंस टाइम ग्राफ होगा और मैं स्लोप निकालूंगा तो स्पीड मिल जाएगी, उतना कुछ फर्क है नहीं। ठीक है जी, ओके है जी, समझ गए जी, ठीक है जी। इसके बाद हम अब वेलोसिटी तो निकाल चुके हैं, अब हमें निकालना है एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन फॉर्मूले से नहीं निकालना है, एक्सेलरेशन निकालना है by velocity time graph. Acceleration हमें निकालना है by velocity time graph. Velocity time graph से हमें एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना रहेगा, ठीक है।
ये हमारे पास टाइम है, ये हमारे पास वेलोसिटी है। अब मैं यहाँ पे ग्राफ बना रहा हूँ, आपको अगेन कमेंट सेक्शन पे टाइम स्टैम्प के हिसाब से बताना है ये ग्राफ कौन सा है। जल्दी से comment section, time stamp, graph कौन सा है, जल्दी। बिल्कुल सही लिखा है, ओके समझ गया। तो I hope आपने लिखा हो कमेंट सेक्शन पे कि जो ये ग्राफ आपको मिला है ये मिला है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का। और क्योंकि मैं आपको बता क्योंकि straight line है, अरे मान लो ना यार ये straight line है, लग नहीं रही अब, ठीक है यार ये straight line है, मतलब टेढ़ी, मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही टेढ़ी बनाऊंगा तो। अब ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कैसे, because velocity बढ़ रही है यूनिफॉर्मली, पहली बात। दूसरी बात, और मैं आपको बता भी चुका हूँ कि इस पूरे चैप्टर में हमें एक्सेलरेशन को यूनिफॉर्मली ही पढ़ना है, ठीक है ना। अब अगर मुझे एक्सेलरेशन निकालना है यूजिंग वेलोसिटी टाइम ग्राफ, तो एक्सेलरेशन निकालने का फॉर्मूला हमारे पास क्या है, बहुत ध्यान सुनना, कंफ्यूज मत होना। Slope of velocity time graph निकालना होगा। इसका मायने ये हुआ कि वेलोसिटी और टाइम का अगर मैं स्लोप निकालूंगा तो मुझे एक्सेलरेशन मिलेगा, लेकिन वहीं पे अगर मैं डिस्प्लेसमेंट टाइम का स्लोप निकालूंगा तो मुझे वेलोसिटी मिलेगी। ये आपको जानना थोड़ा ज़रूरी रहेगा। अब अगेन अगर मैं यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करता हूँ अपनी ही तरफ से, इसको O, इसको P, Q, R और S मान लेता हूँ। तो अब अगर मुझे एक्सेलरेशन निकालना है तो यार स्लोप तो स्लोप ही है, स्लोप का फॉर्मूला तो वही रहेगा, यानी कि हाइट ऑफ ग्राफ अपॉन में बेस ऑफ ग्राफ, यानी ग्राफ की हाइट अपॉन में ग्राफ का बेस। अब ग्राफ की जो हाइट है इस बार कितनी है भाई, तो इस बार ग्राफ की हाइट Q से लेके R है, ना कि P से, है ना, इतना तो आपको पता है। तो हाइट होगी हमारे पास QR और बेस हमारे पास हो गया SQ, है ना भाई। SQ की जगह मैं क्या पे लिख सकता हूँ, OP, बात एक ही है। लेकिन अगेन बिल्कुल सेम तरीके से मुझे एक्सेलरेशन मिल जाएगा, यानी कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ दे रखा हो उसका स्लोप निकालोगे तो एक्सेलरेशन, और पिछले वाले केस में डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ दे रखा हो और उसका स्लोप निकालेंगे तो वेलोसिटी मिल जाएगा। अब हमारे पास आखिरी चीज रहती है, मतलब कि जो हमें ग्राफ से निकालनी है, और वो है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है जी, वो हमें निकालना है डिस्प्लेसमेंट। अब अगेन डिस्प्लेसमेंट को अगर मैं डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ से ही निकालने लग गया तो फिर क्या ही मजा आएगा। तो डिस्प्लेसमेंट को मैं निकालूंगा यूजिंग Velocity time graph. और शायद अब ये बोलने की ज़रूरत नहीं थी, बट फिर भी अगर मुझे डिस्टेंस निकालना है तो यहाँ वेलोसिटी टाइम ग्राफ की बजाय स्पीड टाइम ग्राफ हो जाएगा, ठीक है ना। ठीक है, ग्राफ अगेन कैसा बनाएंगे भाई, यहाँ टाइम बना दिया, यहाँ वेलोसिटी बना दी, और I hope इस बार तो मैं पूछ भी नहीं रहा, I hope आप सब सही बोलेंगे कि ये जो ग्राफ मैंने बनाया है ये ग्राफ कौन सा ग्राफ है। तो शायद बोलने की ज़रूरत नहीं है, ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का ही ग्राफ हमने बनाया है, ठीक है जी, ओके जी। अब यहाँ पे ग्राफ को थोड़ा सा पहले तो आगे बढ़ा देते हैं, ठीक है जी। अब अगर मुझे डिस्प्लेसमेंट निकालना है, वो भी कौन से ग्राफ से, आंसर है वेलोसिटी टाइम ग्राफ से। तो डिस्प्लेसमेंट, अब बच्चा कहता है सर यहाँ पे भी स्लोप निकाल दो। अब एक बात बताओ, अगर मैं यहाँ पे स्लोप निकाल दूंगा तो कैसे काम होगा? Because velocity time graph के स्लोप से तो मुझे एक्सेलरेशन मिलता है। सोच के बोलो, है ना भाई, वेलोसिटी टाइम ग्राफ के स्लोप से तो मुझे एक्सेलरेशन मिलता है, तो स्लोप तो नहीं निकालेंगे। और यहाँ पे मुझे निकालना होगा, ध्यान से सुनना, area under velocity time graph, area under velocity time graph, यानी वेलोसिटी टाइम ग्राफ के नीचे का जितना भी एरिया है वो हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना होगा। अब डिस्प्लेसमेंट के लिए we use S. Area under the graph का मतलब क्या होता है सर? हमें तो एरिया अंडर the graph का मतलब नहीं पता। तो एरिया अंडर the graph का मतलब है ग्राफ के नीचे का जितना भी एरिया है ये आपको कैलकुलेट करना होगा। अब वो ग्राफ के नीचे का एरिया आप कैसे कैलकुलेट करते हैं ये बहुत सारी बातों पर डिपेंड करता है, ग्राफ की शेप पे डिपेंड करता है, ग्राफ की शेप पे डिपेंड करता है। अब जैसे इस वाले केस में पहली बात तो एरिया अंडर the graph में मेरे पास पहला ऑप्शन है कि मैं एरिया, इस वाले केस में एरिया ऑफ ट्रैपीजियम निकाल दूं। I hope आपको दिख रहा हो कि ये एक ट्रैपीजियम है, नहीं दिख रहा? अगर मैं इधर डॉटेड लाइन बनाता हूँ, आपको ट्रैपीजियम दिख रहा हो? नहीं दिख रहा? दिखना तो चाहिए था, ये एक ट्रैपीजियम दिखना चाहिए था भाई, बट अगर नहीं दिख रहा है तो अब देखो क्या अब आपको एक ट्रैपीजियम दिख रहा है? तो आंसर है हाँ, ये पैरेलल साइड्स हैं और ये हाइट है। और अगर अभी भी नहीं दिख रहा है तो कहाँ गया इसका गोलू मोलू, इसका गोलू कहाँ है? अब दिख रहा है ट्रैपीजियम। ट्रैपीजियम को शायद आप लोगों को ऐसे देखने की आदत है इसलिए ये आपको अजीब लग रहा हो, है ना भाई, बट ध्यान रखें ट्रैपीजियम है भाई ये। ओके भाई, ये ग्राफ टेढ़ा टेढ़ा कैसे हो गया थोड़ा, चलो कोई बात नहीं, लेकिन चीज़ें बनाने से मतलब है। ओके ठीक है, तो पहला तरीका है कि मैं एरिया ऑफ ट्रैपीजियम निकाल दूं, नहीं तो अगर मुझे एरिया ऑफ ट्रैपीजियम नहीं निकालना तो मैं यहाँ पे एरिया, I hope आप ये भी देख पा रहे हो कि मैं इसके अगर दो हिस्से कर दूं तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल और ट्रायंगल बन जाएगा। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल एंड या plus actually not and area of triangle, तो रेक्टेंगल और ट्रायंगल के एरिया को अगर मैं ऐड कर देता हूं तो भी मुझे यहाँ पे ऐसा कुछ मिल जाएगा। ओके, बात समझ में आती है? डन है? मन में कोई सवाल होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। तो ये इसके ऊपर न्यूमेरिकल भी आ सकते हैं, क्यों नहीं आ सकते, आएंगे भी, कराएंगे भी आपको, ठीक है। बट ये तीन कंसेप्ट अभी आपको अपने दिमाग में घुसेड़ लेने हैं। पहला कंसेप्ट है कि अगर आपके पास डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ हो और उसका स्लोप ना आप निकाल दो तो आपको वेलोसिटी मिल जाएगी। दूसरा कंसेप्ट क्या है भाई कि अगर आपके पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ हो तो आपको एक्सेलरेशन निकालना हो तो आप अगेन स्लोप निकाल दो, और अगर आपके पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ हो और आप ग्राफ के नीचे का सारा एरिया निकाल दो तो भी आपको डिस्प्लेसमेंट मिलेगा। तो कहने का मतलब ये है कि तीन अलग अलग चीज़ें जो कि हमने ग्राफ की मदद से यहाँ पे कैलकुलेट की हैं, ठीक है। अब हमारे पास आता है इक्वेशन ऑफ मोशन। अभी 5-10 मिनट पहले बताया था मैंने आपको कि जितने भी इक्वेशंस ऑफ मोशन हैं ये सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेबल हैं जब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है। तो हमारे पास कितनी इक्वेशंस ऑफ मोशन है भाई? तो आंसर है हमारे पास कुल मिला के तीन इक्वेशंस ऑफ मोशन है। फर्स्ट इक्वेशन, सेकंड इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन। वाह जी वाह। अब कई बच्चे फोर्थ इक्वेशन भी कहते हैं, पर एक्चुअली में वो इक्वेशन जिसको पता है वो फोर्थ इक्वेशन नहीं है, वो nth second की इक्वेशन है, वो फोर्थ इक्वेशन नहीं है। हमारे पास equation of motion for uniform acceleration सिर्फ तीन ही है, जिसमें से पहली इक्वेशन कहती है v is equal to u plus a t होता है। V is equal to u plus a t, यानी final velocity is equal to initial velocity plus acceleration into में टाइम, है ना भाई। ये आपने पहले भी देख रखे, कोई नई चीज़ तो है नहीं, और अगर पहली बार देख रहे हो तो बहुत हैरान कर देने वाली बात है। सेकेंड इक्वेशन हमारे पास होती है s is equal to u t plus half a t का स्क्वायर, यानी कि displacement is equal to initial velocity into में time plus half acceleration into में टाइम का स्क्वायर। ये सिर्फ स्क्वायर टाइम का होता है, ए का नहीं होता। और थर्ड इक्वेशन है v square minus u square is equal to 2as, यानी फाइनल वेलोसिटी का स्क्वायर माइनस इनिशियल वेलोसिटी का square is equal to 2 into में ए इंटू में एस, यानी कि एक्सेलरेशन इंटू में डिस्प्लेसमेंट। अब तीनों इक्वेशन के अंदर अगर आप नोटिस करें कुछ ना कुछ आपको खास दिखेगा, जैसे कि तीनों इक्वेशन के अंदर आपको इनिशियल वेलोसिटी और एक्सेलरेशन ज़रूर मिलेगा, लेकिन वहीं पे पहली वाली इक्वेशन में कहीं पे भी डिस्प्लेसमेंट नहीं है, दूसरी वाली इक्वेशन में कहीं पे भी आपको फाइनल वेलोसिटी नहीं मिलेगी, और तीसरी में कहीं पे भी आपको टाइम नहीं मिलेगा।
तो जब भी न्यूमेरिकल आते हैं, मान लो आपको टाइम निकालना है तो इतना तो अकल लगाओ कि थर्ड इक्वेशन तो नहीं लगाएंगे। मान लो आपको वेलोसिटी निकालनी है फाइनल तो सेकंड नहीं लगाएंगे, और ऐसे मान लो आपको डिस्प्लेसमेंट निकालना है तो फर्स्ट नहीं लगाएंगे। बट क्या दे रखा है और क्या निकालना है उसके हिसाब से कोई भी एक इक्वेशन जो है वो लागू हो जाती है, लग जाती है। तो ये बात आपको थोड़ा सा बस ध्यान में रखनी है, क्या क्या डेटा गिवन है। मान लो किसी क्वेश्चन में आपको इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, डिस्प्लेसमेंट गिवन है, आपको एक्सेलरेशन गिवन है और टाइम निकालना है, तो अकल लगाओ कि आपको कौन सी इक्वेशन लगानी होगी, तो आंसर है आपको सेकंड इक्वेशन लगानी होगी, उस हिसाब से काम जो है वो चलेगा। तो यह है तीन इक्वेशन ऑफ मोशन। दोबारा बोल रहा हूँ, ये तीनों के तीनों equations are only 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 applicable when acceleration is uniform, यानी कि having some constant value like 10, 9.8 या जो भी 4, 5, 6, 7 जो भी वैल्यू गिवन है, ये तीन इक्वेशन आपको लगानी है। और इन तीनों इक्वेशन को हमें ग्राफिकली डिराइव भी करना है। बट उससे पहले हम इन्हें डिराइव करें, मैं आपको बता दूं कि ये तीनों इक्वेशन ऐसा नहीं है बिल्कुल भी कि सिर्फ motion in a straight line में काम आने वाली हैं। ध्यान रखिएगा, हमारी पहले किताब के लगभग लगभग हर एक चैप्टर में, मुझे अभी फ़िलहाल अगर मैं ऐसे ऊपर ऊपर से याद करूं तो हर एक चैप्टर में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ये तीनों इक्वेशन में से कोई एक या तीनों लगती हैं। तो सिर्फ इस चैप्टर के लिए ही आप ये तीनों इक्वेशन याद नहीं कर रहे, ये आगे आने वाले लगभग हर एक चैप्टर में काम आएगी। इसके ऊपर न्यूमेरिकल तो इस चैप्टर में है ही, आगे भी हैं, लेकिन ये आगे बाकी सारे फॉर्मूले की डेरिवेशंस में भी काम आएंगे ये तीनों इक्वेशन, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये भी ध्यान रखना कि फर्स्ट इक्वेशन को relation between final velocity and time भी कहा जाता है, क्योंकि ये इकलौती इक्वेशन है जिसमें फाइनल वेलोसिटी और टाइम दोनों आते हैं। इसको relation between displacement and time भी कहा जाता है, क्योंकि अगेन ये इकलौती इक्वेशन है। और इसको relation between final velocity and displacement भी कहते हैं। तो आपको ऐसे भी इसको याद रख सकते हो। कभी कभार एग्जाम में ऐसा भी आता है, derive equation which relates displacement and time, तो वहां पर नहीं बोल रखा होता कि सेकंड इक्वेशन डिराइव करो, तो आपको पता होना चाहिए कौन सी इक्वेशन डिराइव करनी, ठीक है। तो अगेन इसको 10 सेकेंड लें, 20 सेकेंड लें, अगर ये इक्वेशन याद नहीं है तो कहीं पे लिखें और इसे याद करें, क्योंकि आगे बढ़ रहे हैं, इनकी डेरिवेशन कर रहे हैं। दो तरीके से इनकी डेरिवेशन करनी है, एक तो ग्राफिकल मेथड से करनी है और एक हमें करनी है आगे जाके कहाँ गया इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन से, ठीक है जी। तो जल्दी से 5-10 में 5-10 में वो इतने सारा बहुत ज़्यादा हो गया, जल्दी से 10 सेकेंड वीडियो को पॉज करें, 1 मिनट वीडियो को पॉज करें, इन तीनों इक्वेशन को कहीं पर लिख लें और याद भी कर लें प्लीज़।
ठीक है जी, चलिए आगे बात करते हैं। अब हम लोग इन तीनों इक्वेशन को जो हमने यहाँ पे पढ़ी, इन तीनों इक्वेशन को डिराइव करेंगे। सबसे पहले इन्हें हम ग्राफ की मेथड से डिराइव करेंगे और उसके बाद हम इसे कैलकुलस, कैलकुलस मतलब इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन के मेथड से हम इन्हें डिराइव करेंगे। ठीक है जी। अब क्योंकि ये तीनों के तीनों इक्वेशन मैंने आपको बताया सिर्फ यूनिफॉर्म मोशन के लिए एप्लीकेबल है, तो जो भी हम ग्राफ बनाएंगे इनको प्रूफ करने के लिए, इनको डिराइव करने के लिए, वो हमेशा यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के रिस्पेक्ट से बनेगा, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो हम पहली वाली इक्वेशन डिराइव करने जा रहे हैं, यानी कि v is equal to u plus a t। अब v is equal to u plus a t के लिए हम जो ग्राफ यहाँ प्लॉट कर रहे हैं, वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अच्छा, पहली बात तो ग्राफ सब में सेम ही रहेगा, ध्यान रखिएगा, सारे केसेस में जो ग्राफ रहेगा हमारे पास वो सेम रहेगा, तो इसलिए क्योंकि ग्राफ की शेप, ग्राफ यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड, सब कुछ सेम। तो ये हमारे पास ग्राफ रहेगा यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का, ये ग्राफ है। अब इसमें मैं कुछ कंस्ट्रक्शंस कर देता हूँ अपनी तरफ से, यानी कि ये डॉटेड लाइंस, जिसमें ये O हो जाएगा, ये A हो जाएगा, ये B हो जाएगा, ये C हो जाएगा और ये वाला पॉइंट हमारे पास D हो जाएगा। अब ग्राफ कॉमन रहेगा, ध्यान रखिएगा। और हमें जो इक्वेशन डिराइव करनी है, यानी कि first equation which is v is equal to u plus a t। अब इस इक्वेशन को डिराइव करने के लिए शायद आपको पता हो, 10th में आपको ये सिखाया गया हो, नहीं तो आपको बता दूं कि डेरिवेशन, पहली बात तो 11th की physics डेरिवेशन से भरी हुई है। डेरिवेशंस में हमेशा आपको शुरुआत याद रखनी होती है, उसके बाद मोस्ट ऑफ the चीज़ें अपने आप फ्लो में चलती हैं। तो शुरुआत अगर आपको याद है, स्टार्टिंग अगर आपको याद है कि स्टार्टिंग कहाँ से करनी है, उसके बाद मोस्ट ऑफ the चीज़ें अपने आप फ्लो में चलती हैं। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे हम कुछ इनिशियल्स लिखेंगे कि ग्राफ में कौन सी चीज़ का मतलब क्या है। जैसे कि आप समझ पा रहे हो, ये जो OD है, ये जो OD है, ये रिप्रेजेंट कर रही है कि हमारे ऑब्जेक्ट की इनिशियल वेलोसिटी क्या थी। हमारे ऑब्जेक्ट की इनिशियली वो शुरुआत ही उसकी D से हुई, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हुआ, तो OD हमारे लिए इनिशियल वेलोसिटी हो गई। और ग्राफ के हिसाब से OD और AB ये दोनों बराबर हैं, तो OD और AB ये दोनों ही हमारे लिए इनिशियल वेलोसिटी हो जाएंगे। और ग्राफ के रिस्पेक्ट से AC जो हमारे पास है वो फाइनल वेलोसिटी है। A से लेके C तक अगर आप देखो तो ये हमारे पास फाइनल वेलोसिटी है। और ग्राफ के हिसाब से OA हमारे लिए टाइम है, लेकिन OA जो है वो BD के बराबर भी है, तो ये दोनों ही हमारे लिए टाइम हो जाते हैं। तो बेसिकली ये हमारे पास इनिशियल्स जो कि आपको हर एक डेरिवेशन में काम आने वाले हैं, ठीक है ना, हर एक तीनों डेरिवेशन में काम आने वाले हैं, ठीक है। अब सबसे पहले मुझे यहाँ पे क्योंकि v is equal to u plus a t derive करना है, तो मैं इस इक्वेशन की डेरिवेशन की शुरुआत कहाँ से करूँगा, ये बहुत ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पे शुरुआत करने वाला हूँ, जो AC है हमारे पास, जो AC है ये बराबर है AB प्लस में ये बराबर है BC के, है ना भाई। ये जो AC है ये बराबर है हमारे पास AB plus BC के। अब AC को अगर आप देखो तो ये हमारे पास फाइनल वेलोसिटी है, AB हमारे पास देखा जाए तो इनिशियल वेलोसिटी है, लेकिन BC फिलहाल हमारे पास ग्राफ के हिसाब से कुछ भी नहीं है, है ना भाई, ग्राफ के हिसाब से कुछ भी नहीं है। अब अगर आप ध्यान दें तो हमारे को प्रूफ क्या करना है, v is equal to u plus a t, और हमारे पास आ क्या चुका है, v is equal to u plus b c। अब कुछ भी करके मुझे BC की जगह पे a t लेके आना, यानी कि मुझे इस पूरे इक्वेशन में कहीं ना कहीं एक्सेलरेशन को डालना होगा। अब क्योंकि ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ के लिए जो एक्सेलरेशन निकालते हैं वो आपको बताया अभी थोड़ी देर पहले कि वो स्लोप ऑफ ग्राफ से निकालते हैं ना भाई, वो स्लोप ऑफ ग्राफ से निकालते हैं। अब स्लोप का फॉर्मूला होता है हाइट अपॉन में बेस। अब अगर आप ग्राफ की हाइट देखोगे तो वो BC है और बेस देखोगे तो वो BD है, है ना भाई। अब हाइट अपॉन में बेस अगर करता हूँ तो BC मेरे पास कुछ नहीं है, लेकिन BD जो है वो आप देख सकते हैं कि वो टाइम है। अब यहाँ से मल्टीप्लाई अगर मैं करता हूँ तो मेरे पास कुल मिला के BC की वैल्यू जो है वो आ जाएगी AT, है ना, ये आ जाएगी AT। अब आपको पता है कुछ नहीं करना, BC की वैल्यू AT आ चुकी है, इस इक्वेशन में पुट कर देना, काम हो जाएगा। पुटिंग इन सेकेंड इक्वेशन, तो सेकेंड में अगर मैं पुट करता हूँ तो v is equal to u plus BC की जगह मैंने क्या पुट कर दिया जो मेरे पास आया है, यानी कि AT। तो basically v is equal to u plus at हमारे पास बहुत ही ईजी तरीके से इक्वेशन डिराइव हो जाती है। समझ गए? तो ये तरीके से हम इक्वेशन फर्स्ट को डिराइव कर सकते हैं, बहुत सिंपल है। बिल्कुल इसी प्रकार से अगर मैं सेकंड इक्वेशन यानी कि s is equal to u t plus half a t square को डिराइव करता हूँ, अगर एग्जाम में ऑब्वियसली बात है सेकंड इक्वेशन सिर्फ डिराइव करने को आई, कोई एक ही आएगी, तो आपको ग्राफ बनाना है, फिर ये इनिशियल लिखना है, ये काम तो सेम ही रहेगा, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना फर्स्ट इक्वेशन की शुरुआत हमने कैसे की, अलग तरीके से, AC को AB plus BC के बराबर रखा, लेकिन सेकंड इक्वेशन को डिराइव करने के लिए थोड़ा सा अलग फॉर्मेट यूज़ करेंगे, और वो क्या है, हम यहाँ पे ग्राफ से डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे, और आपको पता है कि ग्राफ से डिस्प्लेसमेंट निकालने का जो तरीका है वो है एरिया अंडर ग्राफ, है ना भाई, वो है एरिया अंडर ग्राफ। ग्राफ से डिस्प्लेसमेंट निकालने का जो तरीका है वो हमारे पास है एरिया अंडर ग्राफ। अब डिस्प्लेसमेंट यानी कि S जो होता है, एरिया अंडर the graph, इस बार मैं कैसे निकालूंगा ये आपको याद रखना होगा। अगर ये न्यूमेरिकल होता तो चाहे मैं इसे एरिया ऑफ ट्रायंगल से निकाल लूँ, चाहे एरिया ऑफ रेक्टेंगल से प्लस, मतलब area of rectangle plus triangle करके, या फिर एरिया ऑफ ट्रेपीजियम। अगर ये एक न्यूमेरिकल होता तो मुझे इसके नीचे का एरिया निकालना है, वो मैं चाहे कैसे मर्जी निकालूँ, बट क्योंकि ये डेरिवेशन है तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा कि हमें एरिया ऑफ सेकेंड इक्वेशन के लिए area of triangle plus rectangle ही करना है।
तो यहाँ पे मैं area of rectangle, area of rectangle में रेक्टेंगल का नाम क्या हमारे पास OABD, OABD plus में एरिया ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल का नाम हमारे पास क्या है भाई, ट्रायंगल का नाम है BCD, triangle का नाम है BCD। अब यहाँ पे हमारे पास एरिया ऑफ रेक्टेंगल OABD आ जाता है। अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है, L into B। L हमारे पास OD है और B हमारे पास OA है, है ना भाई। तो ये हमारे पास OD into में OA आ जाएगा। और रेक्टेंगल का हो गया, ट्रायंगल के लिए हाफ बेस इंटू हाइट। अब बेस हमारे पास अगर आप देखो तो BD है ट्रायंगल का और हाइट हमारे पास BC है। अब यहाँ पे OD अगर आप देखें तो हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी है और OA हमारे पास टाइम है, तो इसकी जगह मैंने इनिशियल वेलोसिटी रख दिया, इसकी जगह टाइम रख दिया, प्लस हाफ। अब BD की जगह अगर आप देखें तो अगेन BD हमारे पास टाइम है। और अभी मैंने फर्स्ट इक्वेशन को डिराइव करते वक्त, BC को AT रखा था। अगर एग्जाम में सिर्फ सेकंड इक्वेशन आती है तो आपको ये वाला हिस्सा दोबारा करना पड़ेगा। इतनी अकल I hope सभी में होगी। ये वाला हिस्सा मैंने एक बार कर दिया, लेकिन आपको वहां पे दोबारा करना पड़ेगा, क्योंकि ये ऐसे लिखोगे कि जाओ मेरे रजिस्टर में जाके चेक कर लो, ऑब्वियस सी बात है बेटा, तो ये आपको सॉल्व भी करके दिखाना होगा। तो यहाँ पे AT आ गया। अब इस हिसाब से अगर बात की जाए तो हमारे पास S is equal to UT तो आ ही चुका है, plus half A A into T into T, T square आ जाएगा। तो बच्चों मुबारक हो, हमारे पास यहाँ पे सेकंड इक्वेशन भी आ जाएगी। तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि सेकंड इक्वेशन को डिराइव करने के लिए आप कौन सा तरीका नहीं अपना सकते, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम नहीं, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए एरिया अंडर the graph में area of rectangle plus triangle ही करना होगा, क्योंकि अगर आप ट्रेपीजियम कर दोगे तो उससे <clears throat> third equation आएगी <clears throat> जो कि हम कर रहे हैं अभी। न्यूमेरिकल करते हुए आप कोई भी तरीका अपना सकते हैं, ये बात ध्यान रखिए, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग थर्ड इक्वेशन यानी कि v square minus u square is equal to 2as derive करेंगे। अगेन यहाँ पे भी सेम ग्राफ बनेगा और सेम आपको इनिशियल्स लिखने होंगे, और इस बार भी शुरुआत हम लोग उसी से करेंगे यानी कि डिस्प्लेसमेंट से ही, जो कि एरिया अंडर ग्राफ होगा। बट मैंने आपको बताया इस बार हम एरिया अंडर ग्राफ जो है वो एरिया ऑफ रेक्टेंगल और ट्रायंगल से ना निकालते हुए एरिया ऑफ ट्रैपीजियम, ट्रैपीजियम का नाम क्या है हमारे पास OACD, OACD, OACD करेंगे, ठीक है जी। अब डिस्प्लेसमेंट के लिए S, area of trapezium होता है half sum of parallel side into में हाइट, है ना। अब इसमें पैरेलल साइड कौन कौन सी है, ट्रैपीजियम को टेढ़ा करके देखेंगे, एक पैरेलल साइड OD है और एक पैरेलल साइड AC है, तो AC plus OD हो जाएगा, AC plus OD हो जाएगा। और अगर आप इसको उल्टा करके देखोगे तो हाइट हमारे पास OA आ जाएगी, है ना। ओहो, हाइट हमारे पास OA आ जाएगी। तो OA हमारे पास हाइट हो गई, ये 2 उधर चला गया तो 2s आ गया। AC हमारे पास फाइनल वेलोसिटी है, OD हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी है और OA हमारे पास टाइम है, ये आ जाता है। अब आप इस इक्वेशन को देख के बताओ कमेंट सेक्शन पे जल्दी से, टाइम स्टैम्प के हिसाब से, प्लीज़ टाइम स्टैम्प के हिसाब से बताओ कमेंट सेक्शन पे जल्दी से कि इस इक्वेशन जो हमें थर्ड इक्वेशन डिराइव करनी है उसके रिस्पेक्ट से यहाँ पे ऐसा क्या अजीब आ गया जो नहीं आना चाहिए था। जल्दी से थर्ड इक्वेशन में हमें थर्ड इक्वेशन को डिराइव करना है, तो ऐसा क्या यहाँ पे आ गया है जो नहीं आना चाहिए था, जिसकी हमें उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। तो आंसर है, I hope आपने लिखा हो, टाइम। हमारी थर्ड इक्वेशन में टाइम जो है वो नहीं आता है। V square minus u square is equal to 2as हमें डिराइव करनी है और टाइम नहीं आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर टाइम आ गया है, तो यहाँ पे अब हम टाइम को हटाएंगे। वैसे टाइम आना अच्छी बात होती है बेटा, किसी का भी टाइम आए अच्छी बात होती है, लेकिन यहाँ पे टाइम आना अच्छी बात नहीं है। गहरी बात बोली है मैंने। चलो बेटा, अब यहाँ से हमें टाइम को हटाना होगा, तो उसके लिए हम लोग फर्स्ट इक्वेशन की मदद भी ले सकते हैं और एक्सेलरेशन के फॉर्मूले की भी ले सकते हैं। तो अगर मैं फर्स्ट इक्वेशन की मदद लेता हूँ, v is equal to u plus a t, और यहाँ से t की वैल्यू निकालता हूँ, तो v पहले तो माइनस में जाके u हो जाएगा, और यहाँ से मुझे कुल मिला के जो टाइम की वैल्यू है वो मिल जाएगी v minus u upon a, है ना। इसको मैं एक्सेलरेशन के फॉर्मूले से भी निकाल सकता हूँ। अब putting this in first equation, अब अगर इसको फर्स्ट इक्वेशन में पुट करता हूँ तो 2s is equal to यहाँ पे मेरे पास v plus you था, और t की जगह मैं क्या पुट कर सकता हूँ, v minus you upon में a। अब a उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, 2as हो जाएगा, और ये a plus b a minus b हो जाएगा a square minus b square. And बच्चों मुबारक हो, ये हमारे पास थर्ड इक्वेशन भी आ जाएगी। तो अगर आप देखें तो मैं आपको डेरिवेशन के साथ फुल फ्लेज्ड One Shot करा रहा हूँ बच्चों, तो ये आपको ध्यान रखना है कि मेहनत आपको करनी है। अब इसके क्वेश्चन आंसर से पहले पूरा लेक्चर ढंग से देख के रखना है। तो ये हमारे पास थर्ड इक्वेशन भी आ गई, ये हमारे पास सेकेंड इक्वेशन भी आ गई। मैंने सबका ग्राफ और इनिशियल्स कॉमन बनाए हैं। I hope आपको पता हो कि ये आपको हर बार मतलब बनाने हैं जब आप इसको अपने कहीं पे भी नोट कर रहे होंगे, ठीक है ना। और ये हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन आ जाती है, ठीक है जी, डन है जी, ओके है जी। अब इन्हीं तीनों इक्वेशन को हम लोग डिराइव, अच्छा पहली बात तो रिलेटिव वेलोसिटी पे मैं आ रहा हूँ, लेकिन इससे पहले हम इन तीनों जो इक्वेशंस हैं उनको हमें डिराइव करना है यूजिंग कैलकुलस मेथड। यानी हमने अभी जिस तरीके से इन्हें डिराइव किया उसे हम ग्राफिकल मेथड कहते हैं, यानी ग्राफ की मदद से। लेकिन अब हमें इन तीनों इक्वेशन को डिराइव करना है यूजिंग कैलकुलस। कैलकुलस बोले तो यूजिंग इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन।
उसके बाद हम एक टॉपिक करेंगे रिलेटिव वेलोसिटी। रिलेटिव वेलोसिटी का जो कंसेप्ट है वो हमारे इस बार जो बोर्ड्स हैं या 11th की जो CBSE की पढ़ाई है या NCERT जो है हमारी NCERT से ही रिलेटिव वेलोसिटी का कंसेप्ट हटा दिया गया, डिलीट कर दिया गया है। मुझे नहीं पता क्यों, अच्छा कंसेप्ट था, बट हमारे एंट्रेंस एग्जाम्स में ये आएगा। तो मैं यहाँ पे आपको रिलेटिव वेलोसिटी के ऊपर बहुत ईजी तरीके से टॉपिक बता दूंगा और एक एक्सपेरिमेंट भी देखेंगे छोटा सा इस गाड़ी का। आप सोच रहे होगे सर पूरी वीडियो ख़त्म होने को जा रही है, ये गाड़ी का क्या काम है, तो इस गाड़ी से ही हम रिलेटिव वेलोसिटी का जो कंसेप्ट है वो देखने वाले हैं। बट उससे पहले हम यहाँ पे इक्वेशन ऑफ मोशन को डिराइव करेंगे यूजिंग कैलकुलस मेथड। ठीक है, बहुत ईजी होंगी, बट क्योंकि हम यहाँ पे कैलकुलस मेथड यानी इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन का इस्तेमाल करेंगे पहली बार, तो हो सकता है आपको थोड़ा सा मुश्किल लगे, और अगर आपको इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन नहीं आता है तो ये टॉपिक आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। ठीक है, चलो हमें पहले फर्स्ट इक्वेशन डिराइव करनी है which is v is equal to u plus a t। शुरुआत कैसे करेंगे? एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है dv by dt, होता है कि नहीं होता है? एक्सेलरेशन होता है चेंज इन वेलोसिटी अपॉन में टाइम। ये dt को अगर मैं उधर ले जाऊं तो a dt is equal to dv आ जाएगा। ठीक है, अब मैं ये तो हो गया डिफ्रेंसिएशन, अब मतलब डिफ्रेंसिएशन किया नहीं है लेकिन उसको लिखा। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, दोनों साइड पे इंटीग्रेशन कर दूंगा। ठीक है ना, तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड्स पे मैं इंटीग्रेशन कर दूंगा। तो अगर मैं a dt का इंटीग्रेशन करता हूं और यहाँ पे dv का इंटीग्रेशन करता हूं और लिमिट डालता हूं, लिमिट पे ध्यान देना, यहाँ पे टाइम की लिमिट डलेगी because dt है, तो अगर घड़ी में टाइम ज़ीरो है तो यहाँ वेलोसिटी की लिमिट डलेगी। जब टाइम ज़ीरो होता है तो वेलोसिटी को हम इनिशियल वेलोसिटी बोलते हैं। अब अगर घड़ी में टाइम t हो गया, मान लो घड़ी में टाइम t हो गया, तो वेलोसिटी हमारे पास फाइनल वेलोसिटी यानी कि v हो जाएगा। टाइम अगर ज़ीरो से t है तो वेलोसिटी इनिशियल से फाइनल हो जाएगी। ठीक है जी, अब आओ इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं। एक्सल, क्योंकि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, ये इक्वेशन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए, तो a जो है वो बाहर आ जाएगा क्योंकि कांस्टेंट्स बाहर आ जाते हैं, अंदर बच जाएगा dt 0 से लेके t तक is equal to dv का इंटीग्रेशन v होता है, लिमिट जाएगी इनिशियल से फाइनल तक। ठीक है ना, अब यहाँ पे भी वही होगा, dt का इंटीग्रेशन t होता है, लिमिट जाएगी 0 से लेके t, इसमें अपर लिमिट v की जगह v minus lower limit v की जगह u, upper limit minus lower limit. I hope आपने इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन देखा हो। सेम यहाँ पे भी upper limit minus lower limit, तो कुल मिला के ये हमारे पास at आ जाएगा, तो at is equal to v minus u। कुल मिला के v is equal to, अगर मैं इसको इधर ले जाऊं तो u plus at, ये हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन डिराइव हो जाती है। मुझे पता है क्योंकि पहली बार आप इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन का इस्तेमाल कर रहे हो तो कंफ्यूजन हो सकती है, तो एक बार बैक करके दोबारा देखो, कुछ भी नहीं है। हमने यहाँ पे पहले एक्सेलरेशन लिखा dv by dt, उसके बाद इंटीग्रेट किया है और कुछ नहीं किया। लिमिट पे ध्यान रखना, जैसे मैं अभी आपको सेकंड इक्वेशन कराऊंगा तो लिमिट्स पे ध्यान रखना, लिमिट पे ही बच्चा हमेशा अक्सर मैंने देखा है कंफ्यूज होता है। सेकंड इक्वेशन है s is equal to u t plus half a t square. Second equation है s is equal to u t plus half a t square. अब इस इक्वेशन को अगर मुझे डिराइव करना है, ये बहुत ज़रूरी है मैं ये याद रखूं कि मुझे शुरुआत कहाँ से करनी है। जैसे मैंने यहाँ पे शुरुआत कहाँ से करी, a is equal to d v by d t से, लेकिन यहाँ पे शुरुआत करनी होती है v is equal to d x by d t, यानी कि डिस्प्लेसमेंट अपॉन में time, change in displacement upon में टाइम। शुरुआत बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अब अगर मैं dt को उधर ले जाऊँ तो ये v dt आ जाएगा और ये dx आ जाएगा। अब क्योंकि v की जगह मैं u plus A T लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता? लिख सकता हूँ, क्योंकि v is equal to u plus a t first equation होती है, तो v की जगह मैंने u plus A T लिख दिया, ठीक है ना। अब यहाँ पे मैं इंटीग्रेशन करूँगा, तो अगेन इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, तो ध्यान से अब लिमिट्स को आपको देखना होगा। तो यहाँ पे मेरे पास u plus A T है dt, तो यहाँ पे लिमिट dt की डलेगी जब मैं इंटीग्रेशन करूँगा, और यहाँ पे मेरे पास dx है, तो यहाँ पे जो लिमिट है वो x की यानी कि डिस्प्लेसमेंट की डलेगी। अब अगर टाइम ज़ीरो है तो डिस्प्लेसमेंट भी ज़ीरो होता है, लेकिन अगर टाइम t हो गया तो डिस्प्लेसमेंट हमारे पास s हो जाता है, है ना, एक सर्टेन डिस्प्लेसमेंट हो जाता है। अब अगर मैं इसको आगे सॉल्व करता हूँ तो ध्यान से देखने वाली बात यह है कि इनको मैं अलग अलग कर सकता हूँ, यानी कि ये आ गया मेरे पास 0 से लेके t, u अलग हो गया तो u dt plus 0 से लेके t, यहाँ पे a t अलग हो गया तो a t dt। अब यहाँ तो dx का जो dx dx का इंटीग्रेशन x होता है, I hope formula याद हो, और ये 0 से लेके s तक आ जाएगा। अब यहाँ पे u जो है वो कांस्टेंट है, इनिशियल वेलोसिटी तो कांस्टेंट ही होती है, तो u बाहर आ जाएगा और अंदर बच जाएगा dt, और dt का इंटीग्रेशन t होता है, लिमिट 0 से लेके t। अब यहाँ पे a constant है तो बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बच जाएगा t, और फॉर्मूला क्या होता है याद करेंगे, पावर में एक ऐड करते हैं और वही पावर नीचे आ जाती है, ये इंटीग्रेशन का नियम है। और यहाँ पे upper limit minus lower limit. अब यहाँ पे भी आपको ऐसा ही करना है, ये u है, अपर लिमिट डालना है माइनस लोअर लिमिट डालना है, और यहाँ पे भी हाफ है, a है, अगेन आपको अपर लिमिट डालना है, मैंने 2 बाहर ले लिया, 2 बाहर ले लिया, upper limit minus lower limit, और यहाँ पे तो ऐसा आ गया। तो इतने तो आप समझदार हो कि आप समझ गए होगे कि s is equal to ये कौन आ गया हमारे पास, ut plus ये क्या आ गया, half a t square. S is equal to u t plus half a t square. ये हमारे पास सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन भी आ जाती है। थोड़ा ध्यान से देख लो, एक बार दोबारा देखना पड़ेगा। दोबारा बोल रहा हूँ, ये पहली बार में बहुत कम बच्चों को समझ में आता है, कुछ रीज़न है उसके, और उनमें से पहला रीज़न, सबसे बड़ा रीज़न ये है कि इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन का पहली बार आप इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है ना, डन है। और इसके बाद हमारी लास्ट इक्वेशन आती है which is third equation, v square minus u square is equal to 2as। Again शुरुआत याद रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है, और इस बार भी शुरुआत हमें फर्स्ट इक्वेशन जैसे acceleration is equal to dv by dt से करना है। लेकिन इस क्वेश्चन में आपको एक चीज़ पे ध्यान रखना है, वो क्या है कि आपको dv by dt से शुरुआत तो करनी है, लेकिन सेकेंड स्टेप में आपको dx से मल्टीप्लाई और dx से डिवाइड करना है। I hope आपको पता हो कि हम एक ही चीज़ से मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब हम क्या करेंगे भाई, dt को उधर लेके जाएंगे और dx को इधर, तो ये dv by dx हो जाएगा और इधर आ जाएगा dx by dt। अब सबको पता है कि जो dx by dt होता है, dx by dt होता है, ये हमारे पास वेलोसिटी हो जाता है। तो a is equal to हमारे पास क्या आ गया बोलो, dv by dx, और यहाँ पे dx by dt, dx by dt। अब dx by dt जो हमारे पास हो जाएगा ये वेलोसिटी हो जाएगा, dx by dt velocity हो जाएगा, सिंपल है। तो dx को मैं उधर ले जाऊंगा, a dx, और यहाँ पे v dv हो जाएगा। अब यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है सुनने वाली कि ऑफलाइन में पेड बैचेज में जब मैं पढ़ाता हूँ तो बहुत सारे बच्चे ये बोलते हैं कि सर dv into में v को आपने dv into में v को आपने dv square क्यों नहीं लिखा। तो I hope आप समझ रहे हो कि ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। dv एक अलग टर्म है, dv का मतलब चेंज इन वेलोसिटी है और v का मतलब सिर्फ वेलोसिटी है, तो ये मल्टीप्लाई नहीं हो सकते। जैसे कि 10th में मुझे याद है एक बच्चा मुझे बोला, मतलब मैथ्स की क्लास चल रही थी, मुझे तो नहीं बोला लेकिन एक क्लास में बोला कि साइन थीटा इंटू में थीटा को मैं साइन थीटा स्क्वायर, सॉरी ये 11th class में बात हुई थी, हाँ हम लोग मोशन इन अ प्लेन में प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ रहे थे, तो वहाँ पे ये बात उठी थी, एक क्वेश्चन आया था कि साइन थीटा इंटू में थीटा को क्या मैं साइन थीटा का स्क्वायर लिख सकता हूँ? तो आंसर नहीं लिख सकता, क्योंकि साइन थीटा एक अलग टर्म है और थीटा बिल्कुल अलग टर्म है। बिल्कुल ऐसे यहाँ पे भी ऐसा नहीं हो सकता है। अब आगे मैं इसको सॉल्व नहीं कर सकता तो इसलिए मुझे इंटीग्रेशन ही करना होगा। तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड्स पे मैं इंटीग्रेशन जो है वो कर देता हूँ। तो यहाँ लिमिट पे दोबारा ध्यान देना, यहाँ पे किसकी लिमिट डलेगी, डिस्प्लेसमेंट की, और यहाँ पे हमारे पास किसकी लिमिट डलेगी, वेलोसिटी की। तो जब शुरुआत की थी तो ज़ीरो हमारा डिस्प्लेसमेंट था और वेलोसिटी हमारी इनिशियल थी, खत्म हो गया तो डिस्प्लेसमेंट एस हो गया और वेलोसिटी हमारी फाइनल हो गई, है ना। ये लिमिट्स पे आपको ध्यान रखना है, लिमिट्स पे ध्यान नहीं रखोगे तो चीज़ें गड़बड़ा जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ पे ए जो है वो बाहर आ जाएगा क्योंकि वो कांस्टेंट है, और अंदर बच जाएगा dx, dx dx का इंटीग्रेशन x होता है, लिमिट 0 से लेके s। यहाँ पे v बाहर नहीं आ सकता, चेंज हो रहा है, v की पावर 1 है तो पावर में एक ऐड करेंगे, वही पावर नीचे आ जाएगा, लिमिट इनिशियल से फाइनल तक की हो जाएगी, ठीक है जी। अब again upper limit minus lower limit, again यहाँ पे 2 बाहर ले लिया तो अपर लिमिट v की जगह v minus lower limit, ये 2 उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 2as हो जाएगा, तो 2as is equal to v square minus u square. तो कुल मिला के v square minus u square is equal to 2as। बच्चों मुबारक हो, हमारे पास थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन भी आ जाएगी। अब ये आप भी जानते हो, ये मैं भी जानता हूँ कि थर्ड इक्वेशन या तीनों ही में से कोई भी इक्वेशन के कैलकुलस मेथड से एग्जाम में पहले तो अपने दिमाग में ये बात क्लियर करो कि आप कहोगे कि सर दोनों ही तरीके से ग्राफिकल मेथड से भी और कैलकुलस से भी डेरिवेशन ही तो हो रही है। अब अगर डेरिवेशन ही हो रही है तो फिर हम किसी से भी करें, बात तो सही है। बट कभी कभार एग्जाम में ऐसे भी आता है कि derive this equation using this method, deriving this equation using this method. तो आपको कभी कभार एक पर्टिकुलर मेथड ही दे रखा होता है और आपको उससे ही डेरिवेशन जो है वो करनी होती है, ये बात भी ध्यान रखना। और कभी कभार ऐसा भी होता है कि बोल नहीं रखा होता तो किसी से भी कर लो, तो दोनों ही मेथड आपको आने चाहिए, ठीक है ना, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। तो बच्चों देखा जाए उसूलन तो ये चैप्टर हमारा यहाँ पे ख़त्म हो जाता है, फुल फ्लेज चैप्टर बढ़िया तरीके से ख़त्म होता है। बट एक टॉपिक हमारे पास और है जिसको हम रिलेटिव वेलोसिटी कहते हैं। ये टॉपिक इस साल हमारी CBSE ने, हमारी NCERT ने डिलीट कर दिया है। तो लेकिन अगर आप सही बच्चों को लेकिन एंट्रेंस भी देना है और ये बहुत छोटा सा प्यारा सा टॉपिक है और आगे के कहीं ना कहीं चैप्टर्स में काम भी आता है, तो इसलिए ये टॉपिक आपको आना चाहिए। तो अगर आप इंटरेस्टेड नहीं हैं वो वाला चीज़ें करने के जो आपके सिलेबस में नहीं आ रही हैं, तो आप इस वाले पार्ट को, इसको मैं एंड में इसलिए करा रहा हूँ ताकि आप इसे स्किप भी कर सको, लेकिन नहीं तो आप देख भी सकते हैं। तो रिलेटिव वेलोसिटी क्या है ये फाइनली ये गाड़ी की मदद से भी हम थोड़ा सा देखेंगे। आओ उससे पहले रिलेटिव वेलोसिटी को समझने से पहले मैं अगर आपसे एक सवाल पूछूं कि कभी ऐसा हुआ होगा कि आप एक ट्रेन में बैठे हुए हो और एक ट्रेन में बैठे हुए आपकी ट्रेन रुकी हुई है और आपके साइड से एक ट्रेन निकलती है तो आपको वो ट्रेन जाते हुए नजर आती है। बट अगर आपकी भी ट्रेन चल रही हो और सामने वाली ट्रेन भी चल रही हो और दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में हो, ऑपोजिट डायरेक्शन में हो तो उस केस के अंदर क्या होता है, उस केस के अंदर ये होता है कि आपको वो ट्रेन और ज़्यादा तेज़ी से जाती हुई नज़र आती है बेसिकली, है ना। ऐसा बहुत बार होता है। अब रिलेटिव वेलोसिटी के केस में दो अलग अलग केसेस बनते हैं। Case one, when both are moving, यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट्स को एट अ टाइम हम पढ़ेंगे। When both are moving in opposite direction, जब दोनों एक दूसरे से ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हों। अगर दो चीज़ें एक दूसरे से ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही हों तो उस केस में क्या होता है। देखो, जैसे कि मान लो ये एक गाड़ी है जिसकी वेलोसिटी VA है और ये एक गाड़ी है जिसकी वेलोसिटी VB है, और ये दोनों एक दूसरे से आप देख सकते हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। इस केस में अगर मुझे रिलेटिव वेलोसिटी निकालनी है तो पहली बात तो अगर ये रुका होता और ये आपकी तरफ आता तो आपको इसकी एक सर्टेन वेलोसिटी नजर आती, लेकिन अगर ये दोनों ही एक दूसरे के रिस्पेक्ट में ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं तो इसकी जो वेलोसिटी है वो आपको और ज़्यादा नजर आएगी। सबसे पहले आओ एक चीज़ देखते हैं इस रिमोट कंट्रोल कार और इस फ़ोन से। पहले केस में ध्यान रखिएगा कि मैं फ़ोन को एक जगह पर रख के रिमोट कंट्रोल कार को जो है वो दौड़ाऊंगा तो आपको इसकी एक सर्टेन स्पीड नज़र आएगी। लेकिन सेकेंड वाले केस में क्या होगा, रिमोट कंट्रोल गाड़ी सेम स्पीड से आएगी। मैं रिमोट कंट्रोल इसलिए दे रहा हूँ ताकि हम उसकी स्पीड को चेंज ना कर सकें। आप समझना, मतलब हाथ से फेंकूंगा आपको लग सकता है कि सेकंड वाले केस में मैंने ज़्यादा तेज़ी से फेंका, ऐसा भी लग सकता है। बट होगा क्या कि सेकंड वाले केस में मैं रिमोट कंट्रोल गाड़ी को तो सेम स्पीड पे लाऊंगा, लेकिन इस बार मोबाइल भी मूव करेगा, तो दोनों चीज़ें एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगी। तो अब आपको जो गाड़ी है वो पहले के मुकाबले ज़्यादा तेज़ी से जाती हुई नजर आएगी, क्योंकि जब दो चीज़ें ऑपोजिट डायरेक्शन में होती हैं लाइक दो ट्रेन, तो आपको वो चीज़ें बहुत जल्दी क्रॉस करते हुए नजर आती हैं। तो अगर मुझे निकालना हो relative velocity of A with respect to B, तो कुछ नहीं करना, VA plus VB, दोनों की वेलोसिटी बल्कि ऐड हो जाएगी। यानी आप पहले 10 से चल रहे थे और मैं भी आपकी तरफ अगर 25 से चलने लग गया तो अब हम एक दूसरे की तरफ 35 मीटर पर सेकेंड चलेंगे और तेजी से जाएंगे। और relative velocity of B with respect to A, तो इसके रिस्पेक्ट में ये ऐड हो रहा है और ऑब्वियस बात है उसके रिस्पेक्ट में भी ये ऐड ही होगा। तो रिलेटिव वेलोसिटी ऐड होती है जब दो ऑब्जेक्ट्स ऑपोजिट डायरेक्शन में होते हैं। जब दो ऑब्जेक्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे होंगे, ध्यान रखना उनकी रिलेटिव वेलोसिटी निकालने के लिए उनकी वेलोसिटीज ऐड होंगी, क्योंकि दोनों रिलेटिवली एक दूसरे से काफ़ी तेज अब एक दूसरे की तरफ चलेंगे। लेकिन वहीं पे अगर मैं बात करूं केस टू की, तो केस टू क्या है, when both are moving in same direction. अब आप मुझे बताओ, अगर दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो सेम डायरेक्शन में जाते जाते मान लो दोनों की वेलोसिटी ही सेम है, ये वाला मैं इसे करके नहीं दिखा रहा, बट मान लो दोनों की वेलोसिटी ही सेम है, दोनों की वेलोसिटी ही सेम है, दोनों की वेलोसिटी ही सेम है, तो होगा क्या? तो आपको मोबाइल के साथ साथ ही गाड़ी चलती हुई नजर आएगी, तो आपको लगेगा गाड़ी चल नहीं रही। जैसे कि अभी हमने वो इस वीडियो की शुरुआत में गाड़ी के अंदर बैठ के वो एक्सपेरिमेंट किया था, तो आपको लग रहा था कि वो चीज़ मूव ही नहीं कर रही है, बट जैसी गाड़ी के बाहर देखा तो एक्चुअली में हम मूव कर रहे थे। तो बिल्कुल ऐसे ही ध्यान रखना है आपको कि सेम डायरेक्शन में जब हम चलेंगे तो पहले आप जा रहे थे 10 मीटर पर सेकंड, 10 मीटर पर सेकंड से, अब मैं भी आपकी तरफ 5 से चलने लग गया, तो आप 10 से जा रहे थे पहले, मैं रुका हुआ था, तो मुझे आप 10 से आगे जाते हुए नजर, लेकिन अब आप 10 से जा रहे हो, मैं ही 5 से जा रहा हूँ, तो मुझे आप सिर्फ 5 से ही आगे जाते हुए नजर आओगे, यानी रिलेटिव वेलोसिटी माइनस हो जाएगी। तो अगर यहाँ जा रहा है ए ऑब्जेक्ट और यहाँ जा रहा है बी ऑब्जेक्ट, है ना भाई, तो अगर मुझे relative velocity of A with respect to B निकालना है तो वी ए में से वी बी की वेलोसिटी माइनस होगी, और relative velocity of B with respect to A निकालना है तो वी बी में से वी ए माइनस होगा, मतलब आंसर सेम ही आएगा, बस एक के लिए प्लस हो जाएगा तो एक के लिए माइनस, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है एक आगे अगर इसके रिस्पेक्ट में, अगर ए के रिस्पेक्ट में बी आगे जा रहा है तो बी के रिस्पेक्ट में ए पीछे भी जा रहा होगा, बट the point is कि दोनों माइनस होंगे, ठीक है। तो पहले आओ एक बारी गाड़ी और इस मोबाइल वाले से केस 1 वाले को समझते हैं, केस 2 अपने आप समझ में आ जाएगा।
तो ये हमारे पास केस 1 है जहाँ पे मोबाइल तो रेस्ट पे, लेकिन गाड़ी धीरे धीरे हमारी तरफ आ रही है कांस्टेंट स्पीड से। अगर आप यूट्यूब के टाइम की मदद से देखेंगे कितनी देर इस गाड़ी को हमारे मोबाइल फ़ोन तक आने में लगी और ये हमारे गाड़ी आकर टकराई फ़ोन पे, ठीक है ना। तो आप यूट्यूब के टाइम से देख सकते हैं कितनी देर लगी गाड़ी को फ़ोन पे टच करने पे। लेकिन इस वाले केस में गाड़ी भी मेरी तरफ आएगी और आप देख सकते हैं कि फ़ोन भी गाड़ी की तरफ जा रहा है और अब उसको एक दूसरे को टच करने में कितनी देर लगी, तो ऑब्वियस बात है कम समय, क्योंकि वेलोसिटी बढ़ गई।
ठीक है, तो I hope ये आप समझ गए। अब इसके ऊपर अगेन बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, बट मैं यहाँ पे बस एक क्वेश्चन, पहली बात तो अब इसके ऊपर हमारे बोर्ड में, हमारे CBFC में, हमारे NCERT में कोई भी सवाल उन्होंने छोड़े नहीं है। मंकी वाला एक क्वेश्चन बहुत प्यारा हुआ करता था, रॉकेट वाला एक क्वेश्चन बहुत प्यारा था, वो डिलीट कर दिए गए because ये टॉपिक ही डिलीट हो गया नई वाली NCERT से। बट फिर भी अगर हम इस क्वेश्चन को देखें, ये क्वेश्चन 9th class में भी आया करता था और ये बहुत बड़े मेथड से इसको सॉल्व करते थे हम लोग, बट रिलेटिव वेलोसिटी के मेथड को करने के बाद ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ईजी और आसान जो है वो हो जाती हैं। कैसे? क्वेश्चन क्या है देखो, ये दिल्ली है हमारे पास, और ये हमारे पास अंबाला है। अब दिल्ली से अंबाला के बीच का डिस्टेंस आपको दे रखा है वो 200 किलोमीटर दे रखा है, ठीक है। अब दिल्ली से गाड़ी निकली और वो निकली 20 किलोमीटर पर आवर से, और अंबाला से गाड़ी निकली जो निकली 30 किलोमीटर पर आवर से, दोनों सेम टाइम पे निकले। तो आपको बताना है कितने टाइम के बाद ये एक दूसरे से जाके एक सर्टेन पॉइंट पे मिल लेंगे। तो नाइन्थ में क्या करते थे, ये डिस्टेंस को x मानते थे, ये 200 माइनस x मानते थे, दोनों के लिए टाइम निकाल के इक्वेट करते थे, बहुत लंबा मेथड था। बट क्या हम दोनों को रिलेटिव वेलोसिटी से अब सॉल्व कर सकते हैं? यस। क्या दोनों को एक दूसरे के रिस्पेक्ट में सेम डायरेक्शन में चलना है या ऑपोजिट? तो आंसर है ऑपोजिट। अब अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में चलना है तो जो इनकी वेलोसिटी है अंबाला वाले की और दिल्ली वाले की, ये ऐड होगी या सब्ट्रैक्ट होगी? तो आंसर है ये ऐड होगी, क्योंकि ये ऑपोजिट डायरेक्शन में है। तो 20 प्लस 30 यानी दोनों मिल के एक प्रकार से 50 किलोमीटर पर आवर के रिस्पेक्ट से चल रहे होंगे, क्योंकि एक 20 पे चल रहा है और एक 30 पे। अच्छा, दोनों को जो कंबाइंड डिस्टेंस चलना है, दोनों को जो मिल के डिस्टेंस चलना है, कंबाइंड डिस्टेंस चलना है, वो 200 किलोमीटर है। तो आप बताओ जो टाइम लगेगा, टाइम का फॉर्मूला क्या होगा? जो कंबाइंड टाइम का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है, तो कंबाइंड डिस्टेंस हो गया अपॉन में जो कंबाइंड स्पीड हो गई। कंबाइंड डिस्टेंस मिल के चलना है वो 200 है और जो इनकी मिल के स्पीड है वो 50 है। तो 4 घंटे इनको लगेंगे एक दूसरे से मिलने पे। कितना इजी हो जाता है सवाल रिलेटिव वेलोसिटी के कंसेप्ट के बाद। ऑल्दो अगेन मैंने आपको फिर बोला कि हमने इस One Shot के अंदर एक्सपेरिमेंट की मदद से हर चीज़ को समझा, लेकिन हमने यहाँ पे क्वेश्चन नहीं किए। जैसे ये One Shot मुझे लगता है लगभग लगभग आपके पास 2.5-3 घंटे का पहुँचेगा, 2.5 घंटे का पहुँचेगा। अब 2.5 घंटे के One Shot के अंदर क्वेश्चन डालने के बाद तो वो काफ़ी डाले जा सकते हैं, ऐसी बात नहीं, बट क्यों ना हम ऐसा करें कि आप ढंग से हर एक फॉर्मूले को, कंसेप्ट को अपने दिल और दिमाग में बसा लो, और फिर हम यहाँ पे एक सेशन लेके आए। मैंने आपको बताया जैसे आप पूरा One Shot, अगर आप यहाँ तक पहुँचो तो इसका मतलब आपने ईमानदारी से One Shot पूरा देख लिया, मेरे को लगता है। तो अब आप क्या करोगे कि आप इस वीडियो के नीचे लिख देना कि कंप्लीटेड the One Shot, आपने One Shot कंप्लीट कर लिया है। और मेरे को जैसे ही कुछ सर्टेन मैसेजेस मिलेंगे, कमेंट्स मिलेंगे सॉरी, तो मैं इसी चैनल पे एक लेक्चर डालूंगा जहाँ पे हम लोग इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स आपके लिए जो है वो लेके आएंगे। बाकी One Shot तो आते रहेंगे, इसके बाद मोशन इन अ प्लेन का, फिर लॉज ऑफ मोशन का और वर्क एनर्जी का, तो उसकी टेंशन मत लेनी। और प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा कि ये One Shot लगा कैसा, क्या आपके सारे कंसेप्ट्स क्लियर हुए कि नहीं हुए। ऑल्दो मैं फिर बोल रहा हूँ आखिरी बार कि आगे आने वाले चैप्टर्स में बहुत अच्छे अच्छे मोशन इन अ प्लेन में भी कम है, लेकिन उसके आगे अगर हम चलें लॉज ऑफ मोशन मतलब आग लग जाएगी, वर्क एनर्जी, काफ़ी अच्छे अच्छे एक्सपेरिमेंट जो हैं वो आगे आने वाले हैं। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। Thank you so much, thank you, thank you.